तेरे पसीने की हर एक बूंद को मोती सा चमकाऊंगा, तेरे पसीने की हर एक बूंद को मोती सा चमकाऊंगा। माँ तू सपने बड़े देख अब की बार, ये तेरा लाल पूरा करके जरूर दिखलाएगा। नमस्कार एक बार फिर से सभी दोस्तों का सुबह सुबह और इस शानदार मैराथन के साथ आज अपन दोस्तों आगाज करने वाले हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों का। लंबी चलने वाली है ये क्लास। ये क्लास लगभग दोस्तों आपके ये मान के चलो 11-12 बजे तक नॉन स्टॉप चलने वाली है। तो मस्त रहिए सभी दोस्त, फटाफट से जुड़िएगा, सेशन को दबाकर लाइक कीजिए और दबा के शेयर कीजिए, क्योंकि आज की क्लास में आपको मिलने वाले हैं केमिस्ट्री और फिजिक्स के स्पेशल क्वेश्चंस। शुरुआती दौर में मैं आपको केमिस्ट्री और फिजिक्स दोनों के करवाऊंगा और उस मेरे बाद फिर शिवपाल जी सर भी आपको दोस्तों केमिस्ट्री और फिजिक्स दोनों से रूबरू करवाएंगे। तो सभी जुड़ जाइए फटाफट से। जिस प्रकार से आपको बायोलॉजी की हम दोनों ने जैसे मैराथन दी थी आपको, वैसे ही दोस्तों आज अपन फिजिक्स और केमिस्ट्री की भी मैराथन लगा रहे हैं। सेशन को जितना हो सके लाइक शेयर कीजिए। जो नहीं उठे अभी तक उनको उठाइए फटाफट, जगाइए उनको कि उनका अलार्म अभी तक नहीं बोला है। साढ़े छह बज गए हैं और आर्मी स्टडी ने ऐलान कर दिया है कि ये लीजिए जो हमने कहा था कि साढ़े छह बजे सुबह आपके मैराथन होने वाली है और वो मैराथन हम स्टार्ट करने वाले हैं। चलिए सभी दोस्तों का तहे दिल से स्वागत। तो दोस्तों ध्यान रखना, शुरुआती दौर में मैं दो तीन क्वेश्चन आपको आसान दूंगा, क्योंकि अभी हम शुरुआत कर रहे हैं तो थोड़ा सा आसान होना भी चाहिए। सभी दोस्तों को मैं बता दूं कि जिन बंदों का एग्जाम 22 अप्रैल को है, भाई 10 मार्च को है, उनके तो अब वो घड़ी आ चुकी है, लेकिन जिनका एग्जाम 22 अप्रैल को है वो स्पेशली ध्यान रखिए दोस्तों, ये सिलेक्शन बैच आपको पता होगा। और बिल्कुल दोस्तों जिनके साथ आप जो 22 अप्रैल को है और वो चाहते हैं कि मैं इस बैच के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को मजबूत करना चाहता हूं, तो आर्मी स्टडी एप्लीकेशन में सिलेक्शन बैच के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को मजबूत कर सकते। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं कि जो नर्सिंग की बुक है, टेक्निकल की बुक है, दोनों बंदों को बता दूं फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। जिनके पास बुक नहीं है बुक मंगवाकर उसका प्रिपरेशन कर लीजिए, जिनका एग्जाम 22 अप्रैल को होने वाला है। तो चलिए दोस्तों आगाज करते हैं आज के पहले सवाल से। और शुरुआती दो तीन सवाल आसान हैं, क्योंकि आसान सवालों से शुरुआत करेंगे तो थोड़ा सा अपना मनोबल बढ़ेगा। लेकिन दोस्तों आगे आगे जैसे जाएंगे इन सवालों का चक्कर में बढ़ाने लग जाऊंगा। चलिए पहला सवाल आपके सामने कि सोने के आभूषण बनाते समय उसमें कौन सी धातु मिलाई जाती है? सोने के आभूषण बनाते समय उसमें कौन सी धातु मिलाई जाती है? ऑप्शन है जिंक, तांबा, चांदी, प्लेटिनम। आने दीजिए, देखिए फटाफट सवालों का सिलसिला जारी है। बिल्कुल किशोर निषाद, पर्पल रॉय, चंद्रपाल, किशोर निषाद, गौरव, सेहत, सभी का स्वागत। फटाफट से जुड़िएगा। सोने के आभूषण बनाते समय उसमें कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो गुरुजी यहां पर ऑप्शन होगा तांबा। तांबा मतलब कॉपर। अब देखो मैं इस सवाल के साथ आपको एक चीज बढ़िया और बताने वाला हूं। अगर आपको ये पूछे कि सोने की प्रतिशत शुद्धता निकालनी है, सोने की प्रतिशत शुद्धता, तो आपको फॉर्मूला क्या लगाना है? जो दी गई मात्रा है वो तो आप ऊपर लिख दो, बट्टे में कुल मात्रा आप कहां लिख दो, नीचे, और गुणा में क्या कर दो, 100, तो ये प्रतिशत निकल के बाहर आ जाएगा। तो सोने की प्रतिशत शुद्धता किससे निकालोगे आप? इस फॉर्मूले से। क्लियर? चलिए <coughs> इसके बाद सोने के बारे में आप जानते हो सबसे ज्यादा आघात वर्धक धातु है। अभी देखो आगे आपको बहुत सारे सवालों की पीछे में थ्योरी भी देने वाला हूं। तो सुबह सुबह का वक्त है, माइंड एकदम फ्रेश है, माइंड चलता भी बड़ा तेज है। चलिए स्टार्ट करते हैं अगले सवाल पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अधात्विक खनिज कौन सा है? मैं जैसे जैसे आगे बढ़ूंगा सवाल को थोड़ा सा गहराई में लेकर जाऊंगा। मैंगनीज, सिलिका, मैग्नीशियम, बॉक्साइट। बताइए अधात्विक खनिज कौन सा है इनमें से? नॉन मेटल का कौन सा खनिज है, कौन सा मिनरल है?
आने दीजिए फटाफट, ऑप्शन आपके सामने है, एक बार दबा के सेशन को लाइक ठोके और दबा के सवाल का उत्तर भी अब स्टार्ट कर दीजिए भाई, क्योंकि वक्त तो चला है अब पेपर की शुरुआत की, और देखते हैं किसकी कितनी तैयारी है। इनमें अधात्विक खनिज कौन सा है ये बताना है। तो गुरुजी मैग्नीज तो होता है एमन, ये तो धातु है। मैग्नीशियम क्या होता है एमजी, ये भी धातु है। बॉक्साइट होता है A L two O three, तो गुरुजी ये भी ध्यान रखना क्या होता है, ये भी, ये एल्यूमिनियम आ रहा है ना, तो एल्यूमिनियम क्या हो गई, धातु हो गई ना। अब सिलिका को हम कैसे लिखेंगे, एस आई ओ टू, ये देख लीजिए इसमें ऑक्सीजन वगैरह भी आ रहे हैं, तो सिलिका इसका सही जवाब होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। <coughs> चलिए अगला सवाल, वह पदार्थ जो मोटर वाहनों, वाहनों करना है इसको, मोटर वाहनों में ईंधन ज्वलन से उत्पन्न प्रदूषण का कारण है। बताइए वह कौन सा पदार्थ है जो मोटर वाहनों में ईंधन के जलने से प्रदूषण का कारण बनता है, वो कौन सा है ये आपको बताना है। आने दीजिए फटाफट। शाबाश। वह पदार्थ जो मोटर वाहनों में ईंधन के ज्वलन से उत्पन्न प्रदूषण का कारण जस्ता, सीसा, मैग्नीज और कार्बन डाइऑक्साइड होगा। शुरुआती क्वेश्चन जो होंगे ना वो आपकी केमिस्ट्री के रहेंगे, और उसके बाद दोस्तों हम किसके लाएंगे, फिजिक्स के लाने वाले। पहले शुरुआत में केमिस्ट्री रखेंगे, फिर लाएंगे हम फिजिक्स के सवाल। आने दीजिए फटाफट। <coughs> मोटर वाहनों में ईंधन ज्वलन से उत्पन्न, और यहां पर गड़बड़ यही तो होती है, वो है कार्बन डाइऑक्साइड होता है। ईंधन के जलने पर सी ओ टू गैस निकलती है। प्रदूषण का कारण जो है ना वो मेन सी ओ टू है। लेड और सीसा भाई इतना थोड़ी निकलता है। अगर लेड और सीसा इतना निकलता तो फिर दोस्तों ये वाहन सारे बंद करवाने पड़ते, सबका दिमाग खराब कर देते। तभी तो कहते हैं जब वाहनों की प्रदूषण जांच की जाती है, जब वाहनों में पॉल्यूशन टेस्ट होता है, तो कार्बन और लेड की तो जांच होती है, और जो वाहन लेड यानी कि सीसा ज्यादा निकालेगा उस वाहन को रोकना पड़ेगा, नहीं तो ये खराब कर देगा। चलिए अगला क्वेश्चन, वायुमंडल में गैसों की मात्रा का बढ़ता क्रम कौन सा है? वायुमंडल में गैसों की मात्रा का बढ़ता क्रम कौन सा है? अब थोड़े थोड़े सवालों को बड़ा करता जा रहा हूं मैं। वायुमंडल में गैसों की मात्रा का बढ़ता क्रम कौन सा है? ऑप्शन देख लीजिए, आपके सामने पड़े हैं। Nitrogen, oxygen, argon, carbon dioxide, nitrogen, oxygen, carbon di ozone, oxygen, nitrogen, carbon dioxygen, nitrogen, ozone, carbon dioxide, oxygen, nitrogen. बढ़ता क्रम बताना है। वायुमंडल में गैसों का बढ़ता क्रम कौन सा है ये बताना है। बढ़ता क्रम दोस्तों यहां पर कौन सा है बताइए। तो यहां पर बढ़ता क्रम दोस्तों देखो ये है, ये है, तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। कैसे? नाइट्रोजन कितनी है 78, ऑक्सीजन कितनी है 21, आर्गन कितनी है 0.93 और कार्बन डाइऑक्साइड है 0.03। तो ये इधर से चलोगे ना, ये बढ़ता क्रम हो गया दोस्तों। तो सवाल का उत्तर पहला सही होगा इसका। चलिए अगला सवाल, दाढ़ी बनाने के बाद चेहरे पर जो घोल लगाया, जो घोल लगाया जाता है उससे चेहरे पर ठंडक महसूस होती है। इस घोल में ये गुण किस यौगिक की उपस्थिति के कारण होता है? पहले सवाल को पढ़ो, क्योंकि कल जो मैंने ओरिजिनल पेपर आपको करवाया था उसी लैंग्वेज में क्वेश्चन है ये। भाई ये क्या कह रहा है देखो मैं बताता हूं आपको। जब अपन नाई के पास जाते हैं तो नाई ने जब सेविंग करी, सेविंग करने के बाद आपने देखा होगा एक स्प्रे होता है, उस पर लिक्विड हाथ पे लगाकर ऐसे अपने ऐसे करता है ऐसे, तो हमें ठंडक मिलती है, ठंडा सा आभास होता है। तो वो किस कंपाउंड की वजह से होता है? एथिल अल्कोहल के कारण, मेंथेनॉल के कारण, सैलिसिलिक अम्ल के कारण, उपरोक्त में से किसी के कारण नहीं। बताइए वो किसके कारण मिलती है?
आने दीजिए फटाफट, क्या होगा इस सवाल का सही जवाब? तो यहां पर दोस्तों सही जवाब होगा वो एथिल अल्कोहल होता है। कौन सा होता है? एथिल अल्कोहल होता है। सैलिसिलिक अम्ल नहीं करना है, एथिल अल्कोहल करना है। इसकी वजह से हमें ठंडक महसूस होती है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। एथिल अल्कोहल के कारण होगी जी। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, मिलान करना है आप लोगों को और आपको मिलान के लिए ऑप्शन दिए। देखो इधर दिया बॉक्साइट, हेमेटाइट, येलेना, मोनोजाइट, और इधर आपको दिया सीसा, थोरियम, एल्यूमिनियम, लोहा। मतलब ये इधर आपको अयस्क दे रखे हैं और इधर आपको मेटल्स के नाम दे रखे हैं। इसका कौन सा अयस्क का ये मैच कीजिए, बताइए क्या होगा। आने दीजिए फटाफट, आराम से देखो और फिर ध्यान रखना है, इसका बताना है हमें। देखो बॉक्साइट, बॉक्साइट किसका होता है? एल्यूमिनियम का होता है। तो फर्स्ट में थर्ड आ रहा है, तो पहला और चौथा ऑप्शन तो गलत है। हेमेटाइट किसका है? हेमेटाइट गुरुजी लोहे का है, तो दूसरे में पहला आना चाहिए, दूसरे में पहला इसमें आ रहा है तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। येलेना में देख लो, येलेना में चौथा आ रहा है, अरे ये पहला कहाँ हो गया, ऑप्शन गलत लिख रखे, यहां चार नंबर है भाई, ये पहला नहीं है। देखो अब तैयार करते हैं इसको, दूसरे में चौथा होगा, दूसरे में चौथा होगा तो तीसरा ऑप्शन सही है। मोनोजाइट किसका है? सीसे का, इसका सॉरी मोनोजाइट जो होगा ना, गैलेना होगा वो तो होगा सीसे का, मोनोजाइट होगा थोरियम का। तो तीसरे में एक नंबर होना चाहिए, तीसरे में एक नंबर और चौथे में दो नंबर होना चाहिए, तो ये वाला ही सही होगा। तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट जाएगा, बी वाला नहीं जाएगा। बी वाला क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि यहां नंबर गलत लिखा हुआ था, है ना। तो बॉक्साइट देखो एक नंबर का तीन हो गया, एक का तीन, दूसरे का चार ये रहा, तीसरे का एक और चौथे का दो नंबर, तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए अगला सवाल।
लोहे की सतह पर लगाया गया लगाया गया पेंट लोहे को जंग लगाने से बचाता है क्यों? ध्यान से सुनो, लोहे की सतह पर लगाया गया पेंट, भाई आपने देखा होगा हम घरों में जब लोहे के दरवाजे या खिड़कियां जो होती है उस पे हम पेंट करते हैं, तो दोस्तों वो पेंट करते हैं जंग लगाने से वो बचाता है पेंट, इसलिए तो करते हैं। अब क्यों करते हैं? लोहे से रासायनिक क्रिया करता है। भाई पेंट क्या लोहे से रासायनिक क्रिया करता है? कार्बन डाइऑक्साइड को लोहे के संपर्क में आने से रोकता है, ऑक्सीजन और नमी को लोहे के संपर्क में आने से रोकता है, या लोहे के रासायनिक अभिक्रिया की गति में परिवर्तन ला देता है। बताइए, सवाल एकदम क्लियर है कि लोहे की सतह पर लगाया गया पेंट लोहे को जंग लगाने से बचाता है क्यों? शाबाश शाबाश, आने दीजिए फटाफट से सवाल का क्या रहेगा सही जवाब। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, आने दीजिए सवाल का सही जवाब क्या रहने वाला है। तो यहां पर दोस्तों सही जवाब होगा सी वाला, कि लोहे की सतह पर लगाया गया पेंट लोहे को जंग लगने से बचाता है, क्योंकि ये जो पेंट होता है ना, ये दोस्तों ऑक्सीजन और नमी को लोहे के संपर्क में आने से क्या करता है, रोकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित उर्वरकों में से किसमें नाइट्रोजन का सर्वाधिक प्रतिशत विद्यमान है? बताइए किस, कौन सा ऐसा फर्टिलाइजर है जिसमें सबसे ज्यादा नाइट्रोजन पाया जाता है? Calcium ammonium nitrate, ammonium nitrate, calcium nitrate या यूरिया। बताइए निम्नलिखित उर्वरकों में से नाइट्रोजन का सर्वाधिक परसेंटेज किसमें होता है, ये आपको बताना है। शाबाश, फटाफट दीजिए। देखिए।
आने दीजिए फटाफट। कहते हैं लग चुकी है मंजिल को पाने की अब ये आदत, और ये आग और जुनून हमें बैठने नहीं देता है इस मंजिल तक रुकने से पहले। तो जो बंदे सुबह साढ़े छह बजे तैयार हो गए थे कमर कसकर, अब की बार उनका संघर्ष कोई दोहरा नहीं है, उनका संघर्ष एक तरफा है। और ऐसे बंदे सफल भी होंगे जो बिल्कुल बिना देर किए। भाई आप लोगों को ही तकलीफ नहीं होती है, हम लोग भी तो देखो लगातार रात को लेट तक क्लासें लेते हैं, उसके बाद आप लोगों के लिए तैयार रहते हैं। तो यहां पर सबसे ज्यादा नाइट्रोजन किसके अंदर है? यूरिया के अंदर है दोस्तों। छियालीस परसेंट एक तरफा इसके अंदर नाइट्रोजन पाया जाता है। दोस्तों यूरिया की जब बात आई तो मैं आपको बता दूं यूरिया की दो तीन बातें। एक तो इसका फॉर्मूला होता है N H two C O N H two. एक ध्यान रखना, इसका अन्य नाम है, इसको किसी और नाम से भी जानते हैं, इसको कार्ब एमाइड भी कहा जाता है, कार्ब एमाइड भी कहते हैं। एक ध्यान रखना, यूरिया मानव का प्रमुख उत्सर्जी पदार्थ है, मानव का उत्सर्जी पदार्थ होता है। साथ ही दोस्तों यह भी ध्यान रखना, यूरिया प्रयोगशाला में बनाया गया, प्रयोगशाला में बनाया गया प्रथम कार्बनिक यौगिक है, प्रथम कार्बनिक यौगिक है। और बनाने वाले का नाम कौन, नाम क्या था? वोहलर। ये दोस्तों वैज्ञानिक का नाम था वोहलर, जिसने सबसे पहले यूरिया को बनाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, निम्नलिखित में कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम, इट्रियम और ट्राइटियम। बताइए कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है, यह आपको बताना है। आने दीजिए, कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? आने दीजिए फटाफट से, कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है यह आपको बताना है। बिल्कुल गुरुजी, इट्रियम नहीं होता है। देखो प्रोटियम होता है वन एच वन और ये होता है वन एच टू और ट्राइटियम होता है वन एच थ्री। अब देखो मैंने ये सवाल क्यों लिया है, इसका कारण है।
इसका कारण यह है कि वन एच टू, दोस्तों ध्यान रखना, इसमें प्रोटॉन की संख्या एक है और नाइट्रो न्यूट्रॉन की संख्या जीरो है। इसमें गुरुजी प्रोटॉन की संख्या एक है और न्यूट्रॉन की संख्या भी एक है। इसमें प्रोटॉन की संख्या एक और न्यूट्रॉन की संख्या इसमें दो है। एक तो ये ध्यान रखना। दूसरी बात, वन एच टू को दोस्तों भारी हाइड्रोजन भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं? भारी हाइड्रोजन भी कहते हैं। और ये वाला रेडियो एक्टिव होता है। हाइड्रोजन का एकमात्र समस्थानिक जो रेडियो एक्टिव होता है वो वन एच थ्री है। और भारी हाइड्रोजन दोस्तों इसके द्वारा भारी जल का निर्माण किया जाता है। भारी जल जिसको हम डी टू ओ बोलते हैं। तो भारी जल का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? भारी हाइड्रोजन। और करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या था? यूरे। भारी जल को बनाने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या था? यूरे नाम था, ये ध्यान रखना। शाबाश, अभी धीरे धीरे उठ के आ रहे हैं भाई बिस्तरों से। जगाओ जो बंदे अब तक उठे नहीं है, जगाइए उनको। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है कि एक न्यूट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक अल्फा कण समान गतिज ऊर्जा के साथ घूम रहे हैं, तो इन कणों की गतियों का बढ़ते क्रम में सही अनुक्रम क्या होगा? ये लो जी टीसीएस की लैंग्वेज में सवाल कि एक न्यूट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन और एक अल्फा कण, और आगे वो कह रहा है समान गतिज ऊर्जा के साथ घूम रहे हैं, तो बताओ कौन से कणों की गतिज ऊर्जा ज्यादा किसकी कम, मतलब बढ़ते क्रम में सही अनुक्रम आपको बताना है। आने दीजिए फटाफट से। तो दोस्तों बढ़ते क्रम का मतलब है आपको पहले ये ढूंढना है इनमें सबसे भारी कण कौन सा है। यहां मात खा जाओगे, यहां मात खा जाओगे। देखिए यहां पर इसका सही जवाब होगा पहला, सबसे भारी कण होता है अल्फा कण। अल्फा के बाद में न्यूट्रॉन होता है भारी, न्यूट्रॉन के बाद प्रोटॉन होता है भारी, सबसे हल्का होता है ये। इन चारों में सबसे हल्का कौन हुआ? तो वो न्यूट्रॉन हुआ गुरुजी।
और अल्फा जो है ना वो सबसे भारी कण होता है, सबसे भारी कण होगा। तो पहले अल्फा, अल्फा के बाद न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन के बाद प्रोटॉन, प्रोटॉन के बाद कौन आएगा? इलेक्ट्रॉन आएगा। ये ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रासायनिक परिवर्तन कौन सा है इनमें से ये बताना है आपको। केमिकल चेंजेज कौन सा होगा? लोहे पर जंग लगना, लोहे के चुंबकीकरण से, लोहे के पिघलने पर, लोहे को गर्म करने पर। बताइए इनमें रासायनिक परिवर्तन कौन सा होगा? मिलते जुलते सारे एग्जाम्पल मैंने उठा लिए, लोहे पर, लोहे पर, लोहे पर। चलिए बताइए, रासायनिक परिवर्तन होता है लोहे पर जंग लगना, लोहे के चुंबकीकरण से, लोहे के पिघलने पर, लोहे को गर्म करने पर, ये बताना। तो यहां दोस्तों लगभग का उत्तर मुझे दिख रहा है, इसका सही जवाब होगा रासायनिक परिवर्तन में ही हो। भाई लोहे के चुंबकीकरण का मतलब लोहे से चुंबक बनना, तो भाई चुंबक को तो हम पीट कर गर्म करके एसिड डालकर वापस से चुंबक बना सकते हैं। लोहे के पिघलने पर तो पिघलना सब तो भौतिक ही आएगा, और गर्म करने पर लोहा लाल हो जाएगा, वापस ठंडा कर दो वैसा का वैसा हो जाएगा। क्लियर? चलो अगला सवाल, पटाखों के फटने के बाद दिखाई देने वाला चमकीला लाल रंग निम्नलिखित में से किसके होने का कारण होता है? बताइए, पटाखों के फटने के बाद दिखाई देने वाला चमकीला लाल रंग किसके कारण होता है, यह आपको बताना है। आने दीजिए फटाफट कि पटाखों के फटने के बाद दिखाई देने वाला चमकीला जो लाल रंग है वो गुरुजी किसके होने का संकेत दे रहा है? स्ट्रोंशियम का, सोडियम का, गंधक का या फिर मैग्नीशियम का संकेत दे रहा है?
दीजिए देखिए इस सवाल का सही जवाब कि पटाखों के फटने पर दोस्तों जो लाल रंग दिखाई देता है वो किसके होने का संकेत देता है? तो यहां सही जवाब होगा लाल रंग स्ट्रोंशियम का होगा। सोडियम दोस्तों ध्यान रखना ये पीले रंग के लिए होगा और मैग्नीशियम दोस्तों यहां पर नीले रंग का हो सकता है, नीले रंग का होगा। गंधक सल्फ, अगर मान लो कॉपर सल्फेट आता तो फिर हम कहते मैग्नीशियम नीला नहीं देगा, कॉपर सल्फेट देगा, नीला थोता नाम आएगा, नीला थोता या कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट ये गुरुजी नीला रंग देगा। मैग्नीशियम दोस्तों जो फ्लैश बल्ब होता है ना, उस फ्लैश बल्ब में फिलामेंट जो होता है वो किसका होगा? वो गुरुजी मैग्नीशियम का होगा, ये ध्यान रखना, वो किसका होगा? मैग्नीशियम। चलिए अगला सवाल, पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख घटक कौन से हैं? चूना, सिलिका, एलुमिना, सिलिका, एलुमिना, मैग्नीशिया, चूना, सिलिका, मैग्नीशिया, चूना, सिलिका, आइस ऑक्साइड। बताइए पोर्टलैंड सीमेंट के मुख्य कंपोनेंट कौन से हैं? तो गुरुजी एक तो मैं आपको बता दूं कि पोर्टलैंड ना वो दोस्तों सर्वप्रथम बनाई गई सीमेंट है, सर्वप्रथम बनाई गई सीमेंट का नाम था। एक तो ये ध्यान रखना। एक दोस्तों इस सीमेंट का आपसे पूछे आविष्कार किसने किया, तो आविष्कार किया था एक वैज्ञानिक जोसेफ एस्पडीन ने किया था। अब दोस्तों इसका नाम पोर्टलैंड क्यों रखा? क्योंकि दोस्तों ये इंग्लैंड का एक टापू है, एक द्वीप है जिसका नाम था पोर्टलैंड। उसी पोर्टलैंड द्वीप पर यह सीमेंट बनाई गई थी, उसी के नाम पर इस सीमेंट का नाम पोर्टलैंड रखा गया था। तो इसके अंदर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा चूना होता है, 60 से 70% दोस्तों चूना है, 20 से 25% आपको सिलिका मिल जाएगी और 5 से 10% आपको एलुमिना मिल जाएगा। क्लियर? तो इसका पहला ही ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। आगे चलो, चलिए अगला सवाल, SiOH का होल ट्वाइस फोर क्या है? एक अम्ल है, एक क्षार है, एक लवण है या एक उभयधर्मी ऑक्साइड होता है? बताइए देखिए क्या होता है।
SiOH का होल ट्वाइस ये क्या होता है ये आपको बताना है। <coughs> अब यहां सबसे बड़ी गड़बड़ क्या होती है दोस्तों, गड़बड़ मैं बताता हूं, पहले आप अपना उत्तर दीजिए कि ये क्या है, एक अम्ल है, एक क्षार है, एक लवण है, या फिर उभयधर्मी ऑक्साइड है। चलिए दोस्तों यहां पर मैं बताऊं आपके गलती क्या हो रही है। आप लोगों ने OH देख लिया और OH देखकर आपके दिमाग में आया कि गुरुजी जब अपन अम्ल क्षार लवण पढ़ते हैं ना तो हमें तो ये बताया था कि अम्लों का अनिवार्य घटक जो होता है ना वो दोस्तों हाइड्रोजन होता है, और क्षार का अनिवार्य घटक होता है वो हाइड्रोक्सिल होता है। और इसी को मद्देनजर रखते हुए हम मात खा गए। लेकिन दोस्तों SiOH का होल ट्वाइस फोर ये सिलिसिलिक अम्ल होता है, सिलिसिलिक एसिड होता है, ये एक कमजोर एसिड होता है, ये क्षार नहीं है, ये दोस्तों एक अम्ल होता है। बस यही मात खा जाते हैं। सिलिसिक, सिलिशिक है ना, सिलिशिक कह दो इसको, सिलिशिक अम्ल होता है ये, सिलिसिक अम्ल है। तो ये क्षार नहीं है मेरे दोस्त, ये क्या है, एक एसिड होता है। इसीलिए तो मैंने इसको जानबूझकर लिया था कि आप लोग OH के ऊपर जाकर क्षार करने वाले हो। चलिए अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम मोम होता है? कार्नोबा मोम, जोजोबा मोम, पैराफिन मोम, मधुमक्खी का मोम। बताइए पेट्रोलियम मोम के नाम से किसको जाना जाता है? बताइए पेट्रोलियम मोम कौन सा होता है, ये आपको बताना है। चलिए शाबाश, बताइए। देखिए पेट्रोलियम मोम के नाम से किसको जाना जाता है ये आपको बताना है इस सवाल के अंदर। शाबाश, कार्नोबा मोम, जोजोबा मोम, पैराफिन मोम, मधुमक्खी का मोम, ये बताना है।
नहीं, बहुत गलत। इसका सही जवाब होगा कार्नोबा मोम कहते हैं। पेट्रोलियम मोम ऐसा मोम जिसमें पेट्रोल की तरह चिकनाहट बहुत ज्यादा होगी एक तो, ठीक है। मधुमक्खी का मोम जिसको हम शहद कहते हैं, इसमें शर्करा होती है, उसमें शर्करा नहीं होगी। तो याद रखना पेट्रोलियम मोम के नाम से किसको जानते हैं? कार्नोबा मोम को जाना जाता है। चलिए अगला सवाल, साबुन निम्नलिखित के सोडियम या पोटेशियम लवणों का मिश्रण है। भाई साबुन का भी सवाल है तो इतना आसान सवाल नहीं है ये कि साबुन सोडियम और पोटेशियम लवणों का एक मिक्सचर है, बिल्कुल है। अब किसका है? मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल का, डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल का, ट्राइकार्बोक्सिलिक अम्ल का या फिर ग्लिसरॉल। बताइए साबुन किसका सोडियम और पोटेशियम लवणों का मिश्रण होता है, यह आपको बताना है। आने दीजिए फटाफट कि साबुन सोडियम और पोटेशियम के कौन से लवणों का मिश्रण होता है। तो गुरुजी साबुन क्या है पहले तो ये चेक करो ना। साबुन एक लवण है, एक साल्ट है, और किसका साल्ट है तो ये खुद कह रहा है सोडियम और पोटेशियम साल्ट है। लेकिन दोस्तों अब लवण कब बनेगा? जब अपन अम्ल की क्रिया किससे करवाते हैं? क्षार से करवाते हैं। तो ये क्रिया उदासीनीकरण भी कहलाती है और ये क्रिया साबुनीकरण भी कहलाती है। और इसके अंदर दोस्तों ध्यान रखना है मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों का लवण होता है। अब जो बंदे ग्लिसरॉल दे रहे हैं ना, उनको मैं बता दूं, ग्लिसरॉल साबुन का सह उत्पाद होता है। ये साबुन का सह उत्पाद कह दो या साबुन में बनने वाला अल्कोहल कह दो। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये तो साबुन बनने के बाद की बात है। हमें सवाल तो ये पूछ रहा है कि साबुन किसका सोडियम पोटेशियम का साल्ट होता है, तो वो मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल का होता है, जिसको हम ऐसे लिखते हैं ना आर सी ओ ओ एच। तो कार्बोक्सिलिक अम्ल का अनुलग्न क्या होता है? सी डबल ओ एच होता है। ओके जी, चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित क्वांटम संख्याओं में से कौन एक इलेक्ट्रॉन की अवस्था को बताने के लिए आवश्यक है? बताइए कौन सी ऐसी क्वांटम संख्या है जो एक इलेक्ट्रॉन की अवस्था को बताने में आवश्यक होता है, इलेक्ट्रॉन की अवस्था बताएगा। चलो क्वांटम संख्या आपने पढ़ा होगा अच्छे से, मुख्य क्वांटम संख्या द्विगंशी, चुंबकीय या स्पिन। चलो मैं इनके सिंबल भी लिख देता हूं भाई। मुख्य क्वांटम संख्या को एन से लिखते हैं, द्विगंशी को एल से लिखते हैं, चुंबकीय को एम से लिखते हैं और स्पिन को एस से लिखते हैं। अब यह बताना है कि कौन सी क्वांटम संख्या है जो एक इलेक्ट्रॉन की अवस्था को बताता है। लगाओ देखें, आइडिया लगाओ भाई। केमिस्ट्री बड़ा कमजोर दिख रहा है आप लोगों का, बहुत कम बंदे हैं जो इस सवाल की तह तक पहुंच रहा है। कौन सी क्वांटम संख्या है जो इलेक्ट्रॉन की अवस्था को बता रहा है? आने दीजिए देखें। तो देखिए मैं बताता हूं आपको, मुख्य क्वांटम संख्या तो दोस्तों ऊर्जा स्तर को बताती है, ऊर्जा स्तर कह दो या कक्षा के बारे में बताता है, ऑर्बिट के बारे में बताएगी। और द्विगंशी क्वांटम संख्या उप ऊर्जा स्तर को बताती है या अपन कहते हैं उप कक्षा को बताती है। चुंबकीय ना ये कक्षकों के बारे में बताती है, ऑर्बिटल के बारे में बताती है। और स्पिन दोस्तों इलेक्ट्रॉन के चक्रण के बारे में बताती है। तो इलेक्ट्रॉन की अवस्था के बारे में कौन सी क्वांटम संख्या बताएगी? तो वो स्पिन क्वांटम संख्या होगी, चक्रण क्वांटम संख्या जिसको हम कह सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एस्प्रिन का रासायनिक नाम बताइए क्या होगा? एस्प्रिन का रासायनिक नाम बताओ। Acetyl salicylic acid, succinic acid, acetyl acid, इनमें से कोई नहीं। बताइए एस्प्रिन का रासायनिक नाम क्या है, ये आपको बताना है। आने दीजिए। और ये सवाल इंपॉर्टेंट सवाल भी है, ये रिपीट होने की संभावना भी है। एस्प्रिन के बारे में पूछा जाता है, ध्यान रखना। बताइए एस्प्रिन का रासायनिक नाम क्या होता है, ये आपको उत्तर देना है। और गुरुजी एस्प्रिन का रासायनिक नाम एसिटिल सैलिसिलिक एसिड होता है, ये ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल, कपड़ों और बर्तनों को साफ करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले डिटर्जेंट में क्या होता है? ध्यान से सुनो, कपड़े और बर्तन को साफ करने के लिए जो हम डिटर्जेंट यूज करते हैं ना, डिटर्जेंट क्या होते हैं भाई? डिटर्जेंट का मतलब होता है अपमार्जक। अपमार्जक, और अपमार्जक क्या होते हैं? साबुन रहित साबुन होते हैं। साबुन रहित साबुन को अपमार्जक बोला जाता है, जो कठोर जल के साथ झाग भी देते हैं। अब आपको बताना है कि उनमें इस्तेमाल किया जाने वाला डिटर्जेंट सल्फेट है, नाइट्रेट है, सल्फोनेट है या बिस्मथ है। बिस्मथ है। बताइए कौन सा इसका सही जवाब होने वाला है? शाबाश शाबाश दीजिए इसका सही जवाब। इसका सही उत्तर सल्फेट होगा। कौन सा डिटर्जेंट में इस्तेमाल होगा तो वो सल्फेट होगा। इसका सही जवाब क्या होगा? सल्फेट। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। कार्नेलाइट किसका अयस्क होता है ये बताइए। कार्नेलाइट किसका अयस्क है? एल्यूमिनियम, सीसा, टिन और मैग्नीशियम। बताइए, बताइए कार्नेलाइट किसका अयस्क होता है ये आपको बताना है। बताइए कार्नेलाइट एल्यूमिनियम का? जी नहीं, मैग्नीशियम इसका सही जवाब होगा। कार्नेलाइट इसका सही जवाब क्या होगा? मैग्नीशियम। अरे सीसा कहां से हो जाएगा? कार्नेलाइट आपसे पूछा है, कार्नेलाइट मैग्नीशियम का होता है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो चलिए बाकी और भी धातुओं के अयस्क से आपको मैं रूबरू करवाता हूं। ये लीजिए, अब थ्योरी स्टार्ट कर लेते हैं हर टॉपिक के पीछे। अब देखिए बात करते हैं अलग-अलग धातुओं के अलग-अलग अयस्क की हम बात करते हैं। तो चलिए अगला अलग-अलग धातुओं के अयस्क पे चलेंगे। तो मैग्नीशियम के आगे देखो ये कार्नेलाइट लिखा हुआ है। मैग्नीशियम का अयस्क कौन सा है? कार्नेलाइट। ध्यान से सुनना, मैं आपको हर टॉपिक के अंदर अब आगे ऐसे ही सवालों में थ्योरी लेके आ रहा हूं। मैंने कहा ना जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे सवालों को गहराई तक ले जाऊंगा। एल्यूमिनियम का होगा बॉक्साइट, आयरन लोहे का देखो हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सीडेराइट, लिमोनाइट चारों ही हो जाएंगे।
फिर आता है लेड या सीसा, तो ये गैलेना और सीरुसाइट दोनों होते हैं, इसके ध्यान रखना। चांदी का होता है अर्जेंटाइट, सोने के दो एस का आगे कैल्वेराइट और सिल्वेनाइट। और भी बात करें, चलो ये लो जी, और भी बात करते हैं। तो चलिए अगले और भी बात करें तो देखो, कॉपर या तांबे का अयस्क होता है कॉपर पायराइटिज, पारा मरकरी का होता है सिनेबार, जिंक या जस्ते का होता है जिंक ब्लेड, जिंकाइड और कैलामाइन तीनों होते हैं, ध्यान रखना। और टंगस्टन का पूछे आपको अयस्क तो सिलाइट और वोल्फ्रामाइट दोनों होते हैं। पीछे लेड सीसा के आगे, ठीक है, ये मैं देख रहा था कि आया कि नहीं आया। तो ये मेन मेन दस धातुओं के आपको अयस्क दे रखे हैं, अयस्क दे रखे हैं, तो वो ध्यान रखने हैं भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। चलिए अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। <coughs> क्या है सवाल कि 4.4 ग्राम CO2 का एनटीपी पर क्या आयतन होगा? <coughs> चलिए बताइए, सवाल क्या कह रहा है, पहले उसको पढ़िए आराम से कि 4.4 ग्राम CO2 का एनटीपी पर आयतन क्या होने वाला है। तो जितने भी ट्रेड के हैं, चाहे वो जीडी का हो, चाहे ट्रेड का हो, चाहे नर्सिंग और टेक्निकल का हो, सभी बंदों को लगाना है टेस्ट, क्योंकि इन सवालों से लड़ोगे तभी पता चलेगा। क्योंकि आप लोगों ने कहा था कि सर थोड़े से सवाल कल वाले पेपर की तरह रखना, बिल्कुल वैसे ही रख रहे हैं। तो देखिए मैं करता हूं इसको। हमने ये सुना है कि एक ग्राम पर, एक ग्राम पर गैसों का एनटीपी पर आयतन, पर आयतन जो होता है ना वो कितना होता है, वो दोस्तों 22.4 लीटर के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? 22.4 लीटर के बराबर। जैसे आवोगाद्रो में पूछता तो वो आवोगाद्रो करते। अब देखो हमें पूछा 4.4 ग्राम CO2, तो CO2 का आपको निकालना है, तो CO2 का पहले आप अणुभार निकालो। इसका अणुभार निकालोगे तो दोस्तों देखिए कार्बन का होगा 12 प्लस दो इंटू आठ, कार्बन का 12 और दो इंटू आठ, आठ दूनी सोलह, एक सेकेंड, बारह प्लस सोलह इंटू बत्तीस मतलब चौवालीस ग्राम आ जाएगा। और चौवालीस ग्राम का मतलब होता है एक मोल।
मतलब CO2 का आयतन कितना होता है, तो आयतन आप निकालना है। CO2 का सबसे पहले आपको अणुभार निकालना है। अणुभार कैसे निकालोगे? कार्बन का द्रव्यमान संख्या ऑक्सीजन के द्रव्यमान संख्या, ऑक्सीजन 2 है तो गुणा 2 कर दिया, तो 32 और 12 44 ग्राम, ये एक मोल के बराबर है। पहले मोल निकालो मेरे दोस्त। 44 ग्राम का मतलब हो गया एक मोल। क्लियर जी। अब हमें कितने ग्राम में निकालना है? 4.4 ग्राम में निकालना है। तो दोस्तों 4.4 का मतलब क्या होगा? आप 44 के अंदर 4.4 का भाग दे दो, निकल जाएगा मोल। यहां ये जीरो लग जाएगा, यहां कटेगा तो कितना मोल आया? 10 मोल आ गया। कितना मोल आया? 10 मोल आ गया। यानी कि अब आपको 10 मोल की वैल्यू निकालनी है और एक मोल में, एक मोल पर एनटीपी का जो आयतन होता है ना, वो 22.4 लीटर है। अब आपको मोल कितने दिए? 10 मोल। तो 22.4 को आप 10 से गुणा कर दो तो दोस्तों क्या होगा, देखो यहां पर उत्तर क्या आने वाला है, तो इसको गुणा करोगे तो 2240, पॉइंट हटाओ, ये हट जाएगा तो 224 लीटर इसका सही जवाब आ जाएगा। ये निकालना पड़ेगा भाई, ये विधि आपको ना, ये विधि आपको किसी भी तरह निकालनी पड़ेगी, नहीं निकालोगे तब तक मामला नहीं बैठेगा, है ना। एक सेकंड, कोई गलती तो नहीं की है ना हमने, एक बार चेक कर लेते हैं। 4.4, देखो 44 में एक मोल हो गया, ठीक है। <coughs> तो यहां पर 4.4, 4.4 ग्राम में ही पूछा है, तो यहां पर जीरो लग गया, तो 44 से एक 10 मोल, ठीक है। 10 से इसको मल्टीप्लाई कर दिया हमने, तो एक पॉइंट दो सौ चौबीस ही आना है भाई इसका, ठीक है, ये ध्यान रखना है, इसका 224 ही आना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर सामान्य रूप से फोटोग्राफी में इस्तेमाल किया जाता है, सामान्य रूप से फोटोग्राफी में क्या इस्तेमाल किया जाता है ये बताइए। AgNO3, AgBr, AgCl, AgF।
सामान्य रूप से फिटकरी में इस्तेमाल, फिटकरी का भी होता तो हम रक्त स्कंदन करते। एक फिटकरी का भी उपयोग आपसे पूछ लेता है तो फिटकरी का हम ब्लड क्लोटिंग में करते हैं, रक्त स्कंदन में। और स्कंदन एक विधि है जिससे फिटकरी गंदे पानी में अशुद्धियों को नीचे बैठाती है। ये कह रहा फोटोग्राफी में कौन से यौगिक का इस्तेमाल किया जाता है, और यहां हो जाएगा दोस्तों AgBr, जिसको हम सिल्वर ब्रोमाइड कहते हैं, सिल्वर ब्रोमाइड के नाम से इसको जानते हैं। एक सेकंड, इस सवाल में मुझे थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है भाई। 22.4 लीटर बिल्कुल एक मोल का होता है, ठीक है। 10 मोल का निकालना तो भाई यहां से तो 10 मोल ही आएगा, या फिर हो सकता है यहाँ 4.4 की जगह कोई और ग्राम भी दे सका, 4.40 ग्राम होगा। 4.40 ग्राम अगर देता तो फिर हम कह सकते थे यहां पर 2.24 लीटर वाला ऑप्शन करेक्ट होता, अगर ये भी हो सकता है, लेकिन इस वैल्यू से तो यही आएगा भाई 4.4 से, ठीक है। चलिए अगला सवाल, स्वलेपन में किसका मिश्रण होता है ये बताइए। पेट्रोल एथिल अल्कोहल का, फॉर्मेल्डिहाइड एथिल अल्कोहल का, फॉर्मेल्डिहाइड मेथिल अल्कोहल का, या इनमें से कोई नहीं। स्वलेपन का मतलब क्या होता है, जैसे गुरुजी डेड बॉडी होती है और वो कई दिनों तक पड़ी रहती है, तो वो खराब नहीं हो तो उनको जब मॉर्चरी में रखा जाता है तो उस बॉडी पर किसका लेप किया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। बताइए किसका लेपन किया जाता है। स्वलेपन की बात आती है, डेड बॉडी की बात आती है। शाबाश। तो यहां पर उत्तर होगा दोस्तों फॉर्मेल्डिहाइड और एथिल अल्कोहल का यूज किया। इसमें दोस्तों 40% है ना फॉर्मेल्डिहाइड होता है। 40% क्या होता है, फॉर्मेल्डिहाइड। मैं आपको चलो इसकी थ्योरी से रूबरू कराता हूं। एक तो आपके सामने ये वाला है, क्या है ये कि पेट्रोल होता है 80% और 20% होता है ethyl alcohol C two H five O H. तो इससे एक फ्यूल बनता है जिसको पावर अल्कोहल कहा जाता है।
तो आपसे पूछ ले पावर अल्कोहल या पावर पेट्रोल भी कह सकते हो आप, इसको पावर पेट्रोल भी कह सकते हो। ये किससे बनता है? तो पेट्रोल और एथिल अल्कोहल के मिश्रण से बनता है। क्लियर? ओके, अगला भी दे रखा है आपको, वो भी देखिए जी। मेहनत जितना कठिन होता है सफलता उतनी शानदार होती है। बहुत बढ़िया मोहित भाई, बिल्कुल। देखो अगला है फॉर्मेलिन, जो अभी हम बात कर रहे थे उसी की। ये फॉर्मेल्डिहाइड और एथिल अल्कोहल से बनता है। ये फॉर्मेल्डिहाइड का ही सूत्र है जो 40% होता है इसमें, और इसका उपयोग है ना वो अभी बताया था आपको, स्वलेपन में करते हैं। तो यहां पर इसको फॉर्मेलिन भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखना। अभी हमारा जो क्वेश्चन था ना फॉर्मेल्डिहाइड और एथिल अल्कोहल में, स्वलेपन में हम उसको फॉर्मेलिन भी कहते हैं, फॉर्मेलिन भी कहते हैं। और फॉर्मेलिन किसका मिश्रण है? तो इन दोनों का मिश्रण है, यही यहां पर बताया है। एक देखो C two H five ethanol होता है, इससे शराब बनती, स्प्रिट ऑफ वाइन कहा जाता है इसको। किसको? एथेनॉल को। सामान्य शराब किससे बनती है? तो सी टू या एच फाइव कर लेना, एथेनॉल से। जहरीली शराब C H three O H methanol से बनती है। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है एक एक करके। चलिए अगला सवाल, आर सी ओ एच में क्रियात्मक समूह वाला यौगिक कौन सा है? ये दोस्तों आपको हाइड्रोकार्बन वाले टॉपिक से पूछा जा रहा है। बताइए आर सी ओ एच में क्रियात्मक समूह वाला कौन सा कंपाउंड है, ये आपको बताना है। <coughs> तो यहां पर देखो क्या मेथेनॉल है, इसके पीछे एल आता है, एथेनॉल इसमें ओल आता है, मेथेनोइक इसमें ओइक आता है, मेथेनोएट इसमें ओएट आता है। और ये दोस्तों होता है कार्बोक्सिलिक अम्ल। ये कौन सा अम्ल है? ये कार्बोक्सिलिक अम्ल होता है, और कार्बोक्सिलिक अम्ल का अनुलग्न आता है ओइक अम्ल। जैसे हमने लिखा ना ऐसे C H three C double O H, C two H five C double O H, benzoic अम्ल है, ये एसिटिक अम्ल है। <coughs> ओके, एक होता है एच सी डबल ओ एच, ये फॉर्मिक अम्ल है। ओइक जिसके पीछे आएगा वो होगा। चलो मैं आपको सभी क्रियात्मक समूह करवा देता हूं क्लियर।
सभी क्रियात्मक समूह में आपको एक एक करके क्लियर करवाता हूं। चलिए ये रहे आपके सामने सभी क्रियात्मक समूह। ये छह क्रियात्मक समूह पढ़ लेना, अगर किसी भी हाइड्रोकार्बन में क्रियात्मक समूह का आया तो नहीं अटकेंगे भाई। आर ओ एच लिखा हुआ है तो वो एल्कोहल है और उसका अनुलग्न क्या है, ओल है। R C H O aldehyde का है, इसका अनुलग्न मतलब पीछे एल लिखा हुआ आएगा। आर ओ आर इथर का है, पीछे इथर या ऑक्सी आएगा। आर सी आर या आर सी ओ आर ये कीटोन का है, ओन लिखा हुआ आएगा, सी डबल बॉन्ड ओ है, ये इधर छपा नहीं है। R C O R ester का होता है, इसका अनुलग्न ऑइट होता है। और जो ये सवाल था वो ये था कार्बोक्सिलिक अम्ल और इसका अनुलग्न ओइक एसिड होता है। क्या होता है, ओइक एसिड होता है, ये ध्यान रखना है। हाँ बिल्कुल अंशुल चौहान ले सकते हो, बढ़िया काम है आप इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला सवाल, गिलपटल मतलब गिलपटल बहुलक है एक, तो इथाइल ग्लाइकोल या ग्लिसरॉल, या तो इथाइल एल्को ग्लाइकोल कह दो या ग्लिसरॉल कह दो, एक ही चीज है, एथिल एल्कोहल जिसको हम कहते हैं, और किसकी अभिक्रिया से बनता है? भाई आपको ये ध्यान रखना है, ये पॉलीमर, और ये अब की बार इंपॉर्टेंट भी बन सकता है, गिलपटल पॉलीमर एथिल अल्कोहल या इसको हम ग्लिसरॉल भी कहते हैं, और किसकी अभिक्रिया से बनता है? ऑप्शन है टर्थेलिक अम्ल, थैलिक अम्ल, एडिपिक अम्ल, बेंजोइक अम्ल। <coughs> बताइए, देखिए आने दीजिए किसका होगा, और यहां सही जवाब होगा थैलिक अम्ल। एडिपिक अम्ल नहीं होगा, थैलिक अम्ल न टर्थेलिक होगा। अब देखो मैं आपको मोटे मोटे सारे, अगर कोई भी पॉलीमर आ जाए तो सारे पॉलीमर के दर्शन करवाता हूं। देखो ये रहे, कोई सा भी पॉलीमर आपको पूछा जाए आराम से कर सकते हो आप। सबसे पहला आपको यही दिया है गिलपटल, इसकी एकलक इकाइयां कितनी है? दो है गुरुजी। कौन कौन सी? एथिलीन।
एथिलीन ग्लाइकोल और थैलिक अम्ल। अब दूसरा आता है पॉलीएथिन, तो एकलक इकाई इसकी एथिन है। फिर आता है पॉलीवाइलिन क्लोराइड पीवीसी है, एकलक इकाई वाइलिन क्लोराइड। नेक्स्ट है पॉली एक्रिलोनाइट्राइल जिसको ऑर्लोन या पीएन कहते हैं, और इसकी एकलक इकाई है एक्रिलोनाइट्राइल। फिर है पॉलीस्टाइरीन पीएस, एकलक इकाई है स्टाइरीन। फिर आता है बूना एन, तो बूना का मतलब ब्यूटाडाइन या वन थ्री ब्यूटाडाइन और एन से एक्रिलोनाइट्राइल, इन दोनों के जुड़ने से बनता है बुना एन। फिर आता है बुना एस, बुना एस का मतलब ब्यूटाडाइन और एस का स्टाइरीन वन थ्री ब्यूटाडाइन। टेफ्लॉन होता है पॉलीटेट्रा फ्लोरोएथिलीन और ये टेट्रा फ्लोरोएथिलीन का बहुलक है। सारे पॉलीमर एक स्लाइड पर लिख दिए, आराम से आप पढ़ लेना इसको। प्राकृतिक रबड़ की एकलक इकाई है आइसोप्रीन, और आइसोप्रीन को दोस्तों वैज्ञानिक आपको आईयूपीएसी नाम भी पूछा जाता है, तो देखिए आइसोप्रीन का आईयूपीएसी नाम two methyl one three butadiene होता है। ये आठ बजे के पेपर में मैंने एक दिन करवाया भी था। नियोप्रीन दोस्तों इसकी एकलक इकाई क्लोरोप्रीन है, और क्लोरोप्रीन का आईयूपीएसी नाम two chloro one three butadiene होता है। फिर नाइलॉन सिक्स सिक्स है, इसकी एकलक इकाइयां दो है, एडिपिक अम्ल और हेक्सा मेथिलीन डाइअमीन। फिर नाइलॉन सिक्स की एकलक इकाई एक ही है, कैप्रोलेक्टम। टेरिलीन की दो इकाइयां हैं, एथिलीन ग्लाइकोल और टरथेलिक अम्ल। और क्या चाहिए दोस्तों? चलिए अगला सवाल, अब बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्न में से कौन से थर्मोप्लास्टिक बहुलक है? बताइए थर्मोप्लास्टिक कौन सा है? भाई थर्मोप्लास्टिक का मतलब होता है जिनको हम ताप देकर ताप देकर आकार बदल सकते हैं, आकार बदल सकते हैं, जिनको हम टेम्परेचर देकर उनका ढांचा बदल सकते हैं, वो दोस्तों ध्यान रखना थर्मोप्लास्टिक होते हैं। तो बताओ थर्मोप्लास्टिक कौन सा होता है इनमें? तो थर्मोप्लास्टिक में एक चीज ध्यान रखना, जिनको ताप देकर ढांचा बदल रहे हैं ना, वो सब प्लास्टिक है। अब देखो प्लास्टिक में लेते तो यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड ये तो मजबूत आ जाता है, थर्मोसेटिंग है, ये गलत है। बेकेलाइट भी थर्मोसेटिंग में आता है तो ये भी नहीं है। पॉलीथीन, पॉलीस्टाइरीन, पॉलीवाइलिन, देखो यहां पे फिर ये आ गया है, ये दोनों तो थर्मोसेटिंग है, तो सी वाला ऑप्शन इसका <coughs> करेक्ट हो जाएगा।
ये लो जी ऑक्सीकरण अंकों का सवाल भी आ गया और मैं अभी इस क्वेश्चन के आगे स्लाइड में चार पांच आपको ऑक्सीडेशन नंबर वाले एग्जाम्पल दिखाने वाला हूं, उसी टाइप से आपको करना है। अगर आपको ये पूछे, देखो के एम एन ओ फोर, अब इसमें आपको पूछ किसका रहा है, एम एन मतलब मैग्नीज की ऑक्सीडेशन संख्या निकालना पूछ रहा है। क्लियर? तो आपको क्या करना है ऐसे में, जिसका पूछे उसका अक्ष मान लो। पहला काम क्या है, जिसका पूछे उसका अक्ष मान लो। अब देखो पोटेशियम की वैलेंसी होती है एक प्लस ऑक्सीजन की माइनस टू और ऑक्सीजन कितने हैं चार बराबर जीरो, वन प्लस अक्ष माइनस आठ बराबर जीरो। अब देखो अक्ष माइनस के सात बराबर जीरो और ये उधर जाएगा तो गुरुजी प्लस का क्या आएगा, सात आएगा। बी वाला इसका उत्तर होने वाला है। अब देखो मैं आपको रूबरू करवाता हूं, ये लो जी सॉल्यूशन सहित है, जब भी आपको टाइम मिले इनको आराम से देख लेना, सॉल्यूशन सहित पड़ा है। एच टू एस ओ फोर में एस का निकालना है। देखो तो मैंने कहा ना जिसका पूछे उसका क्या मान लिया उसने, अक्ष। हाइड्रोजन का एक होता है, हाइड्रोजन दो है तो एक गुणा दो, ऑक्सीजन का माइनस टू इंटू फोर तो टू प्लस एक्स मतलब ये हो गया, यहां पर हो गया टू प्लस एक्स माइनस आठ बराबर जीरो। तो दोस्तों देखो यहां पर क्या होगा, एक सेकेंड, H two S O four से कैसे निकाल रहा है, करना ही पड़ेगा मुझे। एच टू एस ओ फोर में सल्फर का पूछा है तो सल्फर का क्या मान लो, अक्ष, तो ये हो गया वन इंटू टू और ये हो गया माइनस टू इंटू फोर बराबर जीरो। ठीक है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं कर रहा है वो सही। ये हो गया two plus x minus eight बराबर जीरो, यहां तक भी ठीक है। अब देखो यहां हुआ x minus छह बराबर जीरो, तो यहां पर ये काटो इसको, यह x minus छह बराबर जीरो, x बराबर उधर जाएगा तो ये प्लस का छह आ जाएगा, ये इसका सही जवाब होगा। अब देखो Na2CO3 में Na का पूछा है तो चलो Na का अक्ष माना 2x हो गया, ठीक है भाई कोई दिक्कत नहीं है। CO3 का माइनस टू होता है, बिल्कुल सही है, बराबर zero, two x minus two बराबर जीरो, टू एक्स बराबर टू, ये वन हो गया, ये माइनस टू, ये कहीं से उठ के आ रहा है बार बार, तो यहां पर इसका एक ही सही हो जाए। और देखो और है ये।
H two S O four में H का पूछा है, तो H का आपने मान लिया X। अब टू एक्स क्यों किया, क्योंकि हाइड्रोजन दो है ना, तो टू एक्स कर दिया इसको। माइनस एस ओ फोर का माइनस टू होता है, ये कोई गलत नहीं, सही है। टू एक्स माइनस टू बराबर जीरो, ये फिर से है ना, ये माइनस टू कहीं कॉपी होके आ रहा है ना, तो टू बराबर टू, ये भी प्लस वन सही है, ठीक। और अब टू में ओ का बताना है भाई, तो ओ का बताना है तो ओ का हमने एक्स मान लिया, फ्लोरीन का माइनस वन इंटू टू होता है बराबर जीरो, एक्स माइनस टू बराबर जीरो, इधर ले जाओ एक्स बराबर क्या आ जाएगा प्लस टू। ये लो जी, ये इसका सही जवाब होगा। तो ऑक्सीडेशन नंबर से भी क्वेश्चन आता है तो आप आराम से कर सकते हो, नो डाउट। चलिए अब रिएक्शन का एक क्वेश्चन है कि N2 plus three H two से टू एन एस थ्री बनता है, इस विधि को हैबर विधि कहा जाता है। और ये बन क्या रहा है, ये दोस्तों अमोनिया बन रहा है। तो अमोनिया का निर्माण किस विधि से होता है? अमोनिया का निर्माण गुरुजी हैबर विधि से होता है। तो आपको कह रहा है कि इस विधि में किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है। कल आपको ओरिजिनल पेपर जब करवाया था, एक उत्प्रेरक का सवाल आया था, अगर आपने गौर किया हो तो बताइए हैबर विधि में किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन है iron, platinum, MnO4, Ni, nickel. पीछे सारे मिलेंगे आपको, और भी इसकी थ्योरी मिलेगी सारे की सारे, लेकिन इस सवाल का पहले उत्तर दे देते हैं। इस सवाल का उत्तर है आयरन, Fe होगा। इसका यूज करते हैं, Fe का यूज करते हैं। अब देखो इस सवाल का और भी उत्तर चाहिए तो ये पड़ा आपके सामने। चलिए ये रहा आपके सामने, देखो ये नंबर एक, ये नंबर दो, ये नंबर तीन और ये नंबर चार। N2 plus three H two two N S three Haber विधि में ये देखो उत्प्रेरक के रूप में किसका इस्तेमाल हो रहा है, आयरन का। S two plus three O two two S O three में प्लेटिनम का यूज हो रहा है। टू के सी एल ओ थ्री से ये बन रहा है, इसमें मैग्नीज ऑक्साइड का यूज हो रहा है। वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनता है तो हाइड्रोजन गैस, और इसमें सबसे ज्यादा निकिल का इस्तेमाल होता है। हालांकि होते तो तीनों ही है, पीडी प्लेडियम होता है, पैलेडियम भी होता है, प्लेटिनम भी होता है, निकल भी होता है, लेकिन सबसे ज्यादा यूज किसका होगा, निकल का। चलिए साथ ही दोस्तों ये देखिए एक और चीज दे रखी है बहुत ही बढ़िया आपको यहां पर।
इसको भी देखिए आराम से। अमोनिया निर्माण की हेबर विधि में एफी चूर्ण काम में लेते हैं, वो अभी बताया था। H2SO4 की निर्माण की संपर्क विधि है, ध्यान से सुनना। H2SO4 sulphuric अम्ल बनाने की कॉन्टेक्ट विधि में प्लेटिनम चूर्ण या सल्फ्यूरिक अम्ल तो लिख रहा है, प्लेटिनम चूर्ण का उपयोग करते हैं, मतलब उत्प्रेरक के रूप में। एक आता है डेकन या डीकेन विधि, क्लोरीन उत्पादन करते हैं, उसके अंदर दोस्तों कॉपर क्लोराइड का क्यूप्रिक क्लोराइड उत्प्रेरक का इस्तेमाल करते हैं। वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाते तो निकल का यूज करते। उत्प्रेरक पूछ रहा आपसे। H2SO4 निर्माण की लेड या चेंबर विधि में प्लेटिनम या नाइट्रोजन यूज करते हैं। तो सल्फ्यूरिक अम्ल निर्माण की चेंबर विधि और सल्फ्यूरिक अम्ल निर्माण की संपर्क विधि, प्लेटिनम तो दोनों में है लेकिन इसमें नाइट्रोजन का भी इस्तेमाल होता है। चलो जी, उत्प्रेरक मोस्ट मोस्ट मैंने आपको बता दिए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, है ना। बाकी देखो परमाणुओं के, आवर्त सारणी के, इनके जो ना लॉजिक क्वेश्चन है वो आपको शिवपाल जी सर मेरे बाद में करवाने वाले हैं। जैसे मैंने बायोलॉजी में आपको अलग टॉपिक के करवाए, वैसे ही मैं आपको अलग टॉपिकों के ले रहा हूं। इनके अलावा जैसे परमाणु, परमाणु संरचना, आवर्त सारणी, छोटा बड़ा कण, कि इस तरीके के जितने भी है ना लॉजिक्स वाले सवाल और अच्छे सवाल ये आपको शिवपाल जी सर करवाएंगे आगे, मेरे जस्ट बाद में वो लेने वाले हैं। चलिए अगला सवाल, सोडियम बाइकार्बोनेट आग बुझाने में उपयोगी है, क्यों? गर्म होने पर यह विघटित होकर कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करता है, यह आग के लिए आवरण की तरह कार्य करता है, यह पानी छोड़ता है जो आग को बुझा देता है, यह झाग उत्पन्न करता है जो आग बुझा देता है। <laughs> भाई सोडियम बाइकार्बोनेट मतलब जो मीठा सोडा होता है ना, NaHCO3, ये आग बुझाने में उपयोगी है, क्यों? क्योंकि दोस्तों जब इसके साथ में कौन क्रिया करता है H2SO4, तो यहां से गैस बनती है कार्बन डाइऑक्साइड, तो पहला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, दो सूची दी गई है, मिलान करना है आपको, मतलब फॉर्मूले मिल गए हैं आपको। नीला थोता तो भाई कॉपर सल्फेट, मिलान कीजिए। पहले में चौथा, तो ये दो ऑप्शन गलत कर दीजिए, इनमें से कोई होगा। एप्सम साल्ट होता है मैग्नीशियम सल्फेट, मतलब दूसरे में तीसरा, ये तो दोनों में चल रहा है। बेकिंग सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट, तीसरे में पहला, मतलब चौथा ऑप्शन सही जा रहा है। कास्टिक सोडा सोडियम हाइड्रोक्साइड, बिल्कुल चौथा ऑप्शन ही इसका सही होने वाला है।
चलिए आपके अम्लों से सवाल पूछा जा रहा है ये वाला। यदि किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता इतनी दे रखी है तो उसका पीएच मान कितना होगा, बताइए। हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अगर आपको इतने मोल पर लीटर दे रखी है तो दोस्तों उसकी पीएच वैल्यू क्या होगी? <coughs> तो पीएच आपको पता होगा, पीएच निकालने का एक फॉर्मूला है माइनस लॉग एच प्लस। अब आपको पीएच निकालना है, माइनस लॉग पीएच, एच की विलयन आपको ये दिया गया है, देखो छह इंटू दस की घात माइनस सात ये आपको दिया है। अब ये किस फॉर्मेट में ये चेक करो। ये दोस्तों है ना, ये वाला, ये लॉग ए गुणा लॉग बी की फॉर्मेट में है, लॉग ए गुणा लॉग बी की फॉर्मेट में है। तो देखिए log A into log B, या फिर मैं इसको ऐसे लिख दूं लॉग ए गुणा बी की फॉर्मेट में। जब आप इसको खोलोगे ना तो log A plus log B बनता है। इसी फॉर्मेट में आप इसको खोलोगे। <coughs> चलो खोल के देखो इसको, पीएच बराबर माइनस अपनी जगह है, ये हो जाएगा लॉग छह प्लस लॉग दस की घात माइनस सात हो जाएगा। पीएच बराबर, अब देखो माइनस बाहर पड़ा है, इसको छेड़ो ही मत। लॉग छह की वैल्यू आपको याद रखनी पड़ेगी, लॉग छह की वैल्यू होती है गुरुजी 0.8, और इसको आगे लेके आओगे तो ये हो जाएगा गुरुजी माइनस सात लॉग टेन। ये आपको निकालना सीखना पड़ेगा दोस्तों, मेहनत तो करनी पड़ेगी। माइनस बाहर पड़ा है 0.8 और ये हो जाएगा माइनस सात, क्योंकि लॉग टेन की वैल्यू क्या होती है, लॉग टेन की जो वैल्यू है ना वो होती है गुरुजी एक। अब इसमें से आप घटाओगे 0.8 में से, तो पीएच बराबर माइनस बाहर पहले से पड़ा हुआ है तो माइनस में उत्तर आएगा आपके 6.2 और माइनस माइनस प्लस होकर बाहर आ जाएगा 6.2। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट होने वाला है। 7.8 नहीं होगा गुरुजी, निकाल के देखो। <coughs> चलिए अगला सवाल, यदि किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता इतनी दे रखी है तो पीएच बताओ। ये तो आसान है भाई, पीएच निकालना है माइनस लॉग एच प्लस से निकालोगे आप।
अब की बार आपको सांद्रता गुणा में नहीं मिली है, दस की घात माइनस छह मिली। तो घात के ऊपर घात होती, देखो जो कोई पावर में दी हुई आएगी ना वो आगे आ जाएगी, आगे आएगी तो देखो माइनस और ये माइनस छह आगे आ जाएगा, इधर लॉग टेन बच जाएगा। पीएच बराबर माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। लॉग टेन की वैल्यू क्या होती है, एक। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। चलिए कार्बोजेन किसका मिश्रण है ये आपको बताना है। कार्बोजेन किसका मिश्रण होता है ये आपको देना है उत्तर। O two, C O two, N A O H, C O, H C L, Z N C L two, Z N S two, B S O two. आने दीजिए। कार्बोजेन किसका मिश्रण होता है गुरुजी? कार्बोजेन अभी आपको देखो पूरा इसकी थ्योरी भी बताऊंगा, ये रहा देखो कार्बोजेन भी बताऊंगा, ये रहा कार्बोजेन। यह O2 और CO2 का मिश्रण है, इसका उपयोग कृत्रिम श्वसन में करते हैं। तो कार्बोजेन किसका मिश्रण है? O2 और CO2 का मिश्रण है। अब देखो मेन मेन मैं आपको मिश्रण सारे बताता हूं। जैसे बारूद पूछ ले, पिछली बार टेक्निकल में आया था question, sulphur charcoal potassium nitrate का मिश्रण है, ये ध्यान रखना है। पावर एल्कोहल जो अभी बताया था, पेट्रोल एक भाग एल्कोहल का मिश्रण है जिसे ईंधन के रूप में काम में लेते हैं। फिर आता है बोर्डेक्स मिश्रण, कॉपर का घोल और चूने का मिश्रण है जिसका कवकनाशक के रूप में यूज करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। अगला देखो लिथोपोन, ये जिंक सल्फाइड और BaSO barium sulphate का मिश्रण है जिसका उपयोग सफेद पेंट के रूप में करते हैं। नाइट्रोलियम, ये कैल्शियम साइनामाइड तथा ग्रेफाइट का मिश्रण है, इसका उपयोग खाद के रूप में करते हैं। और कार्बोजेन जो अभी बताया था श्वसन के रूप में यूज करते हैं। और देखो सोडा लाइम, मेन मेन सारे दे दिए मैंने। सोडा लाइम NaOH और CaO का मिश्रण है, इसका उपयोग विभिन्न गैसों को अवशोषण करने के लिए किया जाता है। लुकास अभिकारक क्या होता है? सांद्र HCl और ZnCl2 के मिश्रण को लुकास अभिकारक कहते हैं। इसका उपयोग एक डिग्री अल्कोहल, दो डिग्री अल्कोहल तथा तीन डिग्री अल्कोहल को पहचानने के लिए किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना, इसके उपयोग है।
चलिए अगला सवाल, निम्न में से कौन सी क्वांटम संख्या ऊर्जा स्तर को दर्शाती है? चलिए इसके जस्ट बाद हम फिजिक्स के सवालों में भी एंटर होंगे। केमिस्ट्री के सवाल हमने खूब सारे देख लिए हैं, अब फिजिक्स के भी सवाल हम देखने वाले हैं। कह रहा है कौन सी क्वांटम संख्या ऊर्जा स्तर को दर्शाती है, यह आपको बताना है। बताइए कौन सी क्वांटम संख्या ऊर्जा स्तर को दर्शाती है, यह आपको बताना है। तो दोस्तों वो है ऊर्जा स्तर को एन दर्शाती है, <coughs> उप ऊर्जा स्तर को एल दर्शाती है, ये भी जस्ट पीछे बताया था। कक्षक को ये दर्शाती है, और इलेक्ट्रॉनों का चक्रण कौन दर्शाती है, एस दर्शाती है, ये ध्यान रखना है। अब देख लो चारों के मैंने खोजकर्ता के नाम लिखे हैं कि जो एन क्वांटम संख्या है ना, मुख्य क्वांटम संख्या, इसकी खोज किसने की, नील्स बोर ने। द्विगुणित क्वांटम संख्या एल की खोज किसने की, सोमरफील्ड ने। चुंबकीय क्वांटम संख्या की खोज लिंडे ने की थी, और चक्रण क्वांटम संख्या की खोज लुवेन, लुनेवियक और गोल्डस्मिथ ने मिलकर की। चारों क्वांटम संख्याओं के आविष्कारक। चलो एक और है, किस ब्लॉक के तत्वों में अंतिम इलेक्ट्रॉन डी कक्षक में भरा जाता है? S P D F. याद रखना, अगर किसी कक्षक की पहचान करनी है तो आप तो ये देख लो कि अंतिम इलेक्ट्रॉन कहां भरा जा रहा है, एस में, पी में, डी में या एफ में भरा जाता है। अंतिम इलेक्ट्रॉन डी के अंदर भरा जाता है, ये आपको बताना है। अब डी कक्षक में भरा जाता है, डी कक्षक में भरा जाता है तो दोस्तों वो होगा डी। अंतिम इलेक्ट्रॉन जिसमें भरा जाए वही कक्षक होता है। अब ये दिख नहीं रहा होगा आपको, लेकिन आपको पीडीएफ मिलेगा ना, तो इसमें देखो एस ब्लॉक के सारे तत्वों के बारे में आपको दे रखा है पूरा। ये देखो पी ब्लॉक, पी ब्लॉक का द्रव्य और डी ब्लॉक के तत्वों के बारे में मोटा मोटा दे रखा है कि सबसे आघात वर्ण्य धातु सोना है, सर्वाधिक भारी ओस्मियम, सबसे कठोर प्लेटिनम, सबसे महंगी प्लेटिनम, प्रथम कृत्रिम तत्व टेक्नीशियम। डी ब्लॉक में द्रव धातु मरकरी, डी ब्लॉक में 40 तत्व है। डी ब्लॉक के तत्वों को संक्रमण कहते हैं। डी ब्लॉक के तत्वों के बाह्यतम कोश रिक्त होते हैं। ये सारा दे रखा है। ये देखिए आपको एफ ब्लॉक का भी दे रखा है कि एफ ब्लॉक में आंतरिक संक्रमण तत्व आते हैं कि इनके दो कोश अंदर की तरफ भरे जाते हैं। स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था प्लस तीन है।
लेंथेनोइड और एक्टिनोइड में चौदह चौदह तत्व होते हैं। भारी तत्व यूरेनियम को छोड़कर उसके बाद आने वाले तत्व ट्रांस यूरेनिक होते हैं और पहला ट्रांस यूरेनिक तत्व नेपच्यूनियम होता है। ये तो थी दोस्तों केमिस्ट्री का एक क्वेश्चन और भी है, चलो उसके बाद फिजिक्स के हम मोटे मोटे देख लेते हैं। अभी एक दो सवाल और हैं, चलो उसके बाद फिजिक्स है। क्रोमियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बताओ। तो क्रोमियम का परमाणु क्रमांक क्या होता है गुरुजी? 24 होता है। तो यहां 24 देखने से पहले ऑर्गन का कितना है भाई? 18 है। ऑर्गन का कितना है? 18 है। ऑर्गन का 18 है, ऑर्गन का 18 है। 18 4 22 2 24 ये हो सकता है। 18 3 21 2 23 ये तो नहीं होगा। 18 और 5 23 और 1 24 ये हो सकता है। 18 6 14 और 2 26 ये नहीं हो सकता। अब दोस्तों जब आप करोगे ना तो थ्री डी फाइव कंप्लीट होगा, ये सी वाला इसका सही जवाब होगा। आप जब भी करोगे ना तो लास्ट में ऐसे आएगा four S two three D four. अब एक इलेक्ट्रॉन इसको देकर कंप्लीट किया जाएगा तो three D five four S one आता है, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? चलिए जिप्सम का सूत्र बताइए, ये अपना केमिस्ट्री का अंतिम सवाल है। जिप्सम का सूत्र बताना है। तो देखो ये वाला जो दिख रहा है ना, ये तो होता है किसका और ये होता है किसका, ये ध्यान रखना है। बताइए जिप्सम का कौन सा इनमें से सूत्र होता है? तो जिप्सम का दोस्तों ये दोनों तो है ना आपके किसके, पीओपी के हैं भाई। जिप्सम का सूत्र होता है वो ये वाला होता है। क्या होता है? ये वाला होता है, ध्यान रखना। अब देख लो आपको सारे मोस्ट मोस्ट मैंने फॉर्मूले की इंडेक्स दे दी है। साधारण नमक का दे दिया, धोने के soda, Glauber salt, baking soda, chilli saltpetre, hypocaustic soda और कास्टिक। देखो यहां पर कास्टिक जो लिखा है ना ये है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये नहाने वाला साबुन का है। सिंदूर का दे रखा है, कैलोमल का दे रखा है, कोरोसिव सप्लीमेंट का दे रखा है, नीला थोता, हरा थोता, सफेद थोता, तीनों थोते आ गए। नाइट्रस सोरा, सोडामाइट का भी आ गया। इसके अलावा देखो पोटास, वो पीछे है ना, कास्टिक पोटास है ना, ये गायब हो गया, यहां पर पोटास था।
कली चूना, बुझा चूना, gypsum, hydrolith, bleaching powder, super phosphate, Epsom लवण, फिटकरी, hair salt, bath salt, lunar caustic, freon, muriatic अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, लाल दवा, शुष्क बर्फ, ठोस CO2 हो गया ना, गंधक अम्ल, हास्य गैस, नौसादर और चौक। मेन मेन सारे फॉर्मूले आपको लिस्ट में दे दिया मैंने। और देख लो, साल सोडा, सोडा एस बोलते हैं इसको, जल कांच, मस्टर्ड ना, मस्टर्ड है ये, मस्टर्ड गैस, गैमेक्सिन, पायरिन, माइक्रोस्मिथ या साल्ट, सुहागा, बोरेक्स का सूत्र, अश्रु गैस, फिलोप्सर या ऊन, नेसलर अभिकारक, मासेलस अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, कार्नोलाइट, क्लोरोफॉर्म, मोहर साल्ट। ये कास्टिक तो पीछे वाले से आ रहा है, इसको छोड़ो। और ये देखो कुछ समस्थानिक भी दे रखे हैं लास्ट में। कोबाल्ट 60 का यूज कैंसर के उपचार में, सोडियम का रुधिर परिसंचरण की जांच में, फास्फोरस 32 रक्त कैंसर ल्यूकेमिया की जांच में, आयोडीन 131 गलगंड घेंगा की जांच में, आयरन 59 एनीमिया की जांच में, आर्सेनिक 74 गांठ का पता लगाने में, कार्बन 14 जीवाश्म की आयु बताने में, यूरेनियम 15 परमाणु भट्टी, नाभिकीय भट्टी, तारे, ग्रह, पृथ्वी की आयु निर्धारित करने में, और वन एच टू का भारी जल के निर्माण में। मतलब मेन मेन समस्थानिक दे दी है। और देखो तीन पद्धतियां भी है, चार। कार्बन डेंटिंग विधि से जीवाश्म मृत पेड़ पौधे की आयु का आंकलन करते, रेडियो आइसोटोप डेंटिंग विधि से पत्थर के नमूने, कास्ट का मतलब लकड़ी या जैव अवरोध में मापन, उनकी आयु बताने में, यूरेनियम काल निर्धारण विधि से पृथ्वी और पुरानी चट्टानों की आयु पता लगाते हैं। और याद रखना अधिक पुरानी चट्टानों के लिए पोटेशियम आर्गन डेंटिंग काम में ली जाती है। ये लो जी मैन मैन आपको विधियां दे दी। अब दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम, कुछ सवाल फिजिक्स के भी लेते हैं, कुछ सवाल फिजिक्स के भी लेने वाले हैं हम। तो केमिस्ट्री के सवाल मैंने अब तक आपको करवा दिए हैं, 60-70 से ज्यादा क्वेश्चन हमने कर लिए। अब मैं बात करूंगा फिजिक्स के सवालों में कि जब पानी गर्म करके 0 डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है तो पानी का आयतन बताना है। धीरे धीरे बढ़ता है, धीरे धीरे घटता है, पहले बढ़ता है बाद में घटता है, पहले घटता है बाद में बढ़ता है।
बताइए, जब पानी को गर्म करके जीरो से दस डिग्री कर दे तो पानी का आयतन बताना है। तो गुरुजी आयतन और ताप का ग्राफ निकालो ना आप। ये लो जी जीरो डिग्री, चार डिग्री और दस डिग्री। गुरुजी चार क्यों लिया? क्योंकि चार डिग्री पर पानी का आयतन क्या होता है, न्यूनतम होता है। तो यहां पर देखो आयतन लेता हूं मैं और यहां पर मैं ताप लेता हूं। इसका ग्राफ कैसे बनेगा? इसका ग्राफ दोस्तों ऐसे बने। चार डिग्री पर आयतन मिनिमम होता है, ये ध्यान रखना है। अब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि जीरो से दस ले जाना है, तो जीरो से दस चलोगे मतलब यहां से यहां, तो पहले नीचे आएगा ग्राफ फिर ऊपर जाएगा। इसका मतलब पहले घटता है उसके बाद में क्या होता है, बढ़ता है। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट होने वाला है। चलिए, एक मेगावाट घंटा किसके बराबर है? दोस्तों मैं बता दूं आपको कि ये यहां तक केमिस्ट्री थी, इसके बाद यहां पर फिजिक्स स्टार्ट हो रहा है अपना फिजिक्स, और ये फिजिक्स के सवाल यहां से शुरू हो गए हैं। चलिए, एक मेगावाट घंटा किसके बराबर होता है ये बताना है। तीन पॉइंट छह गुणा दस की घात तीन जूल, तीन पॉइंट छह इंटू दस की घात चार जूल, तीन पॉइंट छह इंटू दस की घात सात या दस की घात नौ जूल। बताइए एक मेगावाट घंटा किसके बराबर होता है? अगर किलोवाट घंटा होता ना तो तीन पॉइंट छह गुणा दस की घात छह जूल करते हम, इतना जूल कर देते। लेकिन ये कह रहा है मेगावाट घंटा, तो वो तीन पॉइंट छह इंटू दस की घात नौ जूल के क्या होगा, बराबर होगा। गलत, सात के बराबर नहीं करना है। चलिए अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी तरंग ध्रुवित नहीं की जा सकती है? मतलब कौन सी ऐसी तरंग है जिसका ध्रुवण नहीं कर सकते? ध्रुवित का मतलब है कि जिसका हम क्या नहीं कर सकते, ध्रुवण नहीं कर सकते, वो कौन सी तरंगे हैं? तो दोस्तों अक्स है, प्रकाश है, ध्वनि है या रेडियो है। बताइए हम कौन सी तरंगों का ध्रुवण नहीं कर सकते हैं? आने दीजिए, देखिए फटाफट, कौन सी तरंगों का हम ध्रुवण नहीं कर सकते हैं? तो गुरुजी यहां पर उत्तर होगा ध्वनि तरंगों का नहीं कर सकते। भाई ध्वनि तरंगे ध्रुवण कभी भी नहीं दर्शाएगी, ये ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल।
कि दो समतल दर्पणों की सहायता से किसी वस्तु के तीन प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए दर्पणों के बीच कितना कोण होना चाहिए। क्या कह रहा है, दो समतल दर्पणों की सहायता से किसी वस्तु पर तीन प्रतिबिंब। भाई आपको अगला उत्तर दे रहा है कि n बराबर तीन प्रतिबिंब बनने हैं, तो आप थीटा का मान कितने डिग्री रखोगे। तो चलो दोस्तों रख के देख लो ना, n बराबर 360 बट्टा थीटा से करना है आपको। अब देखो n बराबर 360 बट्टा, अगर जीरो रखूंगा तो अनंत आएगा, 360 बट्टा 60 रखता हूं तो देखो काटो इसको, छह बार गया, छह सम संख्या एक घटाओगे तो भी पांच आएगा, तो ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। 90 रख के देखते हैं, देखो 360 बट्टे नब्बे काट के देखो, नौ चौके छत्तीस, चार सम संख्या एक घटाओ बिल्कुल तीन आएंगे। मतलब उन दर्पणों को लंबवत रखना पड़ेगा, 90 डिग्री पर रखना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोटोन की ऊर्जा ई है, फोटोन की ऊर्जा ई है, संवेग पी है और वेग सी है, तो उनमें संबंध क्या होगा ये आपको बताना है। आने दीजिए, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा। चलिए दोस्तों इस सवाल का हम सॉल्यूशन करते हैं किस टाइप से। देखो इस सवाल का सॉल्यूशन करते हैं अपन। देखो अपन को अगला क्या कह रहा है, अपन को अगला ये कह रहा है कि फोटोन की ऊर्जा जो होती है ना भाई, देखो फोटोन की जो ऊर्जा होती है ना वो होती है E बराबर एम सी स्क्वायर होती है। क्लियर, E बराबर एम सी स्क्वायर होगी। और आपको संवेग दे रखा है P, संवेग P बराबर यहां से हो जाएगा एम सी, क्योंकि यहां वेग की जगह हमने C ले रखा है, V की जगह। अब देखो E बट्टा P निकाल लो तो एम सी स्क्वायर बट्टा एम सी हो जाएगा, एम सी से एम सी कट जाएगा तो ई पी ई बट्टा P बराबर क्या बच गया, एम सी बच गया। क्या बच गया, एम सी बच गया।
<coughs> सॉरी सी बच गया ना भाई, एम से एम तो कट गया, सी से एक सी कट गया। अब यहां पर क्या आएगा, यहां पर दोस्तों P बराबर क्या आ जाएगा, E बट्टा C आ जाएगा। ये वाला रिलेशन बनेगा, मतलब D वाला ऑप्शन इसका करेक्ट होने वाला है। कौन सा ऑप्शन सही होगा, D वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए अगला सवाल, अगर हम एक कमरे में चालू फ्रिज रख दें तो कमरे का ताप क्या होगा, बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा, पहले जितना रहेगा या काफी कम हो जाएगा? बताओ, एक बंद कमरे में अगर हम फ्रिज चला दें तो क्या होगा? <coughs> तो यहां पर सीधा सा होगा, अगर फ्रिज चलाएंगे तो कमरे का ताप क्या होगा, बढ़ जाएगा। कैमरे का कौन सा भाग आंख की रेटिना की तरह कार्य करता है? बताओ, कैमरे का कौन सा भाग आंख की रेटिना की तरह काम करता है? प्रकाश छिद्र, शटर, लेंस या फिल्म। भाई कैमरे का ऐसा कौन सा भाग है जो अपने आंख के रेटिना की तरह काम करता है? रेटिना पर क्या बनता है भाई, प्रतिबिंब बनता है। तो बताओ कैमरे का कौन सा भाग है जिस पर प्रतिबिंब बनता है, तो वो गुरुजी फिल्म हो जाती है। वो कौन सी होगी, फिल्म हो जाएगी, ये ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी किरणें आवेश रहित होती है? कैथोड, अल्फा, अक्स, बीटा। बताओ देखिए कौन सी तरंगे हैं जिन पर कोई भी आवेश नहीं होता है? बताइए कौन सी किरणें हैं जो आवेश रहित होती हैं, जिन पे कोई आवेश नहीं पाया जाता? निम्नलिखित में से कौन सी किरणें हैं जो आवेश रहित होती हैं, जिन पे आवेश नहीं पाया जाता? तो गुरुजी वो अक्स हैं, या तो गामा होगी या फिर अक्स होगी, ये ध्यान रखना। चलिए अगला सवाल, 80 किलोग्राम वजन का एक व्यक्ति लिफ्ट में जा रहा है, यदि एकाएक लिफ्ट का केबल टूट जाए तो गिरते हुए व्यक्ति का भार कितना होगा? मतलब लॉजिक सवाल है, लेकिन अगर आपको लॉजिक कंसेप्ट पता है तो नहीं अटकोगे इसमें।
एक 80 केजी का व्यक्ति एक लिफ्ट में जा रहा है, अचानक से लिफ्ट का तार टूट जाए, तो दोस्तों मैंने कहा जब अचानक से तार टूट जाता है ना तो व्यक्ति को अपना भार है ना भारहीन महसूस होता है। तो दोस्तों उस व्यक्ति को अपना भार कितना महसूस होगा? जीरो महसूस होगा। ये ध्यान रखना, क्या होगा? शून्य। चलिए अगला सवाल है, आइंस्टीन को किस कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? भाई आइंस्टीन को कौन से काम के लिए नोबेल प्राइज दिया गया था? ऑप्शन है सापेक्षता के सिद्धांत प्रतिपादन के लिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज के लिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव की क्वांटम सिद्धांत की व्याख्या के लिए, द्रव्यमान ऊर्जा संबंध स्थापित करने के लिए। भाई आइंस्टीन के तो द्वारा ये सारे ही दिए गए हैं, ये चारों ही आइंस्टीन के ही हैं, लेकिन आइंस्टीन को किसके लिए नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था? यह है चारों के चारों आइंस्टीन, लेकिन आइंस्टीन को गुरुजी नोबेल प्राइज किसके ऊपर मिला था यह आपको बताना जरूरी है। तो गुरुजी आइंस्टीन को नोबेल प्राइज मिला था प्रकाश विद्युत प्रभाव की क्वांटम सिद्धांत की व्याख्या के लिए मिला था। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि किसी लेंस का आधा भाग काले कागज से ढक दिया जाए तो उसके द्वारा उत्पन्न प्रतिबिंब लुप्त हो जाएगा, आकार में घटकर आधा रह जाएगा, उसकी चमक कम हो जाएगी, कोई प्रभाव नहीं होगा। बताओ किसी लेंस का अगर हम आधा भाग कागज से ढक दे तो क्या होगा? चलिए शाबाश शाबाश। तो दोस्तों ध्यान रखना, उसकी चमक क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। आकार में ढककर आधा रह जाएगा नहीं, उसकी चमक कम हो जाएगी, ये इसका सही जवाब होगा। हाँ जी हाँ जी, उसकी चमक क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, ये ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हीरे की चमक के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारण है? भाई हीरा चमकता है उसका मेन कारण क्या है? अब आप सोचोगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन, अरे नहीं, उसके कारण बताने हैं। उच्च अपवर्तनांक, उच्च घनत्व, उच्च पारदर्शिता, अति कठोरता। सही उत्तर नीचे दे कोडों में से चुनिए। हीरे की चमक का कारण क्या है यह आपको बताना है। आने दीजिए फटाफट से। हीरे की चमक का कारण क्या है? कौन सा ऑप्शन सही होगा इन चारों में से? नीचे दे भी रखा है, एक और दो सही होगा, दो तीन होगा, तीन चार होगा या चार एक होगा। तो गुरुजी यहां पर एक और दो वाला ये सही होगा, ये ध्यान रखना है, पहला और दूसरा सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बैरोमीटर के पाठ का यकायक गिर जाना किस संभावना को प्रदर्शित करेगा? बैरोमीटर का पाठ्यांक तेजी से, यकायक का मतलब क्या होता है? यकायक का मतलब होता है तेजी से अगर नीचे गिर जाए तो बताओ किसको प्रदर्शित करेगा? ताप मौसम, वर्षा का, आंधी का या अत्यधिक ठंड का? बताइए वो किसका सिंबल होगा? अचानक से पारा गिर गया तो वो किसका संकेत देगा, ये अपन को बताना है। शाबाश, आने दीजिए फटाफट से। तो बैरोमीटर का पाठ्यांक यकायक नीचे गिरने का मतलब, अचानक नीचे गिरने का मतलब आंधी आने की पूरी संभावना बढ़ चुकी है। इसकी आंधी आने की संभावना कंप्लीट हो चुकी है, बढ़ चुकी है। चलिए अगला क्वेश्चन, आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? केवल दाब पर, आयतन पर, ताप पर या अणुओं के आकार पर? बताइए आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा निर्भर करती है केवल किस पर? दाब पर, आयतन पर, ताप पर, अणुओं के आकार पर। तो गुरुजी यहां उत्तर होगा ताप पर, क्योंकि आदर्श गैसें वो होती है जिनको हम संपीड़ित नहीं कर सकते। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी घटना ध्वनि तरंगों द्वारा प्रदर्शित नहीं की जाती है? परावर्तन, अपवर्तन, ध्रुवण या विवर्तन? बताओ देखिए कौन सी घटना है जो ध्वनि तरंगों के द्वारा नहीं उत्पन्न की जाती है?
सेशन को लाइक ठोको एक बार दबा के सभी दोस्त। आज काफी सो रहे हैं भाई, लेट जागेंगे बाद में देखेंगे। केमिस्ट्री ये करवा चुका हूं, फिजिक्स चल रहा है मेरा। कुछ ही समय बाद आपके साथ शिवपाल जी सर जुड़ने वाले हैं और वो आपको इस मैराथन को आगे तक ले जाएंगे। तो मोटे मोटे और जो गहराई वाले क्वेश्चन हैं वो मैंने मोटे मोटे करवा दिए हैं। अब और भी गहराई वाले क्वेश्चन, लॉजिक क्वेश्चन ये आपको शिवपाल जी सर आगे मेरे बाद कंटिन्यू रहेंगे। तो दोस्तों ध्वनि जो है ना वो ध्रुवण की घटना नहीं दर्शाती, और सारी दर्शाती है, ध्रुवण नहीं दर्शाती, ये सारी दर्शाती है। चलिए, बल का आवेग किसके बराबर होता है? बल का जो आवेग होता है ना वो किसके बराबर होता है? संवेग परिवर्तन की दर के, संवेग परिवर्तन के, संवेग परिवर्तन के व्युत्क्रम के, इनमें से कोई नहीं। बताइए बल का आवेग किसके बराबर होता है, ये बताना है आपको। आने दीजिए, शाबाश। अरे आवेग इम्पल्स होता है। आवेग क्या होता है? संवेग में डेल पी लिखते हैं अपन। डेल पी का मतलब संवेग परिवर्तन की दर के बराबर होता है, या आप इसको यह भी लिख सकते हो P2 two minus P one, P two minus P one भी लिख सकते हो। लो जी, ये आ गया थोड़ा सा चकराने वाला सवाल। बताइए, निम्नलिखित रंगों के तरंग दैर्ध्य का बढ़ता हुआ क्रम बताना है। आपको दिया नारंगी, जामुनी, पीला, बैंगनी। अब ये आपको ऑप्शन दे रखे हैं चार। बढ़ता हुआ क्रम बताना है, मतलब पहले आपको सबसे कम वाला ढूंढना है, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा, लास्ट में सबसे ज्यादा वाला आना चाहिए। तो गुरुजी आपको ऐसे याद रखना है, सात कलर होते हैं विबग्योर है। अब आप चेक कर लो, इसका एंगस्ट्रम होता है उनचालीस सौ, इसका एंगस्ट्रम होता है अठहत्तर सौ। अब कोई अगर रंग ऐसे बढ़ रहा है ना तो वो बढ़ते हुए क्रम में, देखो वायलेट बैंगनी है क्या? बैंगनी है गुरुजी, चार नंबर पहले ऑप्शन पर, तो दूसरा ही सही कर दो ना, और तो है ही नहीं कहीं पे। फिर देखो ये कह रहा दो नंबर, दो नंबर जामुनी, जामुनी हम इंडिगो को बोलते हैं, आसमानी या जामुनी। फिर तीन नंबर पीला और लास्ट में नारंगी आ जाएगा। तो दूसरा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए ये आपके न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन आ गया कि सीधी सड़क पर चलती हुई किसी कार की चाल 10 सेकंड में 20 किलोमीटर प्रति घंटा से 50 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है, तो उस कारण का त्वरण क्या होगा? उस कारण नहीं, उस कार का।
उस कार का त्वरण क्या होगा? त्वरण बताना है हमें, इसका एक का मान क्या होगा। तो देखो वैल्यू आपको क्या दी है, वैल्यू अगले ने t दे दिया 10 सेकंड, आपको v1 दे दिया 20, या फिर यूं कह दो 20 किलोमीटर प्रति घंटा से, मतलब u का मान 20 दे दिया और v आपको 50 दे दिया। अब त्वरण तो निकालना है, तो सीधा सा त्वरण होता है v माइनस you बट्टा डेल टी। V कितना है 50, u कितना है 20 बट्टे 20 हो गया, तो 30 बट्टे एक सेकंड, हमें आपको 10 दिया ना, तो यहां आ जाएगा 30 बट्टा 10 आ जाएगा, मतलब 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगर फॉर्मूला आता है ना तो आप आराम से कर दोगे। आर्यन बॉय लाइव चैट नहीं देखते, लाइव चैट यार यूट्यूब में बहुत सारे बंदे हैं तो दिखता नहीं है ना सभी का। लास्ट में जब आप कमेंट करोगे वो हम देखेंगे। निर्वात में स्वतंत्रता पूर्वक गति करते हुए सभी पिंडों की चाल समान होती है, वेग समान होता है, त्वरण समान होता है या बल बराबर होता है। ये बहुत सारे बंदों को दिक्कत रहती है। एक बार यह भी सवाल आता है कि निर्वात में लकड़ी का, लोहे का और कागज तीनों को साथ गिराते हैं तो पृथ्वी पर पहले कौन आएगा? तो निर्वात में सभी साथ आएंगे। तो अब वही सवाल मॉडिफाई करके पूछ लिया कि स्वतंत्रता पूर्वक गति करते हुए नीचे आ रहे हैं तो उनका सभी पिंडों का क्या समान होगा? तो कई लोग कहते हैं गुरुजी वेग समान होगा। नहीं, उनकी त्वरण का मान समान होगा, ये ध्यान रखना है। उनका त्वरण समान होता है, एक्सेलरेशन समान होता है। त्वरण जब समान होगा तो वेग अपने आप समान हो जाएगा, ये ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रहों में जो आवश्यक अभिकेंद्रीय बल होता है, आप सबको पता है अभिकेंद्रीय बल के कारण ही सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। तो ये कह रहा है वो अभिकेंद्रीय बल की आपूर्ति करता है, वो किसके कारण होता है? मतलब वो अभिकेंद्रीय बल किस बल के कारण उत्पन्न हो रहा है? गुरुत्वाकर्षण से, संरक्षण से, तटस्थ बल से, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रहों में जो अभिकेंद्रीय बल है ना, वो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण उत्पन्न हो रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन।
यदि किसी गैस का ताप उसके संघनन बिंदु से कम कर दिया जाए, संघनन बिंदु होता है जिस पर द्रव से गैस में जा रहा है कोई भी, अगर उस पॉइंट से भी कम कर दें तो बताओ उस गैस के अणुओं की गति ऊर्जा कम होगी, अणुओं के बीच आकर्षण बढ़ जाएगा, गैस द्रव में परिवर्तित हो जाएगा या सभी हो जाएगा। बताइए, यदि किसी गैस का ताप उसके संघनन बिंदु से कम कर दें तो क्या होगा? संघनन से कम करेंगे तो वो गैस द्रव में आएगी, सीधी सी बात है। तो तीसरा ऑप्शन तो सही है। उनके अणुओं की गतिज ऊर्जा भी कम होगी, सीधी सी बात है, अगर टेम्परेचर कम करोगे तो गतिज ऊर्जा कम होगी और आकर्षण बल उनमें और बढ़ जाएगा, क्योंकि द्रव में आकर्षण बल गैसों से क्या होगा, ज्यादा। तो सारे सही हैं ये, और ये सवाल इंपॉर्टेंट भी है दोस्तों, ध्यान रखना, इस तरीके का सवाल पक्का आएगा एक गैसों का। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि हम ठोस वस्तु को गर्म करें तो किस भाग में सबसे ज्यादा प्रतिशत वृद्धि होगी? भाई अगर मान लो मैं किसी वस्तु को क्या करता हूं, गर्म करता हूं, तो गुरुजी उसको उष्मीय प्रसार बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उष्मीय प्रसार। अब उष्मीय प्रसार से वस्तु की लंबाई भी बढ़ती है, उसका क्षेत्रफल भी बढ़ता है और उसके आयतन में भी परिवर्तन होता है। आपको यही तो पूछ रहा है कि किसमें सबसे ज्यादा होगा परिवर्तन या सब में बराबर होगा। तो उष्मीय प्रसार अगर आपने पढ़ा हो तो इन तीनों का अनुपात एक दो तीन आता है। आयतन में दोस्तों तीन परिवर्तन होगा, सबसे ज्यादा आयतन में चेंज आएगा। सबसे ज्यादा क्या परिवर्तन होगा, उसका आयतन परिवर्तित होगा, क्योंकि अनुपात देखो ना एक दो और तीन होगा, डी नहीं करना है इसका। चलिए, विद्युत केतली में पानी गर्म उष्मा संचरण की किस विधि से होता है? विद्युत केतली में पानी गर्म किससे होगा? चालन के कारण, सेवन के कारण, विकिरण के कारण, अणु की गति के कारण। बताइए विद्युत केतली में पानी गर्म किस मेथड से होगा, ये आपको उत्तर देना है। बताइए विद्युत केतली में पानी गर्म किस मेथड से होगा, ये आपको उत्तर देना है।
आने दीजिए। देखिए इस सवाल का सही जवाब क्या होगा। तो गुरुजी चालन तो केवल ठोस में होता है, केवल ठोस में। और विकिरण अगर आपको वो कहता कि सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर किस विधि से आती है, सेवन होता है द्रव और गैसों में। तो ये कह रहा है केतली में पानी गर्म हो रहा है, वो किस विधि से हो रहा है, संवहन विधि से होगा, ये ध्यान रखना है। किस विधि से, संवहन विधि के कारण होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल रंग की तरंग दैर्ध्य से अधिक तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को क्या कहेंगे? अगर कोई लाल से भी ज्यादा अलग, ज्यादा तरंग दैर्ध्य है तो वो रंग कौन सा, मतलब उस प्रकाश को हम किस नाम से जानेंगे? भाई लाल की कितनी बताई मैंने, अठहत्तर सौ एंगस्ट्रम बताई है। अब जिस बंदे ने तरंग और तरंग के प्रकार वाला टॉपिक पढ़ा है ना, तो गारंटी के साथ कहता हूं वो सही करेगा इसको, क्योंकि विजिबल लाइट के जस्ट बाद कौन आता है, अवरक्त किरणें आती है, इंफ्रारेड आती है, इंफ्रारेड आती है। पराबैंगनी दृश्य की तो कम हो जाएगी, दृश्य में तो आता है विबग्योर, विबग्योर आता है। इनकी उनचालीस सौ से अठहत्तर सौ है, इसकी अठहत्तर सौ से लेकर दस की घात तीन एंगस्ट्रम तक, मीटर तक आती है। तो लाल से भी, लाल लास्ट में ये आ गया, लाल के जस्ट बाद कौन आएगा, अवरक्त आएगा, ध्यान रखना। चलिए सबसे अधिक प्रत्यास्था किसमें होती है ये आपको बताना है। सबसे अधिक प्रत्यास्था, प्रत्यास्था का मतलब इलास्टिक, खींचने पर खिंच जाता है, छोड़ने पर वापस उसी अवस्था में। तो दोस्तों रबड़ मत कर देना, कई बार इस्पात भी नाम आता है स्टील की जगह, ये होगा। हाँ अगर ये पूछता रबड़ का कि सबसे अधिक, सबसे अधिक प्रत्यास्थ बहुलक कौन सा है, सबसे अधिक प्रत्यास्थ बहुलक कौन सा है, तो फिर आपका उत्तर क्या आता, रबड़ आ जाता, एक तरफा, ये ध्यान रखना। सबसे अधिक प्रत्यास्थता स्टील में करना है। अगर क्वार्ट्ज होता तो एक नंबर पे क्वार्ट्ज आता है, एक नंबर पे क्वार्ट्ज आता है। स्टील या इस्पात दोस्तों दो नंबर पे आता है, रबड़ जो होता है ना वो तीन नंबर पे आता है। लेकिन ये पूछे सबसे अधिक प्रत्यास्थ बहुलक कौन सा है तो आपको रबड़ करना है, अन्यथा ये क्रम ध्यान रख लेना तीनों का।
चलिए, चुंबकीय सामर्थ्य एम के चुंबक को दो बराबर भागों में विभाजित किया जाता है। मतलब एक चुंबक है एम, ये कोई चुंबक है एम, इसके दो बराबर टुकड़े कर दें तो किसी एक चुंबकीय आघूर्ण का, किसी एक चुंबकीय आघूर्ण का क्या होगा मान। चुंबकीय आघूर्ण पूछा है दोस्तों आपसे, चुंबकीय सामर्थ्य नहीं पूछा है। चुंबक में गुण उतना ही रहेगा, प्रत्येक टुकड़ा एक नया चुंबक बना लेगा, लेकिन चुंबकीय आघूर्ण जो होगा ना उस चुंबक का आधा हो जाएगा, एम बाई टू हो जाएगा। चुंबकीय आघूर्ण आधा हो जाएगा, चुंबक का प्रत्येक वो टुकड़ा एक नया चुंबक बना लेगा, लेकिन चुंबकीय आघूर्ण उसका आधा करना है। चलिए, रेडियो तरंगों में क्या होती है ये बताना है। रेडियो तरंगों में क्या होता है? अल्प तरंग दैर्ध्य, भाई अल्प तो है ना गामा की होती है भाई, ये तो गलत है। उच्च आवृत्ति, उच्च आवृत्ति तो होती है, लेकिन आगे भी देखो ना, अल्प तरंग दैर्ध्य, उच्च आवृत्ति, अल्प तरंग दैर्ध्य तो बिल्कुल नहीं होगा। दीर्घ तरंग दैर्ध्य और उच्च आवृत्ति ये वाला सही होगा। रेडियो तरंगों की तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है और जिनकी तरंग दैर्ध्य ज्यादा होती है उनकी आवृत्ति भी ज्यादा होगी, ये ध्यान रखना है। चलिए, विद्युत वाहक बल क्या निरूपित करता है ये आपको बताना है। विद्युत वाहक बल क्या निरूपित करता है? बल, कार्य, संवेग या इनमें से कोई नहीं। विद्युत वाहक बल होता है गुरुजी ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। आपको बताना है ये किसको निरूपित करेगा। विद्युत वाहक बल क्या होता है दोस्तों? देखो इसकी परिभाषा आपने पढ़ी हो विद्युत धारा वाले में कि किसी खुले परिपथ में, किसी खुले परिपथ में एकांक आवेश को, आवेश को घुमाने में किया गया कार्य क्या होगा, वो होता है ईएमएफ। तो दोस्तों विद्युत वाहक बल कार्य को निरूपित करता है, इसीलिए विद्युत वाहक बल कैसी राशि है? अदिश राशि है, एक स्केलर क्वांटिटी है। तो ये किया गया कार्य होता है, ये ध्यान रखना है आप लोगों को।
जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक नियम पूछ रहा है कि दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित कौन सा नियम है? एम्पियर का, कूलाम का, फेराडे का या ओम का नियम है? बताइए। इसके बाद दोस्तों अपना एक लास्ट क्वेश्चन रहेगा, फिर शिवपाल जी सर आपके साथ जुड़ रहे हैं इस मैराथन को आगे और लंबा करने के लिए, और भी अच्छे सवालों के साथ वो सर आपके साथ जुड़ने वाले हैं। तो दो आवेश के बीच लगने वाला बल ये कूलाम का नियम दर्शाता है। फेराडे के दोस्तों ईएमआई के नियम है, ईएमआई के नियम, जिन्होंने फर्स्ट नियम के अंदर तो ईएमआई की परिभाषा बताई थी और सेकंड नियम के अंदर उन्होंने ये कहा था ई समानुपाती N D phi upon D T होता है। और ओम का नियम आप जानते हो वी बराबर आई आर होता है। ओके, चलिए अपना आज का लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन इसके अंदर एक डायग्राम नहीं दिया तो ये अधूरा सवाल है, तो इसको हम कट कर देते हैं। तो ये था दोस्तों अपना आज की मैराथन का एक जबरदस्त संग्रहण, और इस मैराथन को आगे भी बढ़ाने वाले हैं आगे। चलिए शिवपाल जी सर आपके साथ अब जुड़ने वाले हैं, इस मैराथन को आगे और बढ़ाएंगे और बढ़िया तरीके से दोस्तों इस मैराथन को आपको लगाना है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, जो बंदे लेट जुड़े वो शुरुआत से देखना। केमिस्ट्री के मैंने डेंजर क्वेश्चन और फिजिक्स के भी आपको करवा दिए। अब शिवपाल जी सर आपको स्टार्टिंग में वही केमिस्ट्री और उसके बाद फिजिक्स के क्वेश्चन से आपको रूबरू करवाने वाले हैं। तो जुड़िए दोस्तों, इस मैराथन का आपको अच्छे से पूरा लुत्फ लेना है, ऐसा नहीं कि बीच में छोड़ के चले जाएं। जिनका 10 मार्च को एग्जाम है वो बंदे तो एक्टिव रहने ही रहने हैं, और जिनका 22 अप्रैल को है वो भी कमर कस के तैयार रहिए। चलिए दोस्तों मैं आप लोगों से विदा लेता हूं और आप जुड़े रहना। शिवपाल जी सर आपके साथ जुड़ रहे हैं बढ़िया क्वेश्चनों के साथ। मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए। ओके जी, जय हिंद, जय भारत।
गुड मॉर्निंग साथियों, आप सभी का स्वागत है आज के सेशन में। आप सभी युवा साथियों का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत। तो इतनी देर डीएस सर आपको एक से बढ़ के एक शानदार जानदार क्वेश्चन करवा रहे थे और उसी प्रकार के क्वेश्चन जो पूर्व के एग्जाम में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम में प्रबल संभावना रहेगी उन क्वेश्चनों को पूछने की, यानी वो क्वेश्चन रिपीट होने की प्रबल संभावना है, तो उन क्वेश्चनों के बारे में अपन विस्तार से परिचर्चा करते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन की लैंग्वेज को परखते हैं, क्या किस प्रकार के ऑप्शन एग्जाम में होते हैं, कैसे हमें जवाब देना होता है, इन सब के बारे में हम परिचर्चा करेंगे सेशन में। तो इतनी देर एक से बढ़ के एक शानदार जानदार सवाल आपके सामने पेश कर रहे थे साइंस के गुरुजी डीएस सर। बहुत बढ़िया सेशन था इतनी देर का और उम्मीद करता हूं कि आगे का सेशन भी बहुत अच्छा होगा आपका। तो आप साथियों से निवेदन है कि सज धज के तैयार हो जाइए और प्रत्येक क्वेश्चन पर आप पैनी नजर रखिए, सीधा माइंड में प्रमस्तिष्क में जाना चाहिए। केमिस्ट्री फिजिक्स के एक से बढ़कर के एक सवाल आपके सामने इतनी देर जो पेश हो रहे थे उसी प्रकार के क्वेश्चन अब आपको और सामने मिलेंगे। क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, शानदार क्वेश्चन है, केमिस्ट्री फिजिक्स के शानदार जानदार सवाल। तो साथियों आपको जुड़ा रहना है। सभी साथियों का एक बार फिर इस प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक अभिनंदन, स्वागत। जय हिंद, जय भारत। तो साथियों हम शुरुआत करते हैं, शुभारंभ करते हैं प्रथम क्वेश्चन की। प्रथम क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस प्रकार का क्वेश्चन है, क्या लैंग्वेज है। क्वेश्चन है परमाणु नाभिक किसने खोजा था। शानदार जानदार क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी। साथियों याद रखना है, नाभिक को इंग्लिश में बोला जाता है न्यूक्लियस। इस न्यूक्लियस की खोज का कार्य किस महान वैज्ञानिक ने किया था? नाभिक की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या था? साथियों नंबर एक ऑप्शन दे रखा है रदरफोर्ड, नंबर दो दे रखा है डोल्टन, नंबर तीन दे रखा है गोल्डस्टीन और नंबर चार ऑप्शन दे रखा है थॉम्सन। ये सभी वैज्ञानिक किसी न किसी एंगल से परमाणु से रिलेटेड वैज्ञानिक है, लेकिन परमाणु के नाभिक किसने खोजा था यह सवाल है। बिल्कुल सही बात है, परमाणु मॉडल, अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग, सोने की पतली पन्नी का प्रयोग देने वाला महान वैज्ञानिक अर्नेस्ट रदरफोर्ड और उसके दो शिष्य हैंस गिंगर और मार्सडेन, उन दोनों ने, इन तीनों ने सोने की पतली पन्नी पर प्रयोग किया था, अल्फा किरणों की बौछार की थी और उन्हीं अल्फा किरणों में आपने सुना होगा एक अल्फा किरण वापस आ गई थी, रिवर्स आ गई थी वन नाइन वन एटी डिग्री के कोण पर। तो उसी मॉडल से रदरफोर्ड ने परमाणु मॉडल दिया था, सोने की पतली पन्नी के उस परमाणु मॉडल से नाभिक की खोज हुई थी। जॉन डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत दिया था। गोल्डस्टीन का नाम सुना होगा आपने कभी, गोल्ड <coughs> सॉरी साथियों।
गोल्डस्टीन, ईंट पर गोल्ड नाचे, ईंट पर गोल्ड नाचे, ईंट ई यानी इलेक्ट्रॉन, टे टे यानी थॉमसन, पर पर यानी प्रोटॉन, और प्रोटॉन की खोज करता गोल्डस्टीन था। जे जे थॉमसन ने आपको पता है इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, यानी ये वैज्ञानिक जो था इसने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। इलेक्ट्रॉन की खोज करने वाला कौन था? तो थॉमसन था। जबकि प्रोटॉन की खोज का कार्य याद रखना है साथियों, गोल्डस्टीन ने प्रोटॉन की खोज की थी। साथियों याद रखना है, प्रोटॉन का नामकरण रदरफोर्ड ने किया था। नामकरण इस प्रोटॉन का किसने किया था? तो नामकरण करने वाला वैज्ञानिक रदरफोर्ड था। जॉन डाल्टन परमाणु की खोज करने वाला वैज्ञानिक था, परमाणु सिद्धांत प्रतिपादित किया था। इसी के साथ हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों। दो या दो से अधिक समान परमाणु जुड़कर बनाते हैं, दो या दो से अधिक। जैसे मान लीजिए एक परमाणु हाइड्रोजन है, सेम इसी प्रकार का दूसरा एक और हाइड्रोजन परमाणु है, दोनों समान है, दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं? दोनों समान है, दोनों समान है, दो समान परमाणु मिलकर के क्या बना रहे हैं? तो ये H2 बन गया। क्या साथियों उनको हम लोग अणु बोलेंगे, परमाणु बोलेंगे, यौगिक बोलेंगे या तत्व बोलेंगे? देखो क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ना है, दो या दो से अधिक है। मैं साथियों आपके कमेंट पर नजर रख रहा हूं, आपके आंसर को भी देख रहा हूं, आपको सोच समझ करके जवाब देना है, आपको रियल में समझना है कि मैं एग्जाम हॉल में बैठ करके एग्जाम दे रहा हूं। आप ऐसे बिल्कुल मजाकिया रूप में आंसर मत फेंको, आराम से आसानी से क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ करके फिर जवाब दीजिए। दो या दो से अधिक समान परमाणु है, समान परमाणु का समूह तत्व कहलाता है साथियों, तत्व कहलाता है। हालांकि तत्व शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम करने वाला वैज्ञानिक कौन था? तो रॉबर्ट बॉयल नाम का एक वैज्ञानिक था जिसने तत्व शब्द का जिक्र किया था। साथियों अणु में दो या दो से अधिक परमाणु होते हैं, लेकिन समान होने की आवश्यकता नहीं है। जैसे मान लीजिए, समझ, समझने की कोशिश कीजिए कि एक हाइड्रोजन है, दूसरा ऑक्सीजन है, ये जल का एक अणु बन गया। यहां पर लवण, लवण तो खूब सारे हैं, जैसे सोडियम क्लोराइड है, फिटकरी है, खूब सारे लवण है, बेकिंग सोडा है। इसके अलावा यौगिक, यौगिक में याद रखना है कि दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक परमाणु निश्चित अनुपात में जुड़े हुए रहते हैं। निश्चित अनुपात में जुड़ करके जो समूह बनेगा वो यौगिक कहलाएगा। जैसे नमक यहां पर एक यौगिक है, चीनी यहां पर एक, चीनी अपन बात करें सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, चीनी का फॉर्मूला है, <coughs> ये चीनी एक यौगिक है। अगला पॉइंट सुनना साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है।
एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है साथियों, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश क्या होता है? क्या पॉजिटिव 1.9 इंटू टेन की पावर माइनस सोलह कुलाम है, या प्लस 1.6 गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कुलाम है, या नेगेटिव में माइनस में 1.6 गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कुलाम है, या पॉजिटिव में 1.9 गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कुलाम है। बिल्कुल आसान सा सवाल है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश क्या होता है? याद रखना है इलेक्ट्रॉन पर आवेश किस प्रकार का होता है और आवेश की गणना के लिए कौन सा प्रयोग काम में लेते हैं। ये एक और एक्स्ट्रा सवाल है, आवेश की गणना का प्रयोग कौन सा है, आवेश की गणना किस प्रयोग से निर्धारित करते हैं। याद रखना है उस प्रयोग का नाम मैं साथियों पहले बता रहा हूं आपको, क्वेश्चन का जवाब बाद में दूंगा। तेल बूंद प्रयोग, इंग्लिश में जिसको ऑयल ड्रॉप्स एक्सपेरिमेंट कहते हैं, ये खूब बार सवाल एग्जाम में पूछा है। ये ऑयल ड्रॉप्स एक्सपेरिमेंट, तेल बूंद प्रयोग मेरे विद्वान साथियों दिया था किसने? ये दिया था मेरे विद्वान साथियों मिलिकन नामक वैज्ञानिक ने। और आपको आवेश बताना है, आवेश इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश होता है, ऋणावेश में कितना है तो 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस उन्नीस कुलाम है। और आपको साथियों ये भी याद रखना है, कुलाम हमेशा याद रखना है आवेश का मात्रक है। कुलाम किसका मात्रक है? तो आवेश का एसआई पद्धति में मात्रक है। लेकिन यदि स्टेट कुलाम पूछ लेता है किस पद्धति में है, स्टेट कुलाम आवेश का मात्रक किस पद्धति में है, साथियों सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, यहीं पर आप सीखने की कोशिश करना। स्टेट कुलाम और फ्रैंकलिन, स्टेट कुलाम व फ्रैंकलिन हमेशा याद रखना है, दोनों सेम ही है। ये सीजीएस पद्धति में आवेश का मात्रक है, सीजीएस पद्धति में आवेश का मात्रक स्टेट कुलाम या फ्रैंकलिन है। जबकि एक चीज जीवन में साथियों हमेशा याद रखना है, मैं सिखा रहा हूं, आवेश का सबसे बड़ा मात्रक क्या होता है, आवेश का सबसे बड़ा मात्रक क्या है? एक क्वेश्चन में, एक क्वेश्चन में मैं आपको पांच पांच क्वेश्चन बता रहा हूं साथियों, याद रखना है। आवेश का सबसे बड़ा मात्रक या यूनिट क्या है, आप लोगों को साथियों बताना है। आवेश का सबसे बड़ा मात्रक होता है फेराडे, फेराडे आवेश का सबसे बड़ा मात्रक है। साथियों हमेशा के लिए याद रखना है, एक फेराडे का मान कितना है, एक फेराडे में कितने कुलाम है, आप लोगों को साथियों जवाब देना है। छियानवे हजार चार सौ पिचासी कुलाम ये एग्जिट है, हालांकि चौरासी कुलाम भी बताते हैं, हकीकत में वास्तविक है लगभग छियानवे हजार चार सौ पिचासी कुलाम बराबर होता है साथियों एक फेराडे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों।
इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन क्या है मेरे साथियों? क्या एक अल्फा कण है या बीटा कण है या हाइड्रोजन आयंस है या पॉजिट्रॉन है? सोच के जवाब देना है। इलेक्ट्रॉन क्या है? बिल्कुल आसान सा सवाल है और आपको एग्जाम में लगभग सात आठ सवाल, दस के समथिंग सवाल बिल्कुल आसान लैंग्वेज के मिलेंगे। पांच सवाल आपको डिफिकल्ट मिलेंगे साथियों, और उन डिफिकल्ट सवाल को भी आपको समझना है, उनका भी आपको पूरे विवेक से आंसर देना है, सोच समझ करके आंसर देना है, न कि आप ऐसे ही तुक्के मार दो। साथियों ये बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज का क्वेश्चन है। इलेक्ट्रॉन क्या है? क्या इलेक्ट्रॉन एक अल्फा कण है या बीटा कण है या हाइड्रोजन आयन है या पॉजिट्रॉन है? आप <coughs> आप साथियों को बताना है, याद रखना है यह एक प्रकार का बीटा कण है। जबकि अल्फा किरण क्या है? तो अल्फा किरण पर आवेश हमेशा याद रखना है धनावेश है, एक प्रकार से प्रोटॉन कण है, धनावेश है, प्रोटॉन कण है साथियों, याद रखना है। बीटा किरण पर जो आवेश होता है वो किस प्रकार का है? तो नेगेटिव आवेश है। जबकि अल्फा किरण पर किस प्रकार का आवेश है साथियों? धनावेश है। क्वेश्चन क्लियर है? सिंपल क्वेश्चन था, साधारण क्वेश्चन था। सूर्य में ऊर्जा का क्या स्रोत है? अगला क्वेश्चन बहुत शानदार शानदार क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। सूर्य में ऊर्जा का क्या स्रोत है? क्या कौन सा ऐसा भंडार है सूर्य पर जिसकी वजह से कंटिन्यू लगातार वो उष्मा देता आ रहा है, हमारे पूर्वजों को भी दे रहा था, हम लोगों को दे रहा है, आगे आने वाली पीढ़ी को यह प्रकाश देगा? कौन सी अभिक्रिया से देता है? क्या सूर्य पर नाभिकीय विखंडन होता है या नाभिकों का संलयन होता है या कोई अन्य रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होती है या तीव्र संपीड़न होता है, इस वजह से सूर्य ऊर्जा या उष्मा बना रहा है? साथियों आपको जवाब देना है, नाभिकीय संलयन प्रक्रिया द्वारा, नाभिकीय संलयन प्रक्रिया द्वारा सूर्य हमेशा ऊर्जा उष्मा का निर्माण करता है। लेकिन ये सूर्य द्वारा, ये सूर्य द्वारा जो ऊर्जा उष्मा बन रही है, हमेशा याद रखना है हाइड्रोजन के नाभिकों का संलयन होता है। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के नाभिकों के संलयन की वजह से हमेशा याद रखना है सूर्य उष्मा ऊर्जा बना रहा है। कौन सी अभिक्रिया से? नाभिकीय संलयन अभिक्रिया से। फिर यह प्रकाश पृथ्वी सतह तक पहुंच रहा है, यह पृथ्वी सतह तक पहुंच रहा है या मान लीजिए कोई किसी अन्य ग्रह तक यह पहुंच रहा है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी सहित अन्य ग्रहों या उपग्रहों तक पहुंच रहा है, तो <coughs> उष्मा संचरण की कौन सी विधि काम में आ रही है? आप साथियों को बताना है, उष्मा संचरण की विकिरण विधि का उपयोग होता है। उष्मा संचरण की विकिरण विधि का उपयोग होता है सूर्य के प्रकाश को सूर्य से चलकर के पृथ्वी तक पहुंचने में। सूर्य का प्रकाश यदि सूर्य से चल के धरती तक आ रहा है तो कौन सी विधि का उपयोग करेगा? विकिरण विधि का उपयोग करेगा मेरे विद्वान साथियों। बनाएगा किस विधि से? तो नाभिकीय संलयन प्रक्रिया से सूर्य उष्मा या ऊर्जा का संश्लेषण करता है।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि परमाणु बम का सिद्धांत क्या है? परमाणु बम का सिद्धांत क्या है, इस सिद्धांत पर आधारित होता है। साथियों आपको बताना है कि क्या नाभिकीय संलयन पर परमाणु बम होता है या नाभिकीय विखंडन पर होता है, या उपरोक्त दोनों ए और बी यानी नाभिकीय संलयन विखंडन दोनों हो सकती है, या ये दोनों ही अभिक्रियाएं नहीं होती है। आप लोगों को एक चीज तो ये याद रखना है कि परमाणु बम का आविष्कार करने वाला वैज्ञानिक कौन था। देखो परमाणु बम का आविष्कार, परमाणु बम का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया था? आप लोगों को जवाब देना है साथियों। उस महान वैज्ञानिक का नाम था रॉबर्ट ओपनहाइमर। रॉबर्ट ओपनहाइमर नाम का एक वैज्ञानिक था, रॉबर्ट ओपनहाइमर, ओपेनहाइमर हाइमर नामक वैज्ञानिक ने हमेशा याद रखना है साथियों, हमेशा के लिए याद रखना है, परमाणु बम का आविष्कार किया था। साथियों याद रखना है, ये नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया पर आधारित होता है। परमाणु बम जो है वो नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया पर आधारित होता है। और नाभिकीय विखंडन में भी याद रखना है साथियों, अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन होता है, अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन होता है, अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन रिएक्शन होती है। अनियंत्रण का मतलब है कि जो अल्फा बीटा गामा किरणों के साथ में जो न्यूट्रॉन कण निकल रहे हैं, उन न्यूट्रॉन कणों पर कोई नियंत्रण नहीं होता है। यह अभिक्रिया बड़े तीव्र वेग से संपन्न होती है, बड़े तीव्र वेग से संपन्न होती है, और इस अभिक्रिया से जो प्राप्त होने वाली ऊष्मा है, उस ऊष्मा का उपयोग कोई अच्छे कार्यों में नहीं कर सकते हैं। साथियों फिर बता रहा हूं, एटम बम का आविष्कार रॉबर्ट ओपनहाइमर ने किया था। सर्वप्रथम परमाणु बम आपको पता है जापान के दो शहरों पर गिराया गया था। जापान के वो दो शहर नागासाकी और हिरोशिमा थे, वहां पर सबसे पहले परमाणु बम गिराए गए थे। परमाणु बम नागासाकी, हिरोशिमा, जापान के दो शहर द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान आप जानते होंगे अच्छे से, वहां पर गिराया गया था। परमाणु बम किस अभिक्रिया पर है? नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। नाभिकीय विखंडन भी अनियंत्रित होता है। अगला क्वेश्चन हम बढ़ते हैं साथियों। हाँ, नाभिकीय विखंडन में अगला क्वेश्चन क्या है कि यूरेनियम का कौन सा समस्थानिक है नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया के लिए प्रयोग में किया जाता है? साथियों यूरेनियम 234, यूरेनियम 233, <clears throat> यूरेनियम 238 या यूरेनियम 235 का यूज करते हैं नाभिकीय विखंडन में। <coughs> आप मुझे बताइए कौन से समस्थानिक का उपयोग साथियों नाभिकीय विखंडन में करते हैं? कौन से रेडियो एक्टिव समस्थानिक का यूज नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया में किया जाता है? मुझे आप जल्दी से जवाब दीजिए। साथियों एक चीज तो आपको याद रखना है हमेशा के लिए, हमेशा के लिए याद रखना है।
यूरेनियम, यूरेनियम का अयस्क कौन है? ये कई दफा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। आप लोगों को साथियों जवाब देना है, यूरेनियम के अयस्क का नाम साथियों पिच ब्लेड है। पिच ब्लेड किसके समस्थानिक सॉरी अयस्क का नाम है, आप लोगों को बताना है। पिच ब्लेड यूरेनियम का समस्थानिक है और 235 का यूज इस जगह पर करेंगे साथियों, हमेशा याद रखना है, नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया में करेंगे। इस क्वेश्चन का सही जवाब चौथा ऑप्शन 235 होगा। यूरेनियम के अयस्क का नाम साथियों पिच ब्लेड होगा। इस पिच ब्लेड से ही रेडियम को तैयार किया जाता है। <coughs> अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि बावन ग्राम हीलियम में मोलों की संख्या क्या होगी? बावन ग्राम हीलियम है, उसमें मोलों की संख्या कितनी होगी? क्या एक मोल होंगे, तेरह मोल होंगे, छब्बीस होंगे कि बावन ही रहेंगे? तो याद रखना है मोलों की संख्या के लिए फॉर्मूला क्या काम में लेते हैं, तो याद रखना है दिया हुआ द्रव्यमान, बेटा हमेशा याद रखना है दिया हुआ द्रव्यमान बटा आणविक द्रव्यमान कितना है, उसका आणविक द्रव्यमान कितना है। मेरी बात को समझने की कोशिश करना साथियों। यहां पर हीलियम दिया हुआ है, हीलियम का परमाणु क्रमांक दो होता है, द्रव्यमान इसका चार है। हीलियम यहां कितना ग्राम है साथियों आपको बताना है, देखना है सवाल में बावन ग्राम है, बावन ग्राम दिया हुआ है और बावन ग्राम हीलियम यहां दिया हुआ है, जबकि हीलियम का परमाणुवीय द्रव्यमान होता कितना है, तो बावन बट्टा चार, फिफ्टी टू अपॉन फोर बराबर कितना हुआ, तो साथियों याद रखना है तेरह। तेरह इस क्वेश्चन का राइट जवाब होगा। तेरह कौन से ऑप्शन में है? बी ऑप्शन में है। बावन ग्राम हीलियम में मोलों की संख्या, जहां कहीं पर भी इस प्रकार की सिंपल लैंग्वेज का क्वेश्चन आपको मिल जाता है, फॉर्मूला आपको एक ही चीज याद रखना है कि जो कोई भी द्रव्यमान दे रखा है उस द्रव्यमान में उस परमाणु का जो परमाणुवीय द्रव्यमान है, जो आणविक द्रव्यमान है, जो द्रव्यमान संख्या है, वो द्रव्यमान संख्या का भाग दे देना, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि उसका कितने उस तत्व में कितने मोल है। समझ गए मेरी बात को? तो ये इस क्वेश्चन का राइट जवाब है तेरह। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से, निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से परमाणु क्रमांक और द्रव्यमान संख्या दोनों में कोई परिवर्तन नहीं होता है, अपरिवर्तित रहती है। क्या बीटा किरण उत्सर्जित होगी तो परमाणु द्रव्यमान परमाणु संख्या नहीं बदलेगी, या न्यूट्रॉन कण उत्सर्जित होंगे तो भी परमाणु संख्या परमाणु द्रव्यमान पर प्रभाव नहीं पड़ेगा, या अल्फा किरण के उत्सर्जन पर प्रभाव नहीं पड़ता है, या गामा किरण पर गामा किरण के उत्सर्जन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। जल्दी से मुझे सोच समझ करके साथियों, मैं आपके आंसर का इंतजार कर रहा हूं। हाँ साथियों, आप दबा के आंसर दीजिए, मुझे दबा के आंसर दीजिए। क्या आंसर होगा? कौन सी एक किरण के उत्सर्जन पर परमाणु संख्या और परमाणु द्रव्यमान पर कोई किसी भी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता है? <coughs> जल्दी से बताइए साथियों। तो यदि आप लोग, यदि आप लोगों ने डी ऑप्शन राइट किया है तो आपका क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट है। गामा किरण के उत्सर्जन पर परमाणु क्रमांक और परमाणु संख्या पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। गामा किरण एक प्रकार की साथियों याद रखना है विद्युत चुंबकीय तरंग है, विद्युत चुंबकीय तरंग की भांति है। एक चीज याद रखना है साथियों, गामा किरण में, गामा विकिरण में भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है, भेदन क्षमता सबसे ज्यादा होती है। गामा किरण से पूछा जाने वाले सवाल क्या है कि गामा किरण एक तो विद्युत चुंबकीय तरंग की भांति है साथियों, और एक इसमें भेदन क्षमता सबसे ज्यादा होती है। साथियों याद रखना है, इस गामा पर न कोई किसी भी प्रकार का आवेश है, आवेश वह कण रहित है, आवेश वह कण रहित किरण है, कण रहित है। गामा में आवेश नहीं है, कण नहीं है, गामा आवेश व कण रहित है, विद्युत चुंबकीय तरंग है, भेदन क्षमता होती है भरपूर सबसे ज्यादा। अगला क्वेश्चन सुनना साथियों, हीलियम के नाभिक में क्या-क्या होता है? हीलियम के नाभिक में क्या-क्या होता है? क्या केवल एक प्रोटॉन है, एक प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन है, दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन है, या दो प्रोटॉन ही है? हीलियम, हीलियम का प्रतीक एच ई है साथियों। हीलियम के नाभिक में क्या किस प्रकार के कण उपस्थित रहते हैं? जल्दी से मुझे आपका जवाब सबका सही होना चाहिए साथियों, बिल्कुल आसान सवाल है ये, लेकिन नर्सिंग असिस्टेंट टेक्निकल में ये इस प्रकार के सवाल अक्सर पूछा करते हैं। मुझे जल्दी से आप लोगों को जवाब, जवाब का इंतजार है, जल्दी से जवाब दीजिए। एक हीलियम के नाभिक में कौन से दो कण मौजूद रहते हैं? हाँ याद रखना है, हीलियम के नाभिक में दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन है, और इसी वजह से याद रखना है हीलियम का परमाणु द्रव्यमान दो प्लस दो बराबर हो जाता है चार। दो प्लस दो बराबर कितना हो जाएगा साथियों? चार, और दो प्रोटॉन होने की वजह से इसका परमाणु क्रमांक होता है दो। हाँ क्लियर है साथियों, हीलियम के नाभिक में दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन है, कुल मिलाकर के साथियों इसका परमाणु द्रव्यमान चार, परमाणु क्रमांक दो, और एक अल्फा किरण बराबर।
एक अल्फा किरण बराबर, एक अल्फा किरण बराबर यही होगा साथियों दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन। अगला क्वेश्चन, कॉपर सल्फेट के नीले क्रिस्टल, नीले क्रिस्टल के साथ जल के कितने अणु जुड़े हुए रहते हैं? साथियों कॉपर सल्फेट का नीला क्रिस्टल है copper sulphate C U S O four, C U S O four के साथ कितने जल के अणु आएंगे तब हमें नीला क्रिस्टल या नीला कसिम या नीला थोता मिलेगा। साथियों नीला थोता भी बोलते हैं, नीला कसिम भी बोलते हैं। मुझे जल्दी से बताइए कितने जल के अणु होंगे? क्या सात जल के अणु होते हैं, पांच होते हैं, चार होते हैं या दस होते हैं? जल्दी से इस क्वेश्चन का आपको जवाब देना है। कितने जल के अणु होंगे कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल के साथ में जिससे हमें नीला थोता मिल जाए, नीला कसिम, नीला क्रिस्टल मिल जाए हम लोगों को। जल्द रिप्लाई दीजिए साथियों, इंतजार है आपके आंसर का। बिल्कुल बिल्कुल भाई मनीष चौधरी, विवेक, अबे पांडे, मुंडे, जो भी आप जवाब दे रहे हो बिल्कुल है। हाँ साथियों इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा पांच जल के अणु जब कॉपर सल्फेट के साथ में जुड़ जाए, जुड़ जाएंगे तो नीला थोता, नीला थोता या नीला कसिम प्राप्त होगा। साथियों एक चीज याद रखना है, एक होता है श्वेत थोता, श्वेत थोता और एक होता है साथियों हरा थोता। अब इस हरा थोता और श्वेत थोता का फॉर्मूला किस प्रकार का होता है, किस किसके सल्फेट होते हैं ये? श्वेत थोते में याद रखना है साथियों जेड एन एस ओ फोर है, डॉट सात में Z N S O four zinc sulphate के साथ में सात जल के अणु है। हरा थोता साथियों F E S O four से बना हुआ है, F E S O four के साथ में सेवन जल के अणु होगा, तो याद रखना है साथियों हमें हरा थोता मिलेगा। इसको हम लोग बोलेंगे साथियों फेरस सल्फेट, फेरस सल्फेट बोलेंगे साथियों, इसको फेरस सल्फेट कहेंगे, जबकि इसको बोलेंगे जिंक सल्फेट, जिंक सल्फेट बोलेंगे साथियों इसको। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों, अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बातचीत करते हैं। कार्बन चौदह का संबंध किससे है? कार्बन चौदह एक समस्थानिक है, इसका उपयोग किससे है? क्या कैंसर के निदान में यह उपयोगी है? पृथ्वी के आयु निर्धारण में उपयोगी है? पोलिश जीवाश्म की आयु निर्धारण में उपयोगी है? या अनुरेखण तकनीक में इसका यूज किया जाता है? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और कार्बन चौदह समस्थानिक का संबंध आप लोगों को पूछा गया है, आप लोगों को जल्द से इसका आंसर देना है। क्या आंसर होगा मेरे विद्वान साथियों, किस प्रकार का आंसर होगा बताइए आप मुझे।
समस्थानिक कार्बन का है चौदह, सी चौदह समस्थानिक का कहा किस जगह संबंध है? मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, कैंसर के उपचार में ज्यादातर कोबाल्ट साठ का यूज करते हैं मेरे विद्वान साथियों। कोबाल्ट साठ का यूज किया जाता है कैंसर के उपचार में, कैंसर के निदान में। जबकि पृथ्वी के आयु निर्धारण में साथियों यूरेनियम समस्थानिक काम में लेते हैं, यूरे, यूरेनियम समस्थानिक का यूज किया जाता है। जबकि जीवाश्म की आयु निर्धारण में साथियों याद रखना है कार्बन चौदह समस्थानिक यूज में लिया जाता है। कार्बन चौदह समस्थानिक का यूज किस विधि के द्वारा करते हैं? तो कार्बन डेंटिंग विधि से किया जाता है। कार्बन डेंटिंग विधि के द्वारा मेरे विद्वान साथियों जीवाश्म की आयु का निर्धारण किया जाता है। आप लोगों को एक चीज ये भी याद रखना है साथियों कि जीवाश्म की स्टडी विज्ञान की कौन सी शाखा में करेंगे, विज्ञान की कौन सी शाखा में जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है? साथियों जीवाश्म की स्टडी विज्ञान की कौन सी शाखा में करेंगे? आप लोगों को मैं साथियों बता देना चाहता हूं, जीवाश्म की स्टडी याद रखना है साथियों पेलियोन्टोलॉजी, पेलियोन्टोलॉजी में जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है। पेलियोन्टोलॉजी या जीवाश्म विज्ञान एक ही बात है साथियों, जीवाश्म विज्ञान कहो या पेलियोन्टोलॉजी कहो बात वही है। इस पेलियोन्टोलॉजी जीवाश्म विज्ञान कार्बन चौदह समस्थानिक का यूज जीवाश्म की आयु निर्धारण में कार्बन डेंटिंग विधि काम में लेते हैं। कोबाल्ट साठ का यूज कैंसर के निदान में, पृथ्वी की आयु निर्धारण यूरेनियम से करेंगे साथियों। और इस पेलियोन्टोलॉजी का जनक भारत में कौन है? तो डॉक्टर बीरबल साहनी है। डॉक्टर बीरबल साहनी को मेरे विद्वान साथियों भारतीय जीवाश्म विज्ञान का जनक कहा जाता है। चलो आगे बढ़ते हैं मेरे विद्वान साथियों। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर या भारत की प्रथम परमाणु भट्टी किस नाम से जानी जाती है? क्या ट्रांबे के नाम से, क्या अप्सरा के नाम से या अग्नि नाग के नाम से? अग्नि नाग दोनों में से किसी एक के नाम से जानी जाती है देश की प्रथम परमाणु भट्टी या नाभिकीय रिएक्टर। क्वेश्चन का जवाब आपका हर हाल में किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए मेरे विद्वान साथियों। झटके से मुझे जवाब दीजिए, कौन सा एक भारत का प्रथम परमाणु भट्टी का नाम था, नाभिकीय रिएक्टर का नाम था?
साथियों क्वेश्चन का करेक्ट जवाब होगा अप्सरा। अप्सरा देश की प्रथम परमाणु भट्टी थी और इस परमाणु भट्टी का आविष्कार कौन से वैज्ञानिक ने किया था, आप लोगों को साथियों बताना है। डॉक्टर राजा रमंत्रा ने किया था। डॉक्टर राजा रमंत्रा ने इसका आविष्कार किया था। डॉक्टर राजा रमंत्रा ने ट्राम्बे मुंबई में इसका आविष्कार किया गया था। याद रखना इसका आविष्कार कब किया गया था, अप्सरा का आविष्कार आपको तारीख भी याद रखना है साथियों, चार अगस्त, चार अगस्त उन्नीस सौ छप्पन की बात है। देश की प्रथम परमाणु भट्टी अप्सरा का आविष्कार किया गया था। अगले पॉइंट की ओर हम लोग साथियों बढ़ते हैं। मैं आपको यह भी बता देता हूं साथियों, मैं यह भी आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि विश्व की, विश्व की फर्स्ट परमाणु भट्टी का आविष्कार, विश्व की प्रथम परमाणु भट्टी का आविष्कार किसने किया था? विश्व की प्रथम परमाणु भट्टी का आविष्कार किसने किया था? आप लोगों को साथियों बताना है। याद रखना है उस वैज्ञानिक का नाम था एनरिको फर्मी। एनरिको फर्मी ने विश्व की प्रथम परमाणु भट्टी का आविष्कार किया था। एनरिको फर्मी शिकागो विश्वविद्यालय, शिकागो विश्वविद्यालय अमेरिका का वैज्ञानिक था। शिकागो विश्वविद्यालय अमेरिका, शिकागो विश्वविद्यालय अमेरिका का प्रोफेसर था एनरिको फर्मी और इसने विश्व की प्रथम परमाणु भट्टी का आविष्कार किया था। जबकि देश की प्रथम परमाणु भट्टी अप्सरा 4 अगस्त 1956 डॉक्टर राजा रमंत्रा मुंबई ट्राम्बे में इसका आविष्कार किया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं मेरे साथियों। निम्नलिखित में से सम न्यूट्रॉनिक समूह कौन सा है? समान न्यूट्रॉन वाला समूह कौन सा है? आप लोगों को हमेशा याद रखना है साथियों। मैं आप लोगों को एक चीज सिखा रहा हूं कि एक होता है परमाणु द्रव्यमान और परमाणु द्रव्यमान बराबर क्या होता है? एक है परमाणु संख्या, परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक होता है। साथियों दोनों में आप समझने की कोशिश करना। परमाणु द्रव्यमान को हमेशा याद रखना है साथियों, ऐसे लिखा जाता है, जबकि परमाणु संख्या को हमेशा याद रखना है साथियों, जेड से लिखा जाता है। परमाणु द्रव्यमान बराबर क्या है? तो परमाणु द्रव्यमान बराबर साथियों न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन है, जबकि परमाणु संख्या बराबर क्या होता है? तो केवल प्रोटॉन है। प्रोटॉन पर धनावेश है, न्यूट्रॉन उदासीन है। अब परमाणु द्रव्यमान जो कोई भी दे रखा है उसमें से हम लोग प्रोटॉन की संख्या घटा देंगे, यानी N बराबर ए माइनस पी कर देंगे, ये फॉर्मूला हम काम में ले लेंगे, ये फॉर्मूला हम लोग काम में ले लेंगे तो साथियों हमें न्यूट्रॉन की संख्या का पता चल जाएगा। तो नीचे लिखी हुई संख्या हमेशा परमाणु क्रमांक होता है साथियों, परमाणु संख्या है, ऊपर लिखी हुई संख्या हमेशा याद रखना है साथियों परमाणु द्रव्यमान है, परमाणु द्रव्यमान है। यहां कार्बन सी सिक्स बारह है, नाइट्रोजन सेवन चौदह है, आठ ओ सोलह है, ये ऑक्सीजन है। अब देखो आप सोलह में से आठ घटाओगे आठ बच गया, चौदह में से सात घटाओगे सात बच गया, इसका मतलब इसमें न्यूट्रॉन की संख्या सेम नहीं है। अरे न्यूट्रॉन की संख्या निकालने का तरीका देखो यहां सीखना आप, बारह माइनस छह बराबर कितना बच गया, छह। हाँ चौदह माइनस सात घटा दिया, ऊपर वाली संख्या से नीचे वाला आप घटा दो, जब सेम मिल जाए तो आप बता देना कि वो न्यूट्रॉन है। तो यहां पर सात बच गया, इसका मतलब न्यूट्रॉन सेम नहीं है। यहां पर सोलह में से आठ घटाएंगे तो आठ बच गया, मतलब छह सात आठ, इस ऑप्शन में न्यूट्रॉन की संख्या सेम नहीं है। सेम वही तरीका इसमें आप देख लो, इसमें भी ये नहीं हो रहा है, लागू नहीं हो रहा है। यहां पर दस बच रहा है, यहां पर सात बच रहा है, यहां पर छह बच रहा है। यहां करेंगे अपन तो छह आठ और आठ, और यहां पर क्या हो रहा है देखो, चौदह में से छह घटाएंगे, चौदह में से छह घटाएंगे, बच जाएगा साथियों यहां पर आठ, ठीक। या पंद्रह में से सात घटाएंगे, बच गया कितना साथियों आठ। या सोलह में से आठ घटाएंगे, बच गया कितना आठ। क्वेश्चन का राइट आंसर डी ऑप्शन होगा, राइट आंसर डी ऑप्शन होगा। चौथे समूह में न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर है, जिसमें न्यूट्रॉन की संख्या बराबर होती है साथियों उसको सम न्यूट्रॉनिक समूह बोलते हैं। और परमाणु द्रव्यमान को ऐसे व्यक्त करते हैं, N प्लस पी, नाभिक को जोड़ेंगे, नाभिक का योग करेंगे, नाभिक में उपस्थित कणों को जोड़ेंगे तो हमें परमाणु द्रव्यमान मिल जाएगा। जबकि किसी भी तत्व किसी भी तत्व के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन कणों की संख्या को आप लोग काउंट करोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि उस तत्व का परमाणु क्रमांक कितना है। क्लियर है मेरे साथियों? क्लियर है पूरी तरीके से? हाँ, चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं चाय की चुस्की के साथ। क्या क्वेश्चन है, किस प्रकार का क्वेश्चन है? डायनामाइट बनाने के लिए किस द्रव्य का प्रयोग किया जाता है? अच्छा क्वेश्चन है साथियों, शानदार शानदार क्वेश्चन है। कौन से यौगिक का उपयोग, किस द्रव्य का उपयोग डायनामाइट बनाने में किया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, नाइट्रोग्लिसरीन है, फोलिक एसिड है, लैक्टिक एसिड है या मेलिक एसिड है। मेलाइक नहीं है साथियों, मेलिक एसिड है। आप मुझे जल्दी से बताइए कौन सी एक द्रव्य का यूज डायनामाइट के निर्माण में किया जाता है?
एक चीज तो आपको साथियों याद रखना है, ये डायनामाइट जो है ये साथियों एक विस्फोटक पदार्थ है। अरे ये क्या है? तो साथियों ये एक विस्फोटक पदार्थ है। इस डायनामाइट का आविष्कार करने वाला वैज्ञानिक कौन था? कौन से एक वैज्ञानिक ने डायनामाइट का आविष्कार किया था? साथियों आप लोगों को बताना है, इसका आविष्कार किया था अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल नामक वैज्ञानिक ने, जिसकी याद में हर वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। उस अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। डायनामाइट बनाने के लिए नाइट्रोग्लिसरीन का यूज किया जाता है साथियों, नाइट्रोग्लिसरीन का यूज किया जाता है। Folic acid vitamin B nine का रासायनिक नाम है मेरे विद्वान साथियों। लैक्टिक एसिड दूध से दही बनता है तो उस दही में पाया जाता है, और मेलिक एसिड मेरे विद्वान साथियों सेव में पाई जाती है, सेव में पाई जाने वाली एसिड है। क्वेश्चन क्लियर है, जवाब क्लियर है। नाइट्रोग्लिसरीन का यूज करते हैं किसके निर्माण में? डायनामाइट के निर्माण। डायनामाइट एक विस्फोटक पदार्थ है, आरडीएक्स है साथियों, आरडीएक्स है, और इसका आविष्कार अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल ने किया था। और याद रखना है फोलिक एसिड, फोलिक एसिड का विटामिन, फोलिक एसिड कौन सी विटामिन का नाम है? तो विटामिन बी नाइन का नाम है। अगला क्वेश्चन, ट्राइनाइट्रोटोलुइन, ट्राइनाइट्रोटोलुइन TNT, TNT, TNB, TNG, trinitroglycerine, trinitroglycerine, trinitrotoluene, trinitrobenzene. यहां नाइट्रोग्लिसरीन है। साथियों एक चीज मैं आपको बहुत शानदार जानदार पॉइंट है, मैं आपको एक चीज और सिखा रहा हूं, आप सीखने की कोशिश करना, जीवन में कभी भूलना मत। टीएनटी ट्राई नाइट्रो, यदि मैं इसके आगे ट्राई लिख देता हूं, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन लिख दिया, तो आपको निसंकोच होकर बोलना है कि ये यौगिक नोबेल का तेल है। नोबेल का तेल किसको कहा जाता है? साथियों एक से बढ़ के एक चीज आप लोगों को सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, आप थोड़ा सा ध्यान देना, कंटेक्ट को ग्रहण करने की कोशिश करना। नोबेल का तेल किस यौगिक को कहेंगे? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन ग्लिसरीन को कहेंगे नोबेल का तेल। नोबेल ने इसी यौगिक का यूज करते हुए डायनामाइट बनाया था। क्वेश्चन कह रहा है ट्राई नाइट्रोटोलुइन, ट्राई नाइट्रोटोलुइन टीएनटी का विस्फोटक है, एक विस्फोटक है, इसका निर्माण निम्नलिखित में से किसके मिश्रण द्वारा किया जाता है? क्या अमोनियम क्लोराइड NH4Cl से करते हैं? क्या अमोनियम नाइट्राइट से करते हैं?
अमोनियम सल्फेट से करते हैं या अमोनियम नाइट्रेट से करते हैं? NH4 NO3, याद रखना है साथियों, डी ऑप्शन इसका राइट है, अमोनियम नाइट्रेट NH4 NO3 से। याद रखना है साथियों, ट्राईनाइट्रोटोलुइन टीएनटी का निर्माण किया जाता है। अगला क्वेश्चन, अरे मेरे विद्वान साथियों, चाय की चुस्की के साथ कैथोड किरण प्रयोग परमाणु कण की खोज करता है। अच्छा क्वेश्चन है, कैथोड किरण प्रयोग के द्वारा परमाणु के किस एक मौलिक कण की खोज होती है? क्या इस प्रयोग द्वारा पॉजिट्रॉन की खोज होती है, इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी, प्रोटॉन की खोज की गई थी या न्यूट्रॉन की खोज की गई थी? प्रयोग आपके सामने है, कण आपके सामने है, आपको बताना है कौन से एक मौलिक कण की खोज कैथोड किरण प्रयोग से की गई थी। हाँ साथियों, जल्दी से जवाब दीजिए। देखिए साथियों, याद रखना है, भूलना नहीं है। कैथोड किरण प्रयोग के द्वारा, कैथोड किरण प्रयोग के द्वारा याद रखना है, जे जे थॉमसन ने, जे जे थॉमसन नामक वैज्ञानिक ने, जे जे थॉमसन नामक वैज्ञानिक ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी। इस प्रोटॉन के लिए साथियों याद रखना है, एनोड किरण प्रयोग काम में लिया था या एनोड केनाल प्रयोग काम में लिया था। एनोड केनाल प्रयोग के द्वारा मेरे विद्वान साथियों प्रोटॉन की खोज की गई थी। प्रोटॉन जो कि धनावेशित है, इलेक्ट्रॉन जो कि ऋणावेशित है। एक चीज मैं आपको यहां पर आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना है? नौ पॉइंट एक एक गुणा दस की पावर माइनस इकतीस किलोग्राम है। सबसे कम है, सबसे हल्का है, हल्का है सबसे, सबसे हल्का कौन है? इलेक्ट्रॉन है। कितना द्रव्यमान है? नौ पॉइंट एक एक गुणा दस की पावर माइनस इकतीस किलोग्राम है। इसको मैं ग्राम में चेंज करूं तो नौ पॉइंट एक एक गुणा दस की पावर माइनस अट्ठाईस ग्राम होता है, जबकि इस प्रोटॉन का द्रव्यमान वन पॉइंट सिक्स सेवन है गुणा दस की पावर माइनस सत्ताईस किलोग्राम है और ग्राम में one point six seven into ten की पावर माइनस चौबीस ग्राम है। क्योंकि आपको पता है किलोग्राम को ग्राम में चेंज करेंगे, दस की पावर तीन से गुणा करेंगे और जिनके आधार समान है अक्सर उनकी घातें जुड़ जाती है। सत्ताईस में से तीन घटा देंगे हमें चौबीस मिलेगा, इकतीस में से तीन घटा देंगे हमें अट्ठाईस मिलेगा।
अगला क्वेश्चन सुनना साथियों, प्रोटियम के परमाणु में न्यूट्रॉन कणों की संख्या होती है। प्रोटियम, अब आपको सोचना चाहिए क्या है प्रोटियम, कितने न्यूट्रॉन होंगे इसमें, जवाब दीजिए मेरे विद्वान साथियों। प्रोटियम में, प्रोटियम जो है उसमें न्यूट्रॉन कणों की संख्या क्या होगी? हाँ साथियों ध्यान देना, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक है, एक है प्रोटियम, दूसरा है ड्यूटेरियम और तीसरा है ट्रिटियम। प्रतीक के बारे में सुनना, हाइड्रोजन के प्रतीक आपको पता है एच एच होता है। प्रोटियम को पी से लिखते हैं, ड्यूटेरियम को डी से लिखते हैं, ट्राइटियम को टी से लिखते हैं। परमाणु क्रमांक इनके सबके समान होगा, एक एक होगा। इसका परमाणु द्रव्यमान भी एक है, इसका दो है, इसका तीन है। याद रखना है इसमें न्यूट्रॉन कणों की संख्या जीरो है, इसमें एक है, इसमें दो है। समझ रहे हो मेरी बात को? ये किसके है, किसके कणों की संख्या है? तो ये साथियों न्यूट्रॉन कणों की संख्या है। ये मैंने आप लोगों के सामने न्यूट्रॉन कणों की संख्या को लिखा है। प्रोटियम में न्यूट्रॉन कण नहीं होते, जीरो है। ड्यूटेरियम में एक है, ट्रिटियम में तीन है। ट्रिटियम का सॉरी ट्रिटियम में दो है और ड्यूटेरियम में एक है और प्रोटियम में जीरो है। जीरो ऑप्शन दिया हुआ है, बिल्कुल सही बात है। तो ये दो किसमें है? तो दो न्यूट्रॉन याद रखना है साथियों ट्रिटियम में हो गए, और एक किसमें है? तो एक साथियों याद रखना है ड्यूटेरियम में हो गया। क्लियर है क्वेश्चन? क्वेश्चन क्लियर है साथियों? अगला पॉइंट सुनना, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नाभिक का आकार कितना होता है? परमाणु के नाभिक का आकार होता कितना है? क्या 10 की पावर माइनस दस मीटर है, 9 मीटर है, 5 मीटर है या 10 की पावर माइनस पंद्रह मीटर है? जल्दी से मुझे जवाब दीजिए साथियों, परमाणु के नाभिक का आकार कुल कितना होता है? परमाणु के नाभिक के आकार के बारे में मुझे बताना है साथियों। सही जवाब आ रहा है लगभग स्टूडेंट्स का 10 की पावर माइनस पंद्रह मीटर है। 10 की पावर माइनस पंद्रह मीटर को हम एक यूनिट के रूप में लिखना चाहे तो 10 की पावर माइनस पंद्रह मीटर बराबर होता है एक फर्मी।
एक फर्मी है, जबकि 10 की पावर माइनस दस मीटर बराबर होता है एक एंगस्ट्रॉन। एक एंगस्ट्रॉन 10 की पावर माइनस दस मीटर बराबर होता है एक एंगस्ट्रॉन। और यह किसका आकार है, यह साथियों आपको बताना है, परमाणु का आकार है। परमाणु का आकार 10 की पावर माइनस दस मीटर है साथियों, जबकि नाभिक का आकार 10 की पावर माइनस पंद्रह मीटर है। क्वेश्चन क्लियर है साथियों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्रेफाइट की अपेक्षा, अब हीरा ग्रेफाइट कार्बन से रिलेटेड क्वेश्चन आ गए साथियों, कार्बन से संबंधित क्वेश्चन में पहुंच चुके हैं हम लोग, ध्यान से सुनना है साथियों। हाँ, ग्रेफाइट की अपेक्षा हीरा अधिक कठोर होता है क्योंकि इसका कारण, कारण नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं, वो सही कारण जिसकी वजह से हीरा ग्रेफाइट से कठोर है। क्या परमाणु परतों में अंतर है? क्या हीरे और ग्रेफाइट की परतों में कोई अंतर है? या हीरा चतुष्फलकीय संरचना में है, या इनकी क्रिस्टलीय संरचनाओं का अंतर है, या इनमें से कोई अंतर नहीं है जिसकी वजह से हीरा कठोर होता है? याद रखना है साथियों, याद रखना है, भूलना नहीं है। हीरा चतुष्फलकीय संरचना की वजह से अत्यधिक कठोर होता है। आप लोगों को याद रखना है, हीरे की प्राकृतिक चट्टान का नाम क्या है जिससे ये मिलता है? ये किम्बरलाइट चट्टान से मिलता है। याद रखना, हीरा दुनिया का सबसे कठोर पदार्थ है। हीरा दुनिया का सबसे कठोर पदार्थ है। हीरे में उपस्थित कार्बन पर संकरण मेरे विद्वान साथियों एस पी थ्री है। हीरा विद्युत ऊष्मा का कुचालक होता है। हीरा विद्युत और ऊष्मा का याद रखना है साथियों कुचालक होता है। आप लोगों को एक चीज ये भी याद रखना है, हीरे की भार मापने की इकाई क्या है? हीरे की भार मापने की इकाई, हीरे का भार हमेशा कैरेट इकाई में मापा जाता है। कैरेट इकाई में हीरे का भार मापा जाता है। साथियों एक कैरेट का <clears throat> मान आपको यदि पूछ लेता है एक सौ अट्ठानवे, एक सौ अट्ठानवे मिलीग्राम बताना है। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन और इससे संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु मैं आप लोगों को करवा चुका हूं। मेरी बात को पुनः ध्यान से सुनना। क्या कारण है कि हीरा ग्रेफाइट से अधिक कठोर होता है? क्योंकि हीरे की चतुष्फलकीय संरचना होती है। हीरे की प्राकृतिक चट्टान का नाम किम्बरलाइट है, यह अत्यधिक कठोर होता है, संकरण एस पी थ्री है, यह कुचालक होता है। याद रखना है, हीरे के भार मापने की इकाई का नाम क्या है? तो कैरेट है। एक कैरेट बराबर मान बताना आपको साथियों एक सौ अट्ठानवे एम जी मिलीग्राम।
अगला क्वेश्चन, कार्बन का कौन सा अपरूप दृढ़ त्रिविमीय संरचना में पाया जाता है? दृढ़ यानी कठोर त्रिविमीय संरचना में पाया जाता है। देखो क्वेश्चन ये वाला और ये वाला कोई ज्यादा फर्क नहीं है, आपको सोच के जवाब देना है। क्या ग्रेफाइट है, फुलरीन है, हीरा है या काजल है? कौन सा एक कार्बन का अपरूप दृढ़ त्रिविमीय संरचना के रूप में पाया जाता है? हाँ, जल्दी से आप लोगों को आंसर देना है साथियों। कौन सा एक दृढ़ त्रिविमीय कठोर संरचना के रूप में पाया जाता है? एक चीज आपको हमेशा के लिए याद रखना है, ग्रेफाइट की जो संरचना होती है वो याद रखना है साथियों षटकोणीय होती है, षटकोणीय संरचना है। फुलरीन की संरचना पंकी बॉल या फुटबॉल की भांति होती है साथियों, पंकी बॉल या फुटबॉल की भांति होती है। हीरे की संरचना साथियों चतुष्फलकीय है और काजल की कोई निश्चित संरचना नहीं है। इस क्वेश्चन का राइट जवाब होगा हीरा। हीरा दृढ़ दृढ़ त्रिविमीय संरचना के रूप में पाया जाता है। क्वेश्चन क्लियर है साथियों। अगला क्वेश्चन क्या है? कार्बन के किस अपरूप में परमाणु फुटबॉल के आकार में व्यवस्थित रहते हैं? अच्छा क्वेश्चन है। कार्बन के किस एक क्रिस्टलीय अपरूप में परमाणु फुटबॉल के आकार में व्यवस्थित रहते हैं? क्या ग्रेफाइट सी साठ है, ग्रेफीन सी साठ है, या हीरा है, या फुलरीन सी साठ है? फुटबॉल के आकार में व्यवस्थित बताए गए हैं। कौन से है जो फुटबॉल के रूप में व्यवस्थित है? क्या ग्रेफाइट, ग्रेफीन, हीरा या फुलरीन? सही जवाब जल्दी से आप मुझे बताइए साथियों, कौन एक फुटबॉल की भांति रहेगा? ग्रेफीन के बारे में साथियों याद रखना है, ये एक मोटी परत के रूप में पाया जाता है, मोटी परत के रूप में पाया जाता है, परत के रूप में पाया जाता है। इस क्वेश्चन का हकीकत वास्तविक जवाब फुलरीन सी साठ है, फुलरीन सी सिक्सटी है। एक अणु में साठ कार्बन होते हैं, जिसके अणु में, जिसके एक अणु में साठ कार्बन है वो फुलरीन फुटबॉल की भांति होगा साथियों, फुटबॉल की भांति होगा। अगला क्वेश्चन, ग्रेफाइट को इलेक्ट्रिक आर्क द्वारा अक्रिय गैस की उपस्थिति में गर्म करने पर प्राप्त होता है। शानदार, जानदार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
आप मुझे बताइए कि ग्रेफाइट को इलेक्ट्रिक आर्क दिया है, विद्युत आर्क दिया है, और किसकी उपस्थिति में दिया है साथियों? अक्रिय गैसों की उपस्थिति में दिया है। तो फिर इस ग्रेफाइट को हम लोगों ने गर्म किया है, तो गर्म करने पर यह क्या ग्रेफाइट हीरा बन जाएगा, क्या ग्रेफाइट वाटर गैस बन जाएगा, क्या ग्रेफाइट फुलरीन बन जाएगा, या ग्रेफाइट क्राउन ईथर बन जाएगा? शानदार जानदार क्वेश्चन है, कई दफा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों ये। ग्रेफाइट को इलेक्ट्रिक आर्क द्वारा अक्रिय गैसों की उपस्थिति में गर्म करने पर यह किसमें बदलता है या क्या प्राप्त होता है हमें? आप लोगों को क्वेश्चन का सही जवाब देना है साथियों। ये फुलरीन बन जाएगा। फिर ग्रेफाइट ग्रेफाइट नहीं रहेगा, ग्रेफाइट कन्वर्ट हो जाएगा फुलरीन में। फुलरीन में कन्वर्ट हो जाएगा कब? जब इसको इलेक्ट्रिक आर्क दे रहे हैं, अक्रिय वातावरण में इलेक्ट्रिक आर्क देने पर यह फुलरीन में बदल जाता है साथियों, फुलरीन में बदल जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उष्मागतिकी उष्मागतिकी रूप से सर्वाधिक स्थायी अपरूप है? कौन सा उष्मागतिकी की दृष्टि से सर्वाधिक स्थायी अपरूप है? कौन है सबसे ज्यादा स्थायी उष्मागतिकी की दृष्टि से? क्या ग्रेफाइट, डायमंड, फुलरीन या कार्बन ब्लैक? अरे उष्मागतिकी की दृष्टि से सर्वाधिक मतलब उष्मा सहन करने की क्षमता, उष्मा सहन करने की क्षमता किसमें है सबसे ज्यादा? आप लोगों को साथियों बताना है कि सर्वाधिक कठोर तो कठोरता में यदि आपको अपरूप पूछता है तो कठोरता में डायमंड हीरा का राज है, समझ गए। और उष्मागतिकी की दृष्टि से पूछ लिया कि सर्वाधिक स्थायी कौन सा है तो ग्रेफाइट है। उष्मागतिकी की दृष्टि से सबसे कम कौन है? सबसे कम उष्मागतिकी की दृष्टि से स्थायी कौन है? तो सबसे कम स्थायित्व इस फुलरीन का है। याद रखना इस क्वेश्चन का सही जवाब है ग्रेफाइट। और इसी वजह से साथियों इस उष्मागतिकी की दृष्टि से ही यही कारण है कि ग्रेफाइट का यूज, ग्रेफाइट का यूज मेरे विद्वान साथियों, ग्रेफाइट का यूज हमेशा याद रखना है साथियों, उच्च ताप पर कार्य करने वाली मशीनों में, उच्च ताप पर कार्य करने वाली मशीनों में, हाई टेम्परेचर पर कार्य करने वाली मशीनों में किसको कम करने के लिए साथियों याद रखना है, घर्षण बल को कम करने के लिए, घर्षण बल को कम करने के लिए याद रखना है ग्रेफाइट का यूज किया जाता है शुष्क स्नेहक के रूप में। शुष्क स्नेहक के रूप में मेरे विद्वान साथियों ग्रेफाइट का यूज किया जाता है हाई टेम्परेचर पर कार्य करने वाली मशीनों में घर्षण को बल, घर्षण बल को कम करने के लिए, घर्षण बल को कम करने के लिए एक चीज याद रखना है, शुष्क स्नेहक व घर्षण की स्टडी किसमें करते हैं?
शुष्क स्नेक और घर्षण बल का अध्ययन किसमें करेंगे? यह भी पूछा हुआ सवाल है, ट्राइबोलॉजी में करेंगे साथियों। विज्ञान की ट्राइबोलॉजी शाखा में, विज्ञान की ट्राइबोलॉजी शाखा में मेरे विद्वान साथियों घर्षण और शुष्क स्नेह की स्टडी की जाती है। ठीक, क्लियर है साथियों? तो क्वेश्चन था ऊष्मागतिकी की दृष्टि से सर्वाधिक स्थायी कौन है? सर्वाधिक स्थायी ग्रेफाइट है। सबसे कम कोण है तो फुलरीन है, सबसे कठोर कोण है तो डायमंड है। और ऊष्मागतिकी का मतलब ऊष्मा सहन करने। इसी वजह से ऊष्मागतिकी की दृष्टि से सर्वाधिक स्थायी होने के कारण उच्च ताप पर कार्य करने वाली मशीनों में घर्षण बल को कम करने के लिए शुष्क स्नेह के रूप में यूज करते हैं। किसका? इस ग्रेफाइट का। शुष्क स्नेह और घर्षण की स्टडी विज्ञान की कौन सी शाखा में करते हैं? अध्ययन कौन सी शाखा में करेंगे? ट्राइबोलॉजी में करेंगे। अगला क्वेश्चन सुनना मेरे विद्वान साथियों, हाँ याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस प्रकार का क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना साथियों। क्वेश्चन है, कार्बन का कौन सा अपरूप विद्युत का सुचालक है जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं? हाँ, कार्बन का ऐसा कौन सा अपरूप है जो विद्युत का सुचालक है जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं? क्या हीरा है, ग्रेफाइट है, फुलरीन है या कोक है? जल्दी जवाब दीजिए साथियों। देखो हीरे में जो संकरण है वो sp3 है। sp3 रहने के कारण इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन शेष नहीं है, मुक्त इलेक्ट्रॉन बिल्कुल भी नहीं है। मुक्त इलेक्ट्रॉन हीरे में जीरो है। क्यों है जीरो? क्योंकि जीरो रहने के पीछे कारण यह है, कारण यह है कि याद रखना इसमें जो संकरण है वो sp3 है। sp3 का मतलब समझने की कोशिश करना, वन प्लस थ्री बराबर फोर। और हम जानते हैं कि कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, तो कार्बन की संयोजकता, कार्बन की संयोजकता साथियों याद रखना है, कार्बन की जो संयोजकता है वो हमेशा याद रखना है, चार होती है, चारों कंप्लीट है। ग्रेफाइट में जो संकरण है वो है sp2, इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन कितने हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन कितने हैं? तो ग्रेफाइट में मुक्त इलेक्ट्रॉन साथियों याद रखना है एक है, क्योंकि कंप्लीट कितने हो गए तो वन प्लस टू बराबर थ्री, यानी तीन कंप्लीट हो गए। क्वेश्चन का सही जवाब ग्रेफाइट होगा। ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, मुक्त इलेक्ट्रॉन इसमें पाए जाते हैं। क्लियर है साथियों? बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। आप लोगों के सामने पेश कर दिया है किस प्रकार का क्या सिस्टम है। हाँ, एक के बाद स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल थोड़ा सा बैठने की कोशिश करना है, समझने की कोशिश करना है साथियों। हाँ।
प्रत्येक क्वेश्चन पर आपकी पैनी नजर होनी चाहिए मेरे विद्वान साथियों। ऐसा नहीं कि तुम लोग कहीं नींद ले लो, सो जाओ, छोड़ के चले जाओ। सुन रहे हो? जब तक आप कंटिन्यू एक एक क्वेश्चन पर आपकी नजर होगी तभी आप लोग आगे बढ़ पाओगे साथियों, क्वेश्चन की भाषाओं को समझ पाओगे, पेपर हल करने का तरीका सीख पाओगे। ये क्वेश्चन क्लियर है साथियों। यहाँ पर विद्युत का चालक ग्रेफाइट है, कारण मैंने आप लोगों को बता दिया साथियों। हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? क्या रसोई गैस का बनना एक भौतिक परिवर्तन है? दूध का फटना एक भौतिक परिवर्तन है? जल में चीनी का घुलना है या भोजन का पचना है? कौन सा एक प्रकार का परिवर्तन भौतिक परिवर्तन है साथियों? जल्दी जवाब दीजिए मुझे, जल्दी से आप मुझे आंसर दीजिए। ये क्वेश्चन किसी भी प्रकार के स्टूडेंट्स का गलत नहीं होना चाहिए मेरे विद्वान साथियों। आप मुझे बताइए निम्नलिखित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? जल्दी दीजिए साथियों जवाब। तो साथियों जल, रसोई गैस का बनना ये एक रासायनिक परिवर्तन होता है, ये नहीं होगा। दूध का फटना, फटा हुआ दूध कभी भी ठीक नहीं हो पाता है, ये भी एक रासायनिक परिवर्तन है। भोजन का पचना, भोजन यदि पच गया तो मूल कंडीशन में नहीं आएगा। बचा ऑप्शन क्या कि जब यदि हम लोग जल में चीनी को घुला देते हैं, घोल देते हैं, तो वो वापस भी हम प्राप्त कर सकते हैं। उसको दूध को, सॉरी पानी को जब गर्म करेंगे, पानी वाष्प बन करके, भाप बन करके उड़ जाएगा, क्रिस्टल के रूप में हमें चीनी मिल जाएगी। साथियों ये एक प्रकार का भौतिक परिवर्तन है, भौतिक परिवर्तन है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सुनना। हाँ, मोमबत्ती के जलने के दौरान किस प्रकार का परिवर्तन होता है? मोमबत्ती के जलने के दौरान कैसा परिवर्तन होता है, किस प्रकार का परिवर्तन है? क्या मोमबत्ती का जलना एक भौतिक परिवर्तन है, एक रासायनिक परिवर्तन है, या भौतिक व रासायनिक दोनों परिवर्तन है, या इन दोनों में से कोई सा भी परिवर्तन नहीं है? मोमबत्ती के जलने में निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन है? आप लोगों को साथियों याद रखना है, भौतिक व रासायनिक दोनों होते हैं। मोमबत्ती के जलने में भौतिक व रासायनिक दोनों परिवर्तन होते हैं। साथियों एक बात यह भी याद रखना है, भोजन का पाचन, भोजन का पाचन है, इसके अलावा रक्त का थक्का बनना, रक्त का थक्का बनना और भोजन का पाचन, इन दोनों में भी भौतिक व रासायनिक दोनों परिवर्तन होते हैं, याद रखना है साथियों।
अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंग के लिए सही कथन है। जंग, लोहे के जंग के लिए निम्नलिखित में से सही कथन कौन सा है? क्या जंग लगने पर फेरिक ऑक्साइड बनेगा या जंग में अधातु, जंग यह अधातु में लगता है, जंग जो है ये अधातु में या अधातुओं में लगता है, या यह जलीय अपघटन का उदाहरण है, या इनमें से कोई नहीं है? जंग के लिए उचित कथन बताइए। लोहे के जंग के लिए मान के चलिए कथन पूछा है, जंग के लिए उचित कथन का आप लोगों को चयन करना है, जवाब देना है साथियों। लोहे के जंग का कथन क्या होगा? आप लोगों को साथियों बताना है। लोहे के जंग का सही कथन है फेरिक ऑक्साइड। फेरिक ऑक्साइड है जंग के लिए उचित कथन। अधातुओं में क्यों, धातुओं में लगता है जंग तो साथियों, और जलीय अपघटन कोई जरूरी नहीं है कि जलीय अपघटन होगा तो ही जंग लगेगा साथियों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों लीजिए, अगला क्वेश्चन यह आपकी स्क्रीन पर। हाँ, क्वेश्चन है, कौन सी जंग रोकथाम की एक विधि है? जंग रोकथाम की एक विधि का नाम पूछा गया है। क्या क्रिस्टलीकरण के द्वारा जंग को रोका जा सकता है? एक रो-, जंग रोकथाम की विधि है, अवसादन जंग रोकथाम की विधि है, या गैल्वेनीकरण एक जंग रोकने की विधि है, या इनमें से कुछ नहीं है? आप मुझे बताइए, जंग रोकने की विधि का नाम बताइए, क्या कौन सी विधि के द्वारा जंग को रोका जा सकता है? दीजिए साथियों, जल्दी से जवाब दीजिए मुझे, जंग रोकने की विधि कौन सी है? हाँ बिल्कुल साथियों, बहुत से लोग इसके सही जवाब दे रहे हैं। वास्तव में जिन्होंने मेहनत की है उनको जरूर पॉजिटिव परिणाम मिलेगा, और जिन्होंने मेहनत कम की है साथियों आपको भी पॉजिटिव मिल सकता है। सिर्फ और सिर्फ आप लोग मेहनत थोड़ा सा बढ़ा दो, तो परिश्रम करने के वेग को आप यदि बढ़ा देते हो तो आपको भी पॉजिटिव मिल सकता है मेरे साथियों, परिणाम आपको बिल्कुल पॉजिटिव मिल सकता है। जंग रोकने की विधि का नाम गैल्वेनीकरण है, इसको साथियों याद रखना है। यशद लेपन के नाम से भी जानते हैं, यशद लेपन कहेंगे इसको। और इस यशद लेपन में क्या होता है कि लोहे के साथ, लोहे के साथ निकल व क्रोमियम की परत चढ़ाते हैं। निकल, क्रोमियम या जस्ते की परत चढ़ाते हैं। जस्ते की, जिंक की या क्रोमियम की परत चढ़ाई जाती है साथियों। हाँ, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सुनिए साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करके नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही कथन का चयन कीजिए। क्वेश्चन बड़ा शानदार है, मैं आपको थोड़ा सा इसको जूम करके बता देता हूं साथियों क्या क्वेश्चन है। आप लोगों के सामने ये क्वेश्चन पेश कर दिया है तो मैं आपको थोड़ा सा जूम करके बता रहा हूं, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ लेना कि निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है, कौन सा कथन गलत है। कथन से संबंधित क्वेश्चन है। प्रथम कथन है कि ग्रेफाइट ऊष्मा और विद्युत का अच्छा चालक है। क्या ग्रेफाइट विद्युत और ऊष्मा दोनों का अच्छा चालक है? हाँ। दूसरा क्या कह रहा है कि ग्रेफाइट ऊष्मा का अच्छा चालक है परंतु विद्युत का कुचालक है। क्या ऐसा संभव है? डायमंड ऊष्मा का अच्छा चालक है परंतु विद्युत का कुचालक होता है, या डायमंड विद्युत व ऊष्मा, विद्युत डायमंड ऊष्मा व विद्युत दोनों का ही कुचालक है। आप मुझे बताइए इनमें से कौन से कथन सत्य हैं, कौन से कथन सत्य हैं? आपको इनमें से सही कथन का चयन करना है। तो साथियों याद रखना है कि ग्रेफाइट विद्युत और ऊष्मा दोनों का सुचालक है। ग्रेफाइट विद्युत और ऊष्मा दोनों का ही सुचालक है, लेकिन डायमंड जो है, डायमंड यानी हीरा जो है वो ऊष्मा का अच्छा चालक है परंतु विद्युत का कुचालक है। डायमंड ऊष्मा विद्युत दोनों का ही कुचालक है। तो क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर एक व तीन, एक व तीन, ये क्वेश्चन एक व तीन किसमें दे रखा है? बी ऑप्शन दे रखा है। बी ऑप्शन इसका राइट होगा साथियों। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, पेंसिल का लेड किससे बनता है? यानी क्वेश्चन दिया है पेंसिल किससे बनती है? क्या ग्रेफाइट से, काजल से, एचजीओ से, पीबीओ से? याद रखना है साथियों, पेंसिल का जो खोल है, पेंसिल का जो खोल है, शीशा पेंसिल का जो खोल है वो कौन से पेड़ से तैयार करते हैं? जूनिफेरस से करते हैं साथियों। जूनिपेरस, जूनिपेरस पादप से याद रखना है साथियों, सीसा पेंसिल का खोल तैयार किया जाता है फेरस पादप से। लेकिन याद रखना है ये पेंसिल का जो लेड है ये याद रखना है ग्रेफाइट से बना हुआ रहता है। और इस सीसा पेंसिल में लेड की मात्रा कितनी है? लेड यानी साथियों सीसा है, सीसे का प्रतीक पीबी है। इस लेड सीसा पीबी की मात्रा सीसा पेंसिल में कितनी होती है मेरे विद्वान साथियों आप लोगों को बताना है। सीसा पेंसिल में लेड या शीशे की मात्रा जीरो परसेंट है, जीरो प्रतिशत होती है सीसा पेंसिल में शीशे की मात्रा, लेड की मात्रा। जूनिपेरस पौधे से इसको तैयार करते हैं। आपको याद रखना है साथियों, हमेशा के लिए याद रखना है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कार्बन के अपरूपों का चयन कीजिए कि कौन-कौन से कार्बन के अपरूप है। क्या ग्रेफीन कार्बन का अपरूप है, फुलरीन है, कार्बोरंडम है, डायमंड है, कार्बाइड है। आपको याद रखना है साथियों, केवल और केवल कार्बन के अपरूप के बारे में बताना है कि कौन-कौन से कार्बन के अपरूप है। कार्बन के अपरूप के बारे में बताना है कि कौन-कौन से कार्बन के अपरूप है। सही कथन का आप लोगों को चयन करना है और बताना है कि कार्बन के निम्नलिखित में से ये अपरूप है और बाकी अपरूप नहीं है। क्या ग्रेफीन कार्बन का अपरूप होता है, फुलरीन होता है, कार्बोरंडम है, डायमंड है, कार्बाइन है? हाँ साथियों, ग्रेफीन होता है, फुलरीन भी होता है, डायमंड भी होता है। तो एक दो और चार है, तो एक दो और चार है, तो एक दो और चार किस किस में है? तीन आ गया, तीन ये कार्बोरंडम नहीं है साथियों, कार्बोरंडम कार्बन का अपरूप नहीं है। कार्बाइन, और ये कार्बाइन भी कार्बन का अपरूप नहीं होता है साथियों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा एक दो व चार, सी ऑप्शन होगा। ये सी ऑप्शन इस कार्बन का करेक्ट आंसर होगा साथियों, एक दो व चार ये कार्बन के याद रखना है अपरूप है, कार्बन के अपरूप है। तीनों के तीनों किस प्रकार के हैं? तो क्रिस्टलीय अपरूप है, क्रिस्टलीय अपरूप है मेरे विद्वान साथियों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों? हाँ क्वेश्चन है कार्बन टेट्राक्लोराइड CCl4, CCl4 का और क्या नाम है? CCl4 को और किस नाम से जाना जाता है? क्या मार्श गैस के नाम से, मस्टर्ड गैस के नाम से, पायरिन गैस के नाम से या पायरसोल के नाम से जानते हैं? साथियों मार्श गैस, मार्श गैस का मतलब है CH4 है, मीथेन गैस है। CH4 methane gas को याद रखना है साथियों, मार्श गैस के नाम से जानते हैं। लेकिन CCl4 जो कार्बन टेट्राक्लोराइड है, इसको पायरिन के नाम से जाना जाता है। इसका यूज साथियों याद रखना है, बिजली में लगी आग को बुझाने में करते हैं। बिजली में लगी, बिजली में लगी आग को बुझाने में किया जाता है। बिजली में लगी आग को बुझाने में किसका यूज करते हैं साथियों? आप लोगों को बताना है। CCl4 carbon tetrachloride pyrene का इस्तेमाल करते हैं किस जगह पर है? बिजली में लगी आग को बुझाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस प्रकार का क्वेश्चन है? हाँ, क्वेश्चन है सुरक्षा की दृष्टि से, सुरक्षा की दृष्टि से खाना पकाने वाली एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरकर गैस को गंध युक्त बनाया जाता है ताकि रिसाव की स्थिति का शीघ्रता से पता चल सके। आप लोगों को एक चीज तो याद रखना है कि जो एलपीजी गैस है, इस एलपीजी गैस के गुणों के बारे में मैं बात करूं तो याद रखना है ये एलपीजी गैस रंगहीन है, रंगहीन गैस है साथियों, गंधहीन गैस है। यदि एलपीजी के खुद की प्रॉपर्टी की बात करूं तो रंगहीन गंधहीन गैस है, लेकिन इसके रिसाव का पता लगाने के लिए बाहर से कोई पदार्थ मिलाया जाता है। और बाहर से कौन सा पदार्थ मिलाते हैं साथियों? क्या इथाई सॉरी ग्लाइकोल मिलाते हैं, ग्लिसरॉल मिलाते हैं, मरकेप्टन मिलाते हैं या एल्कोहल मिलाते हैं? कौन से एक पदार्थ को मिलाने से एलपीजी के रिसाव का पता लगाया जाता है? साथियों आप लोगों को हमेशा याद रखना है, इस एलपीजी गैस में, एलपीजी गैस में मरकेप्टन भरा जाता है। और कौन सा मरकेप्टन भरते हैं साथियों? एथिल मरकेप्टन भरते हैं। एथिल मरकेप्टन का यूज किया जाता है। एथिल मरकेप्टन का सूत्र C2H5SH होता है। एथिल मरकेप्टन का फॉर्मूला C2H5SH है। हाँ, लेकिन एक क्वेश्चन याद रखना है।
एलपीजी का स्रोत क्या है? एलपीजी का स्रोत यदि आपको क्वेश्चन पूछ लिया तो एलपीजी का स्रोत बताना है, पेट्रोलियम पदार्थों के शुद्धिकरण से बनती है। पेट्रोलियम पदार्थों के शुद्धिकरण से बनती है, ये शुद्धिकरण से निर्मित होती है, पेट्रोलियम पदार्थों के शुद्धिकरण से निर्मित होती है साथियों। और पेट्रोलियम पदार्थों का शुद्धिकरण की विधि कौन सी है? पेट्रोलियम पदार्थों के शुद्धिकरण की विधि आप लोगों को यदि कोई क्वेश्चन पूछ लेता है साथियों, आप लोगों को बताना है परबाजी आसवन विधि। परबाजी आसवन विधि से याद रखना है साथियों, परबाजी आसवन विधि से पेट्रोलियम पदार्थों का शुद्धिकरण किया जाता है। पेट्रोलियम पदार्थों के शुद्धिकरण की विधि का नाम परबाजी आसवन है। इसी परबाजी आसवन विधि के द्वारा, इसी परबाजी आसवन विधि के द्वारा एथिल मर्केप सॉरी इस एलपीजी गैस का संश्लेषण होता है और एलपीजी गैस, एलपीजी गैस के रिसाव का पता लगाने के लिए मिलाया जाता है ethyl mercaptan. Ethyl mercaptan formula है C two H five S H. ये क्यों मिलाते हैं बाहर से? क्योंकि एलपीजी रंगहीन और गंधहीन प्रकृति की गैस है। अगला क्वेश्चन सुनना, द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी, एलपीजी निम्नलिखित का मिश्रण है। द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी किस किस का मिश्रण है? द्रवित पेट्रोलियम गैस में क्या क्या मिला हुआ रहता है? क्या ब्यूटेन, हाइड्रोजन और मीथेन मिला हुआ रहता है? क्या ब्यूटेन और प्रोपेन है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और एसिटिलीन है, हाइड्रोजन, मीथेन और ऑक्सीजन है। साथियों आपको एक चीज विशेष तौर पर याद रखना है, ये जो एलपीजी गैस जो है, ये एलपीजी गैस हमारे घरेलू सिलेंडर में भरी हुई रहती है। हमारे घरेलू सिलेंडर में एलपीजी है और एलपीजी गैस पर खाना बना के यदि खाएंगे बीपी बढ़ेगी साथियों, बीपी बढ़ेगी। बी यानी क्या होता है? बी यानी साथियों ब्यूटेन है, बी यानी ब्यूटेन है साथियों। पी यानी क्या है? पी यानी प्रोपेन है। प्रोपेन और ब्यूटेन, ब्यूटेन व प्रोपेन फॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। बीपी, ब्यूटेन और प्रोपेन एलपीजी गैस का मुख्य मिश्रण है। इस प्रोपेन का सूत्र है सी थ्री एच एट।
ब्यूटेन का है सी फोर एच टेन। ये फॉर्मूले भी आपको विशेष तौर पर मेरी बात को समझने की कोशिश करना साथियों, याद रखना है, भूलना नहीं है। हर सिचुएशन में हर एंगल से आपको इनके फॉर्मूले भी याद रखना है। Butane C four H ten, propane C three H eight. ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में पढ़ना है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी का मुख्य घटक क्या है? सबसे पहला सवाल तो यह है कि सीएनजी गैस का मुख्य घटक क्या है? क्या मीथेन है, ट्राई इथाइल लेड है, इथाइल मर्केप्टन है या प्रोपेन है? आप लोगों को एक तो ये याद रखना है कि सीएनजी गैस का स्रोत क्या है, सीएनजी गैस के क्या स्रोत है। आप लोगों को बताना है पेट्रोल, पेट्रोल के कुओं से ये गैस निष्कासित होती है। आप लोगों को बताना है कि सीएनजी गैस में मीथेन पाई जाती है, सी एच फोर गैस पाई जाती है। सीएनजी का संगठन मार्श गैस का है, सी एच फोर गैस का है, और सीएनजी का यूज करते हैं वाहनों में ईंधन के रूप में, वाहनों में ईंधन के रूप में। याद रखना है मेरे विद्वान साथियों, सीएनजी गैस का यूज वाहनों में ईंधन के रूप में किया जाता है। वाहनों में ईंधन के रूप में किस गैस का इस्तेमाल करते हैं साथियों? वाहनों में ईंधन के रूप में सीएनजी का इस्तेमाल किया जाता है। हाँ, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाँ, क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके बहुलीकरण से नियोप्रीन बनाया जाता है? निम्नलिखित में से किसके बहुलीकरण से नियोप्रीन रबर बनाया जाता है? जल्दी से साथियों क्वेश्चन का जवाब दीजिए मुझे, किसके बहुलीकरण से नियोप्रीन बनाया जाता है? क्या आइसोप्रीन, विनाइल क्लोराइड, एक्रिलोनाइट्राइल या क्लोरोप्रीन? इनमें से किसके बहुलीकरण से आप लोगों को बताना है नियोप्रीन रबर तैयार होता है? आइसोप्रीन का मतलब है साथियों two methyl one three butadiene.
two methyle one three butadiene है। साथियों इससे याद रखना है, इससे प्राकृतिक रबर तैयार होता है, प्राकृतिक रबर इससे तैयार किया जाता है। विनाइल क्लोराइड यानी इससे साथियों पीवीसी तैयार किया जाता है। एक्रिलोनाइट्राइल साथियों पॉली एक्रिलोनाइट्राइल इससे पीएएन पॉली एक्रिलोनाइट्राइल तैयार करते हैं, जिसको ओरनोल के नाम से भी जाना जाता है। विद्वान साथियों क्वेश्चन का सही जवाब होगा क्लोरोप्रीन। क्लोरोप्रीन का मैं आईयूपीएसी नाम और फॉर्मूले दोनों सिखा रहा हूं साथियों, सीखने की कोशिश करना। इसका नाम होगा two chloro two chloro one three butadiene, two chloro one three butadiene. साथियों इसका फॉर्मूला क्या होगा, फॉर्मूला भी आपको ध्यान से सुनना है। C H two double bond C single bond C H double bond C H two. हाँ साथियों दूसरे कार्बन परमाणु पर क्लोरीन जुड़ा हुआ रहता है, दूसरे कार्बन परमाणु पर क्लोरीन जुड़ा हुआ रहता है। अब देखो इस कार्बन की संयोजकता कंप्लीट है, दो हाइड्रोजन दो बंद चार कंप्लीट है, इसमें दो बंद इधर, एक इधर, तीन और एक ये चार, यहां पर एक दो और दो चार, यानी two chloro one three butadiene ये क्लोरोप्रीन का क्लोरोप्रीन का फॉर्मूला है। इसी क्लोरोप्रीन से नियोप्रीन बनाया जाता है। नियोप्रीन क्या है एक, तो नियोप्रीन साथियों याद रखना है एक प्रकार का कृत्रिम रबर है। ये साथियों याद रखना है कृत्रिम रबर है। क्लियर है साथियों? हाँ, अगला क्वेश्चन कौन सा है? अगला क्वेश्चन है कृत्रिम रबर ब्यूना एस, ब्यूना एस के निर्माण में निम्नलिखित में से कौन से मिश्रण का बहुलीकरण किया जाता है? साथियों ब्यूना एस की बात हो रही है, क्या ब्यूना एस ब्यूटाडाइन और स्टायरीन से बनेगा?
साथियों ब्यूटाडाई ओ डाइइन और इथीन से बनेगा, स्टायरीन और इथीन से बनेगा, या ब्यूटाडाइन और प्रोपीन से बनेगा? सही क्वेश्चन, अच्छा question, logically question, logically option, आपको सही आंसर का चयन करना है। साथियों जल्दी से मुझे बताइए कौन सी दो एकलक इकाइयों के आपस में मिलने से कृत्रिम रबर ब्यूना एस तैयार होता है? मैं आप लोगों को साथियों बता देना चाहता हूं, ब्यूटाडाइन और स्टायरीन के आपस में मिलने से कृत्रिम रबर ब्यूना एस तैयार होता है। ब्यूना एस के बारे में सुनना साथियों, ब्यूना, ब्यूना का मतलब क्या है? ब्यूना का मतलब मेरे विद्वान साथियों one three one three butadiene है, वन थ्री ब्यूटाडाइन है और वन थ्री ब्यूटाडाइन का फॉर्मूला आप लोगों को बता देना चाहता हूं साथियों, C H two double bond, C H single bond, C H double bond, C H two है साथियों। इसके अलावा याद रखना है साथियों, एक है एन, एन का साथियों याद रखना है, एन का मतलब होता है एक्रिलो, एक्रिलो नाइट्राइल है साथियों, एक्रिलो नाइट्राइल है, एक्रिलो नाइट्राइल इसका एन का मतलब है एक्रिलो नाइट्राइल का फॉर्मूला क्या होगा? सॉरी ब्यूना एस दिया हुआ है तो एस की भी बात कर लेंगे। एक्रिलो नाइट्राइल का formula C H two double bond C H single bond C N है, जबकि स्टायरीन एस का मतलब एक और है स्टायरीन, और स्टायरीन का फॉर्मूला भी साथियों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं। स्टायरीन का फॉर्मूला क्या होता है? C H two double bond C H single bond C six H five, ये स्टायरीन का फॉर्मूला है साथियों, ये स्टायरीन का फॉर्मूला है। इस क्वेश्चन का ये जो था ब्यूटाडाइन का फॉर्मूला आप यहां से देख करके लिख सकते हो, आराम से अपनी नोटबुक में आराम से लिख सकते हो। साथ में साथियों ये जो स्टायरीन है, स्टायरीन का मतलब एस है यहां पर और ब्यूना का मतलब बी है। साथियों आराम से यहां से आप लोग लिख सकते हो। अगले क्वेश्चन की बात हो रही है साथियों, क्या है निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर सेलुलोसी रेशा का उदाहरण है? साथियों तीन में आपको सेलुलोज मिलेगा, एक में आपको सेलुलोज नहीं मिलेगा। आप मुझे बताइए जल्दी से कौन सा ऐसा रेशा है जो गैर सेलुलोज रेशा है, इसमें सेलुलोज नहीं पाया जाता है? क्या रेयोन नहीं है, क्या लिग्निन नहीं है, जूट नहीं है या नाइलॉन नहीं है? ऐसा रेशा जिसमें सेलुलोज नहीं पाया जाता है, सेलुलोज रहित रेशा कौन सा है? सेलुलोज इनमें नहीं पाया जाता है। आपको बताना है साथियों, इस रेयोन में है, लीलन में है, जूट में है, लेकिन नाइलॉन सिक्स सिक्स सेलुलोज नहीं पाया जाता है, न ही नाइलॉन सिक्स सिक्स में है और न ही नाइलॉन सिक्स में। एक नाइलॉन सिक्स सिक्स होता है, ये बहुलक से संबंधित क्वेश्चन है साथियों। एक होता है नाइलॉन सिक्स है, एक नाइलॉन सिक्स है और दूसरा है नाइलॉन सिक्स सिक्स। क्वेश्चन का सही जवाब डी ऑप्शन है, डी ऑप्शन साथियों सही जवाब है इसका। अगला क्वेश्चन, जिस प्लास्टिक पॉलीमर यानी बहुलक से कंघे, खिलौने, कटोरे आदि बनाए जाते हैं उसका नाम आप लोगों को बताना है। क्या पॉलीयूरेथ्रोन है, पॉलीस्टाइरीन है, मेटलिक पॉलीसल्फाइड है या टेफ्लॉन है? जल्दी से मुझे आप क्वेश्चन का जवाब दीजिए साथियों। इनमें से कौन सा एक, कौन सा एक कंघे खिलौने बनाने में उपयोगी है? हाँ तो साथियों ध्यान देना है, पॉलीयूरेथ्रोन का हमेशा याद रखना है, इसका यूज करते हैं बुलेट प्रूफ कांच निर्माण में पॉलीयूरेथ्रोन का यूज करते हैं। इस जगह पर इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा पॉलीस्टाइरीन। पॉलीस्टाइरीन स्टाइरीन का बहुलक है, स्टाइरीन का फॉर्मूला होता है C H two double bond C H single bond C six H five है, ये पॉलीस्टाइरीन का फॉर्मूला है। टेफ्लॉन, टेफ्लॉन पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिन, इसकी एक लाख इकाई का formula C F two double bond C F two है। टेफ्लॉन के बारे में विद्वान साथियों याद रखना है, इसका यूज नॉन स्टिक प्लास्टिक में किया जाता है, नॉन स्टिक प्लास्टिक के निर्माण में किया जाता है। नॉन स्टिक प्लास्टिक यानी न चिपकने वाली प्लास्टिक, न चिपकने वाली प्लास्टिक बनाने में किया जाता है। न चिपकने वाली प्लास्टिक बनाने में टेफ्लॉन का यूज करते हैं। टेफ्लॉन का फॉर्मूला एक लाख इकाई का formula C F two double bond C F two है। साथियों याद रखना है, बुलेट प्रूफ बनाने में पॉलीयूरेथ्रोन का यूज करते हैं, पॉलीस्टाइरीन का यूज कंघे, खिलौने और कटोरे आदि निर्माण में करते हैं। पॉलीस्टाइरीन की एक लाख इकाई का फॉर्मूला आपके सामने में दे चुका। अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा शानदार जानदार क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से एक अर्ध संश्लेषित रेशा कौन सा है? क्या कपास एक अर्ध संश्लेषित है, रेयोन एक अर्ध संश्लेषित है या जूट रेशम एक अर्ध संश्लेषित है? आप मुझे बताइए। एक अर्ध संश्लेषित रेशा है, बाकी हमेशा याद रखना है इस क्वेश्चन में जो दिए हुए हैं वो सारे के सारे प्राकृतिक रेशे हैं। आप में से मुझे बताइए कौन सा एक अर्ध संश्लेषित रेशा है? अर्ध संश्लेषित रेशे का उदाहरण बताइए। साथियों, या अर्ध संश्लेषित रेशा का उदाहरण है रेयोन। रेयोन अर्ध संश्लेषित क्यों है? क्योंकि इसके निर्माण में सेलुलोज की भूमिका होती है। सेलुलोज काम में लेते हैं। सेलुलोज आपको बताना है ये एक प्राकृतिक है, ये प्राकृतिक स्रोत है सेलुलोज, और प्राकृतिक स्रोत होने की वजह से साथियों रेयोन को एक अर्ध संश्लेषित अर्ध संश्लेषित रेशा माना गया है। कपास, जूट और रेशम, कपास, जूट और रेशम, ये याद रखना है साथियों, ये प्राकृतिक रेशे हैं, प्राकृतिक रेशे हैं। कपास, जूट, कपास, जूट और रेशम, ये कैसे रेशे हैं? ये प्राकृतिक रेशे हैं। जबकि संश्लेषित रेशे कौन से हैं? संश्लेषित रेशे या कह सकता हूं कृत्रिम रेशे। संश्लेषित या कृत्रिम रेशे के एग्जाम्पल कौन कौन है साथियों, मैं आपको बता देना चाहता हूं। जैसे नंबर एक पर है नाइलॉन सिक्स सिक्स है, नंबर दो है नाइलॉन सिक्स, नंबर तीन है साथियों टेक्रोन टेरिलीन, टेक्रोन टेरिलीन, और नंबर चार है साथियों पी ए एन, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल यानी ओरनोल। ये मेरे विद्वान साथियों ये कैसे है? तो ये संश्लेषित रेशे है, ये संश्लेषित रेशे है। जबकि अर्ध संश्लेषित रेशा कौन सा है? रेयोन है। और कपास, जूट, रेशम कैसे है? तो प्राकृतिक रेशे है। साथ, साथियों ये क्वेश्चन क्लियर है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? किस रेशे को सुनहरे रेशे के रूप में जाना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल, निम्नलिखित में से किस एक रेशे को सुनहरा रेशा कहते हैं? सुनहरा रेशा कहा जाता है, किसको कहा जाता है? कपास, रेशम, जूट या नाइलॉन को? क्लियर आंसर होगा साथियों, जूट को सुनहरे रेशे के नाम से जाना जाता है, सुनहरे रेशे के नाम से जूट को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन सुनना साथियों, पॉलीथीन बनता है, पॉलीथीन जो कि सबसे सस्ती सरल, सबसे सस्ती और सरल प्लास्टिक है, सबसे सस्ती और सरल, सबसे सस्ती और सरल प्लास्टिक कौन सी है साथियों? आपको बताना है, पॉलीथीन है। किससे बनती है? एथिलीन से, प्रोपिलीन से, एसिटिलीन से या एनिलीन से बनती है? साथियों मैं आपको बता देता हूं, पॉलीथीन बनेगा एथीन से। एथीन का फॉर्मूला होगा C H two double bond C H two, C H two double bond C H two की एन इकाइयां हैं। इसका हम लोग करेंगे साथियों बहुलीकरण, इसका हम लोग करेंगे बहुलीकरण। ये बन जाएगा साथियों, ये बन जाएगा पॉलीथीन यानी C H two single bond C H two और दोनों तरफ बंद निकल जाएंगे, इसको हम लोग बोलेंगे साथियों पॉलीथीन। एथीन के बहुलीकरण से पॉलीथीन बनता है। एथीन का बहुलीकरण करेंगे तो साथियों पॉलीथीन बनेगा। क्लियर है साथियों ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है पीवीसी। पीवीसी किसके बहुलीकरण से प्राप्त होती है? सबसे पहला सवाल तो यह है कि इस पीवीसी का फुल फॉर्म क्या है? पीवीसी का फुल फॉर्म है पॉली विनाइल या वायलिन एक ही चीज है, विनाइल क्लोराइड है, पॉलीविनाइल क्लोराइड इसका पीवीसी का पूरा नाम है पॉलीविनाइल क्लोराइड। क्या ये स्टायरीन से बनेगा, एसिटिलीन से बनेगा, प्रोपिलीन से या विनाइल क्लोराइड से? याद रखना है साथियों, ये विनाइल क्लोराइड से बनेगा। विनाइल क्लोराइड का formula C H two double bond C H single bond C L है। ये याद रखना है, विनाइल क्लोराइड का फॉर्मूला है C H two double bond C H single bond C L. शानदार जानदार सवाल है। एसिटिलीन का फॉर्मूला साथियों C H triple bond C H है, C H triple bond C H है। इसका यूज फलों को पकाने में किया जाता है, फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में किया जाता है, कृत्रिम रूप से पकाने में एसिटिलीन का यूज किया जाता है। एसिटिलीन का formula C H triple bond C H है। हाँ साथियों, अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बातचीत कर रहे हैं, बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का युग्म है। कौन सा युग्म थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का है? यानी ताप दृढ़ प्लास्टिक का है, ताप दृढ़ प्लास्टिक का है। शानदार जानदार क्वेश्चन है साथियों कि ऐसी प्लास्टिक है, थर्मोप्लास्टिक, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक दो प्रकार की होती है, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। क्वेश्चन दे रखा है थर्मोसेटिंग यानी ताप दृढ़ प्लास्टिक। ताप दृढ़ प्लास्टिक एक ऐसी प्लास्टिक है जिसको केवल केवल एक बार यूज में लिया जा सकता है, केवल एक बार, एक बार यूज में लिया जा सकता है। नव निर्माण संभव नहीं हो, नया निर्माण संभव नहीं हो, जिस प्लास्टिक का नया निर्माण संभव नहीं है वो थर्मोप्लास्टिक है। क्या पॉलीथीन पीवीसी थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है? पॉलीथीन मेलामीन है, बेकेलाइट या पीवीसी है? साथियों बेकेलाइट और मेलामीन, ये डी ऑप्शन इसका राइट है। जिस बंदे ने डी ऑप्शन राइट किया है उसका सही जवाब होगा, और जिसने गलत जवाब दिया है और कोई जवाब दिया है एबीसी से, उसका गलत जवाब ही है साथियों, गलत आंसर है। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक दो ही है, बेकेलाइट और मेलामीन। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक ताप दृढ़ प्लास्टिक। आपको साथियों एक याद रखना है, एक चीज मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, यह भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है साथियों। आपको यदि क्वेश्चन दे दिया कि बेकेलाइट, बेकेलाइट का यूज कहां करते हैं, आप साथियों को बताना है बेकेलाइट का यूज याद रखना है विद्युत स्विच बनाने में किया जाता है। विद्युत स्विच किससे बनते हैं साथियों? विद्युत स्विच हमेशा याद रखना है बेकेलाइट से बनाए जाते हैं, बेकेलाइट से बनाए जाते हैं विद्युत स्विच। विद्युत स्विच में कौन सी प्लास्टिक काम में आती है? बेकेलाइट काम में आती है। बेकेलाइट याद रखना है किस किस से बनता है, तो बेकेलाइट एक तो बनता है साथियों फिनोल से, फिनोल और फॉर्मल्डेहाइड, फॉर्मल्डेहाइड।
फिनोल और फॉर्मल्डिहाइड से बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अच्छा क्वेश्चन, कृत्रिम रेशा डेक्रोन बनाने में प्रयुक्त एकलक इकाइयां कौन कौन सी है? कृत्रिम रेशा डेक्रोन बनाने में कौन सी एकलक इकाइयों का यूज किया जाता है साथियों? क्या एथिलीन ग्लाइकोल और एक्रिलोनाइट्राइल का यूज करते हैं, या एथिलीन ग्लाइकोल और विनाइल क्लोराइड का यूज करते हैं, या एथिलीन ग्लाइकोल और टर्थेलिक एसिड का यूज करते हैं, एथिलीन ग्लाइकोल और एसीटोनाइट्राइल का यूज करते हैं? सही जवाब का आप लोगों को चयन करना है। जल्दी से मुझे साथियों इस क्वेश्चन का सही जवाब दीजिए आप। कृत्रिम रेशा डेक्रोन, डेक्रोन को ही साथियों टेरिलीन के नाम से भी जाना जाता है। टेक्निकल नर्सिंग जैसे एग्जाम में आपको डिटो लैंग्वेज में क्वेश्चन मिलेगा। आप यदि डेक्रोन टेरिलीन के बारो, बारे में जानोगे तब बता दोगे कि कौन सी एकलक इकाइयां हाँ डेक्रोन टेरिलीन के निर्माण में सहायक होती है। इनके आणविक सूत्र भी आपको याद रखना है साथियों। एथिलीन ग्लाइकोल और टर्थेलिक एसिड के मिलने से डेक्रोन बनता है। हाँ साथियों, मैं आप लोगों को एक चीज सिखा देता हूं, सीखने की कोशिश करना। डेक्रोन या टेरिलीन, डेक्रोन या टेरिलीन की एकलक इकाइयों के बारे में मेरे विद्वान साथियों सुनना। डेक्रोन या टेरिलीन में एक तो है एथिलीन ग्लाइकोल। एथिलीन ग्लाइकोल का फॉर्मूला है साथियों C H two C H two दोनों तरफ है ओ एच ओ एच। यह है साथियों एथिलीन ग्लाइकोल का फॉर्मूला। जबकि टर्थेलिक एसिड का क्या है? टर्थेलिक एसिड क्या है? टर्थेलिक एसिड, टर्थेलिक एसिड के बारे में सुनना साथियों।
ये साथियों टर्थेलिक एसिड का फॉर्मूला है, ऊपर वाला एथिलीन ग्लाइकोल का है। बेंजीन के साथ कार्बोक्सिलिक समूह दोनों तरफ जुड़ा हुआ है तो वो टर्थेलिक एसिड है। C H two C H two यानी सी एच टू के साथ में दोनों तरफ OH जुड़ा हुआ है, दो सी एच टू समूह है, दोनों तरफ OH हाइड्रोक्सी समूह है, तो उसको हम लोग एथिलीन ग्लाइकोल बोलेंगे। एथिलीन ग्लाइकोल और टर्थेलिक एसिड मिलकर के डेक्रोन या टेरिलीन का संश्लेषण करेंगे साथियों, डेक्रोन या टेरिलीन का संश्लेषण करेंगे। हाँ साथियों ध्यान से सुनना है, क्वेश्चन था हमारा कृत्रिम रेशा डेक्रोन टेरिलीन बनाने में प्रयुक्त एकलक इकाइयां कौन कौन सी है। सी ऑप्शन राइट होगा, एथिलीन ग्लाइकोल और टर्थेलिक एसिड इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साबुन निर्माण में सह उत्पाद के रूप में कौन बनेगा? क्या सह उत्पाद के रूप में ग्लिसरॉल बनेगा, सोडियम लवण बनेगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा या वसा बनेगी? तो साथियों एक चीज तो याद रखना है, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड और ये वसा मिलकर के, ये दोनों आपस में मिलकर के तो बनाते हैं साबुन, और साबुन निर्माण की प्रक्रिया को साबुनीकरण कहा जाता है। साबुनीकरण प्रक्रिया में सह उत्पाद के रूप में मेरी बात को समझने की कोशिश करना साथियों, ग्लिसरॉल बनता है जिसका फॉर्मूला है सी एच टू ओ एच, फिर है सी एच ओ एच और फिर है साथियों सी एच टू ओ एच। ये फॉर्मूला किसका है? ये फॉर्मूला याद रखना है मेरे विद्वान साथियों, ग्लिसरॉल का फॉर्मूला है। ग्लिसरॉल का फॉर्मूला है साबुन निर्माण में, साबुनीकरण प्रक्रिया में सह उत्पाद के रूप में इसका निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अपमार्जक या डिटर्जेंट पृष्ठ को किस सिद्धांत पर साफ करता है? यानी अपमार्जक या डिटर्जेंट जो कोई भी है, अपमार्जक डिटर्जेंट किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं, किस सिद्धांत के द्वारा सफाई काम करेंगे? क्या श्यानता के सिद्धांत पर काम करेंगे, पृष्ठ तनाव, प्रत्यास्थता या प्लवन सिद्धांत पर? जल्दी से मुझे आपका, आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आपके क्वेश्चन का इन, आंसर का इंतजार है, इस क्वेश्चन के आंसर का इंतजार है। आप लोगों से निवेदन है जल्दी से आप मुझे आंसर दीजिए। पृष्ठ किस सिद्धांत से अपमार्जक साबुन पृष्ठ को साफ करते हैं, पृष्ठ को साफ करते हैं? आप लोगों को साथियों याद रखना है कि ये पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। जैसे ही जल और साबुन जल और साबुन आपस में घुलेंगे, अपमार्जक और जल साबुन में घुलेंगे तो याद रखना है जल का, जल का पृष्ठ तनाव, जल का पृष्ठ तनाव कम कर देंगे और जो घोल होगा वो घोल कपड़े की गहराई तक पहुंचेगा, कपड़े की गहराई तक पहुंचेगा और कपड़े की गहराई तक पहुंच करके मेल चिकनाई को आसानी से दूर कर देगा। याद रखना है पृष्ठ तनाव को कम करेगा। पृष्ठ तनाव को कम करने के सिद्धांत पर साथियों याद रखना है साबुन और ये अपमार्जक डिटर्जेंट कार्य करते हैं। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल में कठोरता किसकी उपस्थिति के कारण होती है? जल में कठोरता किन की उपस्थिति के कारण है? कौन किसकी उपस्थिति के कारण जल कठोर होता है? कठोरता क्यों पाई जाती है? क्या कैल्शियम सोडियम के क्लोराइड की वजह से, कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड और कार्बोनेट की वजह से, कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट की वजह से, या कैल्शियम सोडियम के कार्बोनेट की वजह से? आप मुझे बताइए इनमें से कौन सा उचित ऑप्शन होगा जल को कठोर बनाने के लिए? कौन उपस्थित रहेगा? जल को कठोरता कौन प्रदान करेगा? जल्द आप क्वेश्चन का आंसर दीजिए साथियों, बड़े बेताबी से आपके इस क्वेश्चन के आंसर का इंतजार है साथियों। साथियों हमेशा याद रखना है, जल में कठोरता क्यों होती है? क्योंकि जल में कैल्शियम सी ए प्लस प्लस और मैग्नीशियम एम जी प्लस प्लस के क्लोराइड भी हो सकते हैं और सल्फेट भी हो सकते हैं। क्लोराइड और सल्फेट की वजह से जल में कठोरता पाई जाती है। साथियों याद रखना है, कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड के साथ साथ सल्फेट भी हो सकते हैं, तभी तो इसी कारण जल में कठोरता पाई जाती है।
तो साथियों जल में कठोरता किसकी वजह से हो रही है? तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट के विलयशीलता के कारण जल में कठोरता पाई जाती है साथियों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम आगे बढ़ते हैं। क्या क्वेश्चन है, किस प्रकार का क्वेश्चन है? हाँ, क्वेश्चन है दावन सोडा का, दावन सोडा होता है, इनमें से कौन सा एक दावन सोडा है? क्या NaHCO3 है, NaCl है, CaSO4 dot half H2 है या Na2CO3 dot ten H two है? इनमें से कौन एक दावन सोडा है? साथियों जल्दी मुझे जवाब दीजिए, दावन सोडे का फॉर्मूला क्या होता है? साथियों दावन सोडा क्या ये वाला है या NaCl? ये तो साथियों नमक है, सोडियम क्लोराइड, ये तो नमक है मेरे विद्वान साथियों, सोडियम क्लोराइड ये नमक है, नमक का फॉर्मूला है साथियों। CaSO4 dot half H two O साथियों ये पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला है। और साथियों ये है दावन सोडे का formula, sodium carbonate decahydrate, sodium carbonate, sodium carbonate 10 जल के अणु है, इसको हम लोग साथियों याद रखना है, दावन सोडा बोलेंगे। ये किसका फॉर्मूला है? ये साथियों बेकिंग सोडे का फॉर्मूला है, बेकिंग सोडा खाने का सोडा है साथियों। क्लियर है? क्वेश्चन का राइट आंसर डी ऑप्शन है, घबराना नहीं है, हर सिचुएशन हर एंगल से आपको हर परिस्थितियों में आपको सही जवाब देना है। दावन soda Na2CO3 dot दस जल के अणु दावन सोडा का फॉर्मूला है। यदि NaHCO3 है तो बेकिंग सोडा खाने का सोडा बताना है, NaCl नमक सब जानते हैं, CaSO4 dot आधा जल का अणु half H two POP plaster of Paris है। आगे सुनना साथियों, बड़ा शानदार क्वेश्चन है। नायलॉन रेशा होता है, नायलॉन रेशा होता है, क्या पॉलीमिथाइलिन बहुलक है, क्या पॉलीविनाइल बहुलक है, क्या पॉलीएस्टर बहुलक है या पॉलीएमाइड बहुलक है? साथियों अच्छा क्वेश्चन है। डिटो लैंग्वेज में सेम जो लैंग्वेज बोर्ड पे छापी हुई है उसी लैंग्वेज में आपके एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है कि नायलॉन रेशा होता है किससे बना हुआ होता है, किस प्रकार का रेशा है। आप लोगों को ये ऊपर वाली दो सिचुएशन तो भूल जाना है। आप मुझे ये बताइए इस सी और डी पॉलीएस्टर पॉलीएमाइड में मुझे बताइए कौन सा रेशा है नायलॉन, आपको बताना है साथियों। आपको सही जवाब का चयन करना है और सही जवाब मेरे विद्वान साथियों इसका होगा पॉलीएमाइड रेशा है। पॉलीएमाइड रेशे दो प्रकार के हैं साथियों, एक तो है नाइलॉन, नाइलॉन साथियों सिक्स सिक्स है, और दूसरा है साथियों केवल नाइलॉन सिक्स है। ये दोनों ही रेशे साथियों पॉलीएमाइड रेशे हैं। पॉलीएस्टर रेशा कौन है? पॉलीएस्टर रेशा साथियों डेक्रोन है, टेरिलीन है। डेक्रोन या टेरिलीन एक पॉलीएस्टर रेशा है और नाइलॉन सिक्स और नाइलॉन सिक्स सिक्स पॉलीएमाइड रेशा है। क्वेश्चन का आंसर क्लियर है साथियों, क्लियर है, क्लियर है। हाँ, अक्रिय गैसें कौन सी है? अक्रिय गैसें कौन सी है? शून्य गैसें कौन सी है? उत्कृष्ट गैसें कौन सी है? उत्कृष्ट गैसें कौन सी है? जल्द जवाब दीजिए साथियों। क्या ए आर आर्गन है, के आर यानी क्रिप्टोन है, जीनोन एक्स ई है, रेडोन आर एन है? हाँ, नीचे कूट दे रखा है, क्या तीन चार है, एक दो तीन है, केवल एक है या एक दो तीन चार है? आप मुझे जल्द ही आंसर दीजिए, इनमें से कौन सी गैसें अक्रिय गैसें? हाँ तो साथियों ये संपूर्ण गैसें अक्रिय गैसें हैं, ये संपूर्ण गैसें अक्रिय गैसें हैं। अक्रिय गैसों की खास बात है साथियों, अक्रिय गैसों की खास बात है, अक्रिय गैसें एकल परमाणुवीय होती है, एकल परमाणुवीय गैसें होती है अक्रिय गैसें, एकल परमाणुवीय गैसें होती है अक्रिय गैसें। बात को समझने का कष्ट करना साथियों, एक याद रखने का तरीका बता रहा हूं। अक्रिय गैसों को, अक्रिय गैसों को नाम याद रखने का तरीका बता रहा हूं कि hello Neha Kiran, hello Neha Kiran, John Don आ रहा है, hello Neha Kiran John Don आ रहा है। इस तरीके से आप अक्रिय गैसों के नाम बता सकते हो। हेलो यानी क्या होगा साथियों? हीलियम होगा, हीलियम का प्रतीक एच ई होगा। नेहा यानी क्या होगा साथियों? नियोन होगा, नियोन का प्रतीक साथियों एन ई है। किरण यानी साथियों क्रिप्टोन होगा, क्रिप्टोन का प्रतीक साथियों के आर है। और जोन का है रेडो, सॉरी जीनोन है, और जीनोन का प्रतीक साथियों एक्स ई होगा। डोन यानी रेडोन है, रेडोन का प्रतीक साथियों आर एन होगा। और आ रहा है आ यानी होगा साथियों आर्गन। ये गैसें अक्रिय गैसें साथियों, अक्रिय गैसें हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? यानी ये जो जितनी भी गैसें संपूर्ण गैसें अक्रिय है, तो एक दो तीन चार डी ऑप्शन राइट होगा साथियों, डी ऑप्शन राइट होगा।
क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस चिप्स फ्लैश बैग में भरी रहती है? क्वेश्चन है साथियों, चिप्स की थैली में कौन सी गैस है? क्या हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है या हीलियम है? सही जवाब दो मुझे साथियों, कौन सी एक गैस चिप्स के बैग में भरी हुई रहती है, चिप्स फ्लश बैग में भरी हुई रहती है? आप लोगों को साथियों बताना है, जवाब देना है साथियों कि चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरते हैं, तो नाइट्रोजन गैस भरते हैं। नाइट्रोजन गैस के अलावा नाइट्रोजन गैस का और कहां कहां पर यूज करते हैं साथियों आपको बताना है। वाहनों के टायरों में, वाहनों के टायरों में, वाहनों के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है साथियों आप लोगों को बताना है साथियों। वाहनों के टायरों में हमेशा याद रखना है साथियों, इस नाइट्रोजन गैस का यूज किया जाता है। हाँ, नाइट्रोजन गैस का यूज किया जाता है साथियों। एक चीज याद रखना है, नाइट्रोजन का और कहां पर यूज करते हैं, तो नाइट्रोजन का नेक्स्ट यूज है साथियों विद्युत बल्ब में आर्गन के साथ। विद्युत बल्ब में एआर आर्गन प्लस N2 यानी नाइट्रोजन का यूज किया जाता है। नाइट्रोजन और आर्गन का विद्युत बल्ब में यूज किया जाता है। हाँ साथियों, इसके अलावा नाइट्रोजन का यूज करते हैं अमोनिया निर्माण में। अमोनिया निर्माण में नाइट्रोजन का यूज किया जाता है। अमोनिया निर्माण में याद रखना है H2 प्लस N2 का यूज करते हैं, हाइड्रोजन नाइट्रोजन का यूज करते हैं। कौन सी विधि उपयोग में लेते हैं? हेबर विधि द्वारा अमोनिया का संश्लेषण किया जाता है। ये क्वेश्चन बड़ा शानदार है, जानदार है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है साथियों। हेबर विधि, हेबर विधि किसके निर्माण में उपयोगी है? अमोनिया के निर्माण में उपयोगी। नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस काम में लेते हैं। चिप्स कुरकुरे की थैली में कौन सी गैस भरते हैं? नाइट्रोजन गैस का यूज किया जाता है साथियों। अगला क्वेश्चन सुनो साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन के बारे में ध्यानपूर्वक सुनना साथियों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हाइड्रोजन मुक्त अवस्था में पाया जाता है। कौन सी एक ऐसा स्थान है जहां पर हाइड्रोजन मुक्त अवस्था में पाया जाता है? क्या प्राकृतिक गैसों में हाइड्रोजन H2 मुक्त अवस्था में फ्री कंडीशन में आपको मिल जाएगा, पेट्रोलियम पदार्थों में मिल जाएगा, या सूर्य में मिल जाएगा, या पानी में आपको हाइड्रोजन मुक्त अवस्था में मिल जाएगा? साथियों याद रखना है, सूर्य सहित जितने भी तारे हैं, जितने भी स्टार हैं, जितने भी तारे हैं, उन सभी तारों में और सूर्य में हाइड्रोजन हमेशा मुक्त अवस्था में पाया जाता है। और आपको यह भी बताना है साथियों, इस तत्व की ब्रह्मांड में, ब्रह्मांड में वरीयता, ब्रह्मांड में वरीयता इसकी नंबर एक पर आती है, फर्स्ट नंबर पर आती है। ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? आप लोगों को साथियों बताना है, आप लोगों को बताना है साथियों कि ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन तत्व ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। हाँ, सूर्य में हाइड्रोजन हमेशा मुक्त कंडीशन में मिलता है, प्राकृतिक गैसों में नहीं मिलेगा, पेट्रोलियम में नहीं मिलेगा, पानी में नहीं मिलेगा, मिलेगा आपको तारों में, सितारों में, ब्रह्मांड में। अगला क्वेश्चन सुनना साथियों, क्वेश्चन है वे दो गैस सम्मिलित रूप से पृथ्वी के वायुमंडल में लगभग 90% निर्माण करती है। पृथ्वी के वायुमंडल का 90% निर्माण कौन सी दो गैस मिलकर के करती है? यह सवाल आप सबको पता है, सबको पता है, हर एक स्टूडेंट्स को पता है जो देख रहा है, वो जो मेरे को देख रहा है, प्रत्येक स्टूडेंट को पता है कि कौन सी दो गैसें मिलकर के 99% पृथ्वी का वातावरण क्रिएट करते हैं। सोच के जवाब देना है, क्या वो nitrogen N2, CO2 carbon dioxide है, ऑक्सीजन O2 है और ओजोन O3 है? साथियों जल्दी से जवाब देना है। हम लोग अच्छे से जानते हैं कि इस नाइट्रोजन गैस की जो मात्रा है वो अठहत्तर प्रतिशत है, जबकि ऑक्सीजन गैस की जो मात्रा है वो याद रखना है साथियों 21 प्रतिशत है। ये दोनों गैस मिलकर के 99% वातावरण क्रिएट करते हैं। वन फोर कौन कौन से में है? वन फोर डी ऑप्शन में है। राइट आंसर डी ऑप्शन होगा साथियों, डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। हाँ, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, भूपटल पर पाया जाने वाला प्रचुर तत्व कौन सा है? क्या कार्बन तत्व भूपटल पर सबसे ज्यादा मात्रा में, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? कैल्शियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, नाइट्रोजन प्रचुर मात्रा में है, या ऑक्सीजन ओ प्रचुर मात्रा में है? जल्दी से आपको साथियों जवाब देना है। भूपटल पर, पृथ्वी की भूपरपट्टी पर सबसे ज्यादा मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? जल्दी जवाब देना है साथियों। देखिए हाँ साथियों, इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में ऑक्सीजन पाया जाता है, जबकि वातावरण में, वातावरण में यदि आपको पूछ लेता कि वातावरण में सबसे ज्यादा मात्रा में, इस प्रकार के क्वेश्चनों की लैंग्वेज पर आपको ध्यान देना है, भाषा आपको समझनी है। क्वेश्चन दे दिया कि पृथ्वी के वातावरण में कौन सबसे ज्यादा है, आपको बताना है नाइट्रोजन है। लेकिन यदि आपको पूछ लिया कि शरीर में धातु तत्व कौन सा है, बॉडी में मेटल्स तत्व कौन सा है जो सबसे ज्यादा है, वो आपको बताना है साथियों कैल्शियम है। यहां इस क्वेश्चन का सही जवाब, राइट आंसर साथियों ऑक्सीजन है। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों, ध्यान से सुनना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन से रेडियोधर्मी तत्व का यूज हृदय पेसमेकर बनाने में किया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा शानदार जानदार क्वेश्चन है। आप मुझे बताइए कौन से एक रेडियोधर्मी तत्व का यूज हृदय के पेसमेकर बनाने में करते हैं? थोड़ा सा मैं आपको बायोलॉजी में भी ले जाऊं। हृदय का पेसमेकर वैसे है कौन हकीकत में? ये हृदय का पेसमेकर साथियों एस ए नोड है। एस ए नोड को हृदय का पेसमेकर बोलते, लेकिन कृत्रिम रूप से एस ए नोड बनाने के लिए किसका यूज इस्तेमाल करेंगे साथियों? प्लूटोनियम का यूज करेंगे, प्लूटोनियम पीयू का यूज करेंगे, प्लूटोनियम 238 का यूज करते हैं, प्लूटोनियम 238 का यूज करते हैं। ड्यूटेरियम क्या है? ड्यूटेरियम हाइड्रोजन का सबसे भारी समस्थानिक है। हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन का सबसे भारी समस्थानिक है। हाइड्रोजन का सबसे भारी समस्थानिक है। हाइड्रोजन का सबसे भारी समस्थानिक कौन सा है साथियों? आपको बताना है ड्यूटेरियम है। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन सुनना, नेक्स्ट क्वेश्चन सुनना।
अच्छा क्वेश्चन, पुराने चित्रों को संरक्षण किस ऑक्सीकारक के द्वारा किया जाता है? अरे बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या एच थ्री ओ प्लस के रूप में या एच टू एस या एच टू ओ टू या एच टू पी ओ फोर का यूज करते हैं पुराने चलचित्रों को संरक्षित करने के लिए, संरक्षण के लिए ऑक्सीकारक के रूप में कौन से एक यौगिक का यूज किया जाता है? साथियों तीन ऑप्शन आपके सामने हैं, जल्दी आप मुझे इन ऑप्शनों को देख करके आसानी से आपको विश्लेषण करके आंसर देना है। जल्दी दीजिए आंसर साथियों, बेताबी से इंतजार है, जल्दी से दीजिए। देखिए साथियों आप साथियों को जवाब देना है H two O two, hydrogen peroxide, hydrogen peroxide का यूज करते। साथियों एक चीज मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा में और सिखा देना चाहता हूं, इस हाइड्रोजन पेरोक्साइड का एक और यूज करते हैं घावों को साफ करने के लिए, घावों को साफ करने के लिए, साफ करने के लिए कीटाणुनाशी के रूप में भी इसका यूज करते हैं। साथियों जब हमारे चोट लग जाती है और डॉक्टर के पास जाते हैं दवा लगवाने के लिए, मरहम की पट्टी करवाने के लिए, तो डॉक्टर पहले उस घाव को साफ करता है। उस घाव को साफ करेगा कौन से जल से? हाइड्रोजन पेरोक्साइड से, एच टू ओ टू से। बड़े प्रेशर के साथ उस घाव पर पानी डालता है पिचकारी के रूप में, बिल्कुल एक तेज धार के रूप में, और जैसे ही घाव पर वो तेज धार गिरेगा साथियों उस घाव से झाग उत्पन्न होंगे, झाग उत्पन्न होंगे और वहां पर जो कीटाणु है वो नष्ट हो जाएंगे। फिर डॉक्टर दवा लगाएगा और पट्टी करेगा। वो जो जल है वो तेज धार है, वो किसकी है साथियों? एच टू ओ टू की है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड की है। गांवों को साफ करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है, विद्वान साथियों किया जाता है। भारी जल है, निम्नलिखित में से भारी जल कौन है? क्या H two O hydrogen, hydrogen ये एच टू ओ या टी टू ओ या डी टू ओ या एच थ्री ओ? भारी जल, भारी जल हेवी वाटर। एक तो साथियों, एक तो याद रखना है हेवी वाटर भारी जल या गुरु जल, इसका आणविक द्रव्यमान आपको हमेशा याद रखना है साथियों बीस है। इस भारी जल का सूत्र क्या है? इसका सूत्र है डी टू ओ। इसको भारी क्यों कहते हैं? क्योंकि हाइड्रोजन के हाइड्रोजन के सबसे भारी समस्थानिक ड्यूटेरियम का ऑक्साइड है। हाँ, D two O hydrogen के सबसे भारी समस्थानिक ड्यूटेरियम का ऑक्साइड है। इसका फॉर्मूला सामने लिखा हुआ है डी टू ओ। ड्यूटेरियम की इस हाइड्रोजन के बाहरी समस्थानिक ड्यूटेरियम और बाहरी जल की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे हेराल्ड यूरे, हेराल्ड यूरे और वॉशबर्न नामक वैज्ञानिक थे। हेराल्ड यूरे और वॉशबर्न नामक वैज्ञानिक ने बाहरी जल ड्यूटेरियम बाहरी जल की खोज की थी। किसको मैग्नीशियम का दूध कहा जाता है, यानी मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहा जाता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया किसको कहा जाएगा? फॉर्मूला आपके सामने है, MgOH का होल टू, MgO, MgCl या नॉन, कुछ भी नहीं। तीन ऑप्शन आपके सामने है, तीनों पर आपको चिंतन मनन करना है और साथियों बताना है निम्नलिखित में से किसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बोलेंगे या साथियों कहेंगे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कौन है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कौन है बताइए साथियों मुझे। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, हाँ तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला MgOH का होल टू है, MgOH का होल टू मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है। इसका पीएच मान मेरे विद्वान साथियों 10 है, पीएच मान 10 है इसका। और इस यौगिक का यूज मेरे विद्वान साथियों किया जाता है एंटी एसिड के रूप में। एंटी एसिड के रूप में पेट की अम्लता को दूर करने में इसका यूज किया जाता है। एंटी एसिड के रूप में मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का यूज किया जाता है, किया जाता है साथियों। क्लियर है? अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अरे एक के बाद एक, अभी तो बड़े धमाकेदार क्वेश्चन आने वाले हैं साथियों, धैर्य बना के रहे, अभी तो बहुत कुछ बाकी है, अभी तो अपन ने कुछ नहीं है, अभी बहुत जीवन बाकी पड़ा है, संघर्ष करना है, अभी तो बहुत लंबा संघर्ष करना पड़ेगा साथियों। गला फाड़ गए यदि मैं इतना चिल्ला रहा हूं तो आपको तो केवल बैठ के पढ़ना ही तो है, मेरे को सुनना ही तो है, केवल कलम ही तो चलानी है।
आपको कोई गला थोड़ी ना फाड़ना है, जोर जोर से मेरी तरह चिल्लाना थोड़ी ना पड़ेगा। हाँ साथियों, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए। क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं तो लिखते रहिए, आसान लग रहे हैं तो सीधे खोपड़ी में डाल लेना है और आंसर देने की कोशिश करना है कि हम लोग कहाँ गलती कर रहे हैं, क्वेश्चन को कैसे गलत पढ़ते हैं, थोड़ा सा ध्यान देना है साथियों। एग्जाम हॉल में बहुत प्रेशर रहेगा आप पर, चारों ओर का प्रेशर रहेगा, घर वालों का प्रेशर रहेगा, पड़ोसियों के वो जो ताने मार रहे हैं उन तानों का प्रेशर रहेगा। किसी को कहा रखा है कि फौजी बन के ही आऊंगा मैं, फौजी बन के तेरे को दिखाऊंगा, तो उसका वादा आपको परेशान कर रहा है, सुन रहे हो, और खुद का भविष्य आपको परेशान कर रहा है, यानी प्रेशर। तो साथियों मेहनत करना है, परिश्रम करना है, संघर्ष करोगे तो ही आगे बढ़ोगे। हाँ, तो ये क्वेश्चन अपना क्लियर है, इसी के साथ अपन आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से सुनना है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सुनना। क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ ड्राई आइस क्या है? अरे ड्राई आइस क्या है साथियों, जल्दी से जवाब दीजिए। ड्राई आइस क्या है? क्या ड्राई आइस यहां पर जमी हुई बर्फ को ड्राई आइस बोलेंगे, जमी हुई ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को बोलेंगे, या जमा हुआ पानी, या जिम हुई ऑक्सीजन, जमी हुई ऑक्सीजन, सॉरी जमी हुई ऑक्सीजन को कहेंगे। जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब हर एक स्टूडेंट्स की जबान पे होना चाहिए। हर व्यक्ति को, हर एक स्टूडेंट को पता होना चाहिए कि ड्राई आइस क्या है, शुष्क बर्फ क्या है। साथियों, जमी हुई ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हमेशा याद रखना है साथियों, ड्राई आइस के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन का सही जवाब बी ऑप्शन है। ठोस CO2 को, ठोस CO2, solid CO2 को याद रखना है साथियों, सॉलिड CO2 को याद रखना शुष्क बर्फ के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वायु में सबसे अधिक प्रदूषित करता है? वायु के लिए सबसे ज्यादा घातक प्रदूषणशील कौन है? कौन वायु में सबसे ज्यादा घातक है? क्या कार्बन डाइऑक्साइड CO2 है, या कार्बन मोनोऑक्साइड CO है, या सल्फर डाइऑक्साइड SO2 है, या हाइड्रोकार्बन्स है? आप मुझे बताइए कौन एक वायु में सबसे ज्यादा प्रदूषण फैलाता है? क्या सल्फर डाइऑक्साइड SO2 या कार्बन डाइऑक्साइड CO2 या कार्बन मोनोऑक्साइड है? आप मुझे बताइए, जल्दी से मुझे बताइए कौन सा एक वायु में सबसे ज्यादा प्रदूषण फैलाता है? Carbon monoxide.
कार्बन मोनोऑक्साइड सबसे ज्यादा प्रदूषण युक्त पदार्थ है, गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड, बड़ी विषैली गैस है। व्यक्ति की दम घुट करके इससे मृत्यु हो जाती है। वाहनों की धुओं से यह निकलती है, औद्योगिक धंधों की चिमनियों से यह गैस निकलती है, बड़ी घातक गैस है, व्यक्ति की दम घुट के मृत्यु हो जाती है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। अच्छा क्वेश्चन, शानदार जानदार क्वेश्चन। यूरो नॉर्म्स स्वचालित वाहनों में एक गैस उत्सर्जन मात्रा की सीमा का निश्चित निश्चित करते हैं, वो कौन है? मतलब वाहनों की प्रदूषण जांच में आसान बना देता हूं क्वेश्चन को साथियों। वाहनों की प्रदूषण जांच है, वाहनों की प्रदूषण जांच, पीयूसी जांच, पीयूसी जांच किस गैस पर आधारित है? किस गैस पर आधारित है साथियों? क्या ये कार्बन डाइऑक्साइड CO2 पर आधारित है? क्या ये साथियों कार्बन मोनोऑक्साइड CO पर आधारित है? क्या ये नाइट्रोजन पर आधारित है? या ये साथियों मीथेन पर आधारित है? आप मुझे बताइए किस पर आधारित है? यूरो मानक पीयूसी जांच निम्नलिखित में से किस एक उत्सर्जन की मात्रा को नियंत्रित करता है? वाहनों में पीयूसी जांच किस गैस पर आधारित है? साथियों आपको बताना है, ये पीयूसी जांच कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ गैस पर आधारित है। आप लोगों को एक चीज ये भी बताना है साथियों, एक चीज ये भी बताना है कि सीओ से गिरे हुए बादलों की रातें, सीओ गैस से गिरे हुए बादलों की रातें, बादलों की रातें, बादलों की रातें साथियों याद रखना है गर्म होती है। सीओ गैस से गिरे हुए बादलों की रातें किस प्रकार की होती है साथियों? आप लोगों को बताना है। सीओ गैस से गिरे हुए बादलों की रातें अक्सर गर्म हुआ करती है। अगला क्वेश्चन सुनना। गोताखोर द्वारा गहरे समुद्र में श्वास लेने के लिए ऑक्सीजन के साथ किस गैस को मिश्रित किया जाता है? गोताखोर जब समुद्र में गोता लगाने के लिए जाता है तो सिलेंडर में ऑक्सीजन गैस तो भरी हुई है ही, ऑक्सीजन के साथ में और कौन सी गैस को ऐड किया जाता है? क्या हीलियम को ऐड करते हैं? क्या नाइट्रोजन भरी जाती है? जीनोन एक्स ई भरी जाती है? अमोनिया एन एच थ्री भरी जाती है? सही जवाब का आपको सही जवाब का आपको चयन करना है, जल्दी से आंसर देना है। कौन सी गैस का यूज गोताखोर समुद्र में श्वास लेने के लिए ऑक्सीजन के साथ यूज करता है और ऐसा क्यों करता है साथियों? ऐसा क्यों करेगा साथियों? ऐसा तनुकरण के लिए करेगा, तनुकरण के लिए करेगा, तनुकरण के लिए इस प्रकार की गतिविधि को दोहराएगा। साथियों आपको याद रखना है, ऐसा हमेशा याद रखना है साथियों, ये तनुकरण के लिए हीलियम गैस को ऑक्सीजन के साथ में मिश्रित करता है, हीलियम गैस को ऑक्सीजन के साथ में साथियों मिश्रित करता है। क्लियर है साथियों? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सुनना है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस एसिड में ऑक्सीजन नहीं है? ऑक्सीजन नहीं पाया जाता है। क्या नाइट्रिक एसिड? नाइट्रिक एसिड का फॉर्मूला है H N O three, H N O three nitric acid में क्या ऑक्सीजन नहीं है? क्या सल्फ्यूरिक एसिड गंधक का अम्ल एच टू एस ओ फोर में नाइट्रिक सॉरी ऑक्सीजन नहीं है? क्या हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल में ऑक्सीजन नहीं है? तीन एसिड आपके सामने दी हुई है और तीनों में आप मुझे बताइए किस एक में ऑक्सीजन नहीं है, किस एक में ऑक्सीजन नहीं है। हाँ, आपको पता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड में कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा है ऑक्सीजन, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हाइड्रोक्लोरिक एसिड नमक का अम्ल, जबकि सल्फ्यूरिक एसिड को गंधक का अम्ल बोलते हैं, नाइट्रिक एसिड को सोरे का अम्ल या साथियों बाष्मिक एसिड के नाम से जाना जाता है, बाष्मिक एसिड के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन सुनना साथियों, अगला के क्वेश्चन के बारे में सुनना है। क्वेश्चन है गोबर गैस प्रमुखतः क्या होती है? क्या गोबर गैस में कार्बन डाई, कार्बन डाई या मोनोऑक्साइड है? सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड है यहां पर साथियों, ये कार्बन डाइऑक्साइड है, हाँ, या कार्बन मोनोऑक्साइड है, या साथियों हाइड्रोजन सल्फाइड है, या मीथेन सी एच फोर है। क्या कौन सी गैस याद रखना है गोबर गैस में मुख्यतः है? एक चीज तो याद रखना है, गोबर गैस बायोगैस ऊर्जा का जो स्रोत है, ऊर्जा का, ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है, नवीकरणीय स्रोत है, ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है। साथियों ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत कौन है? तो गोबर गैस है, बायोगैस है। गोबर गैस को या गोबर गैस को बायोगैस के नाम से भी जानते हैं साथियों। याद रखना है, इस गोबर गैस बायोगैस का निर्माण किस विधि से होता है? आप लोगों को साथियों बताना है, इसका निर्माण होता है किण्वन विधि से। गोबर गैस या बायोगैस का संश्लेषण किण्वन विधि से होता है। किण्वन की खोज का कार्य किस वैज्ञानिक ने किया था साथियों? लुइस पाश्चर ने किया था। लुइस पाश्चर नामक वैज्ञानिक ने साथियों याद रखना है किण्वन की खोज की थी। इस गैस में मीथेन है, साथ में CO2 है, प्लस H2 भी है, प्लस N2 भी है। क्लियर है साथियों, ये क्वेश्चन क्लियर है, इससे बाहर आपको कोई एग्जाम में पूछने वाला नहीं है। गोबर गैस प्रमुख क्या है? गोबर गैस में मीथेन के साथ में CH4 के साथ में CO2 भी है, H2 भी है, N2 भी है। साथियों याद रखना है, गोबर गैस बायोगैस ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है, नवीकरणीय स्रोत है, गैर परंपरागत स्रोत है, नवीकरणीय स्रोत है, भविष्य में ये ऊर्जा हमें मिलती रहेगी। अगला क्वेश्चन सुनना, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सुनना साथियों। निम्नलिखित में से कौन सी गैस का उपयोग फलों को पकाने में किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सी गैस का प्रयोग फलों को फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में किया जाता है? ये मैं ऐड कर देता हूं साथियों। क्या methane, CH4, ethane, ethylene या एसिटिलीन? आप मुझे बताइए कौन सी एक गैस का उपयोग फलों को पकाने में किया जाता है? अरे जल्दी से जवाब दीजिए मेरे देश के भावी फौजियों, अरे मेरे देश के लाल, मेरे देश के संपूर्ण फौजियों, भावी फौजियों, भविष्य जो है मेरे देश के, आप मुझे बताइए जल्दी से क्या होगा इस क्वेश्चन का जवाब। फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए साथियों एसिटिलीन का यूज करते हैं। C H triple bond C H use इसका फॉर्मूला है। एथिलीन का C H two double bond C H two formula है। साथियों याद रखना है, कभी भी जीवन में भूलना नहीं है। ये एथिलीन जो है ये एक गैसीय हार्मोन है। ये साथियों गैसीय हार्मोन है। एथिलीन साथियों गैसीय हार्मोन है, गैसीय हार्मोन है। अगला पॉइंट ध्यान से सुनना साथियों, अग्निशामक के रूप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? अग्निशामक यंत्र से आग बुझाने के लिए किसका यूज करते हैं? क्या CO2 का यूज करते हैं, क्या ऑक्सीजन का यूज करते हैं, क्या हीलियम का यूज करते हैं, या नाइट्रोजन का यूज करते हैं अग्निशामक यंत्र से आग बुझाने के लिए? सही समझ करके, सोच समझ करके साथियों जवाब दो, जल्दी से दो। देखिए साथियों याद रखना है, अग्निशामक यंत्र से आग बुझाने के लिए CO2 gas का यूज करते हैं। क्यों करते हैं, तरीका सिखा रहा हूं साथियों, ध्यान से सुनना है। अग्निशामक यंत्र में किस प्रकार की अभिक्रिया अभिक्रिया संपन्न होती है, आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना है। अग्निशामक यंत्र में, अग्निशामक यंत्र में जो रिएक्शन कंप्लीट हो रही है, अग्निशामक यंत्र की जो अभिक्रिया है, रिएक्शन है, वो किस प्रकार से कंप्लीट हो रही है, ध्यान से सुनना है मेरे विद्वान साथियों।
अग्निशामक यंत्र में यौगिक भरा हुआ रहता है N A H C O three sodium bicarbonate. इस यौगिक की अभिक्रिया मान लीजिए मैं करवा रहा हूं हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ अभिक्रिया करवाएंगे साथियों, क्या बनेगा, ध्यान से सुनना है, बनेगा क्या, तो नंबर एक पर यौगिक बनेगा NaCl नमक प्लस साथ में H2O यानी जल और साथ में साथियों CO2 gas बनेगी। ये CO2 gas specially याद रखना है साथियों, वायु हवा में भारी गैस है, वायु हवा में भारी गैस है। वायु हवा में ये भारी होने की वजह से साथियों, वायु हवा में ये भारी होने की वजह से साथियों ये क्या करेगी, तो ये साथियों ये जो CO2 है ये O2 का करेगी प्रतिस्थापन, O2 को वहां से भगाएगी, O2 का प्रतिस्थापन करेगी, O2 को वहां से भगाएगी, प्रतिस्थापन करेगी। और आपको पता होना चाहिए कि बिना O2 के आग नहीं लगती है। O2 आग जलाने में सहायक है, O2 आग जलाने में सहायक है। और जब आग को O2 मिल रही नहीं है तो आग जलेगी कैसे साथियों? O2 oxygen gas मिल रही नहीं है तो आग जलेगी कैसे? बिना ऑक्सीजन के साथियों आग नहीं जलती है, बिना ऑक्सीजन के आग नहीं जलेगी। अगला क्वेश्चन सुनना, क्वेश्चन है तरल नाइट्रोजन का ताप होता है, तरल नाइट्रोजन का, द्रवित नाइट्रोजन का टेम्परेचर कितना होता है? द्रवित नाइट्रोजन का तापमान कितना है? साथियों याद रखना है, कृत्रिम गर्भाधान के लिए मैं आप लोगों को साथियों बता देता हूं कि कृत्रिम गर्भाधान के लिए, कृत्रिम गर्भाधान के लिए, कृत्रिम गर्भाधान के लिए पशुओं के सीमन को, पशुओं के सीमन को परिरक्षित रखने के लिए, परिरक्षित रखने के लिए ये द्रवित नाइट्रोजन और वो जो टेम्परेचर वो उचित रहेगा, वो टेम्परेचर है माइनस 196 डिग्री सेल्सियस। जिसने सी ऑप्शन राइट किया है बिल्कुल क्लियर है उसका क्वेश्चन, बिल्कुल राइट है उसका क्वेश्चन। साथियों इस क्वेश्चन का तीन नंबर ऑप्शन राइट होगा, minus minus one ninety six degree temperature द्रवित नाइट्रोजन गैस कृत्रिम गर्भाधान के लिए पशुओं के सीमन को परिरक्षित रखा जाता है। हां, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, हां याद रखना है, नेक्स्ट क्वेश्चन किस प्रकार का है।
क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कास्टिक सोडा का रूप कौन सा है? कास्टिक सोडा का फॉर्मूला क्या है? कास्टिक सोडा का फॉर्मूला बताइए, क्या NaN3 है, NaCl है, NaOH है या NaNO4 है? आप मुझे बताइए इनमें से कौन कास्टिक सोडा होगा। जल्दी से साथियों जवाब दीजिए। देखें साथियों हमेशा याद रखना है NaNO3 यानी क्या है? यह है sodium nitrate. Sodium nitrate NaNO3 है। सोडियम नाइट्रेट NaNO3 को बोलेगा, बोला जाएगा साथियों chilli salt petre. Chilli salt petre के नाम से इसको जाना जाता है। चिल्ली साल्ट पीटर के नाम से किसको जाना जाता है? NaNO3 को जाना जाता है। NaCl यानी क्या है साथियों? NaCl यानी सोडियम क्लोराइड है। सोडियम क्लोराइड यानी नमक है। NaOH यानी साथियों याद रखना है ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है। सोडियम हाइड्रोक्साइड किसको बोलेंगे साथियों? सोडियम हाइड्रोक्साइड कास्टिक सोडा को ही कहा जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन है NaOH caustic soda, जिसका पीएच मान सबसे ज्यादा होता है साथियों, चौदह पीएच मान है। सबसे ज्यादा पीएच मान वाला यौगिक NaOH है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? CaOCl2, CaOCl2 क्या है? एक क्या ये ब्लीचिंग पाउडर है या बेकिंग पाउडर है या कास्टिक सोडा है या रेड ऑक्साइड है? CaOCl2 का मतलब है साथियों ये है, ये है विरंजक चूर्ण। ये साथियों विरंजक चूर्ण है, विरंजक चूर्ण है। इसका और क्या नाम होगा? तो साथियों Ca का मतलब होता है calcium, calcium oxochloride, calcium oxochloride, calcium oxochloride, CaOCl2 विरंजक चूर्ण। इसका और क्या नाम है साथियों? इसका ब्लीचिंग पाउडर भी है। बेकिंग पाउडर कौन सा है साथियों? NaHCO3 baking powder है। कास्टिक सोडा साथियों अभी बताया था NaOH है। बहुत बार मैं आप लोगों को घुमा फिरा करके बहुत बार इनको रिवाइज करवा चुका हूं मेरे विद्वान साथियों।
विद्वान साथियों अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में सुनना साथियों। क्वेश्चन दे दिया, ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल नहीं होता है। कौन सी जगह ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल नहीं होता है? क्या कागज उद्योग में, कागज उद्योग में ब्लीचिंग पाउडर का यूज नहीं करते हैं? पेयजल को कीटाणु रहित करने में क्या ब्लीचिंग पाउडर काम में नहीं आता है? या खाद्य चीजों को परिरक्षित के रूप में इसका यूज नहीं आता, नहीं किया जाता है? या साथियों chloroform C H C L three के उत्पादन में इसका यूज नहीं करते हैं? जल्द से इस क्वेश्चन का आप लोगों को रिप्लाई देना है, आंसर देना है। कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखिए कौन सा एक कार्य ब्लीचिंग पाउडर का नहीं है। हाँ, याद रखना है साथियों, खाद्य चीजों को, खाद्य पदार्थों को परिरक्षित रखने में ब्लीचिंग पाउडर का C A O C L two का कोई यूज नहीं है। C A O C L two का कहीं पर भी यूज नहीं करते हैं परिरक्षक के रूप में। हाँ, कागज उद्योग में करते हैं, पेयजल को कीटाणु रहित बनाने में करते हैं। साथ में याद रखना है साथियों, क्लोरोफॉर्म निर्माण में इसका यूज करते हैं, लेकिन हमेशा याद रखना है परिरक्षक के रूप में नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सिरका एक विलयन है। सिरका एक विलयन है, क्या क्या है सिरके में? क्या सिरके में 50 से 60% एसिटिक एसिड है और एल्कोहल है? क्या 5 से 8% एसिटिक एसिड है और जल है? 5 से 8% एसिटिक एसिड और बेंजीन है। 5 से 8% हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी HCl और H2O यानी जल है। साथियों जल्दी से क्वेश्चन का जवाब दीजिए, सिरका में क्या है? तो सिरका में यह तो डेफिनेट है कि होगा तो एसिटिक एसिड ही, इन तीन ऑप्शन में से ही होगा, 1 2 3 ए बी सी में से ही होगा। लेकिन क्या एसिटिक एसिड के साथ जल है, एल्कोहल है या बेंजीन है? तो साथियों मैं बिना टाइम गवाए हुए आपको इस क्वेश्चन का जवाब दे देता हूं। 5 से 8% एसिटिक एसिड है। एसिटिक एसिड का फॉर्मूला है साथियों C H three C W O H plus इसमें क्या है, तो प्लस याद रखना है साथियों इसमें एच टू ओ यानी जल है। कितना परसेंट है? तो 5 से 8% के समथिंग है। साथियों ये इस क्वेश्चन का राइट जवाब है बी ऑप्शन सिरका का। ठीक है, अगला क्वेश्चन सुनना, नेक्स्ट क्वेश्चन सुनना। निम्नलिखित में से सबसे कम गलनांक किसका है? सबसे पहला पॉइंट तो यह है कि गलनांक होता क्या है, मेल्टिंग पॉइंट है क्या? क्वेश्चन है निम्नलिखित में से सबसे कम गलनांक किस धातु का है? क्या गैलियम का है, बिस्मिथ का है, एंटीमनी का है, आर्सेनिक का है? किसका सबसे कम गलनांक बिंदु है? आप लोगों को याद रखना है साथियों, इस क्वेश्चन का आंसर होगा गैलियम जीए का।
गैलियम जीए का याद रखना है सबसे कम गलनांक बिंदु है। हाँ, कितना है यहां पर इस गैलियम का गलनांक बिंदु? तो लगभग साथियों याद रखना है 27 डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग इसका गलनांक बिंदु है। लेकिन गलनांक बिंदु कहते किसे हैं? या इस क्वेश्चन का सही जवाब गैलियम है, सबसे कम गलनांक वाली धातु है गैलियम। लेकिन गलनांक बिंदु होता क्या है साथियों? गलनांक बिंदु कुछ लोग जानते हैं, कुछ नहीं जानते हैं। साथियों याद रखना है कि न्यूनतम टेम्परेचर बिंदु, न्यूनतम, न्यूनतम तापमान बिंदु, तापमान बिंदु, न्यूनतम तापमान बिंदु जिस पर, जिस पर कोई, कोई ठोस पदार्थ, ठोस पदार्थ द्रव अवस्था में बदल जाता है, ठोस पदार्थ द्रव अवस्था में बदल जाता है, वह न्यूनतम टेम्परेचर बिंदु जिस पर कोई ठोस पदार्थ द्रव अवस्था में बदल जाता है उसको हम गलनांक बिंदु के नाम से जाना जाता है साथियों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि पोर्टलैंड सीमेंट में CaO और SiO2 यानी सिलिका का संगठन कितना परसेंट है? कैल्शियम ऑक्साइड यानी कैल्शियम ऑक्साइड बिना बुझा हुआ चूना, बिना बुझा हुआ चूना, बिना बुझा हुआ चूना और साथियों याद रखना है सिलिका का कितना परसेंट है। पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में बताने वाला वैज्ञानिक कौन था? साथियों मैं आपको बता देना चाहता हूं, पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में बताने वाला वैज्ञानिक था, पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में बताने वाला महान वैज्ञानिक था साथियों याद रखना है, पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में बताने वाला वैज्ञानिक था जॉर्ज एस्पिडन। ठीक है साथियों, अगला पॉइंट, कितना परसेंट घटक है इसका? तो आप लोगों को बताना है कि 60 से 68% तो है CaO और 17 से 24% है इसमें सिलिका। सिलिका 17 से लेकर के 24% हो सकती है। देखो लास्ट वाले में तो बहुत ज्यादा, ये तो हो ही नहीं सकता है। फर्स्ट वाले में इसकी कम कर दी CaO की तो ये भी नहीं हो सकता है, इसमें इस CaO की ज्यादा कर दी तो ये भी नहीं हो सकता है। क्वेश्चन का सही जवाब है सी ऑप्शन, 60 से 70% के समथिंग तो होता है इसमें CaO और 24 से 17 से 24% होता है इसमें SiO2। Question का सही जवाब होगा साथियों, सही जवाब होगा सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से वेक्टर या सदिश राशि है, सदिश राशि कौन सी है साथियों? ये फिजिक्स का सवाल है।
ये फिजिक्स का, भौतिक विज्ञान का सवाल है, मुझे जल्दी से आप लोग बताइए इनमें से कौन सी एक सदिश राशि है। सदिश राशि आप मुझे बताइए, क्या बल एक सदिश राशि है, चाल है, ऊर्जा है या तापमान है? एक सदिश राशि है, बाकी सभी अदिश राशि है। साथियों याद रखना है, एक मैं तरीका आपको बता रहा हूं, सदिश के लिए एक छोटा सा तरीका मैं आपको सिखा रहा हूं, आपके समझ में आ जाए तो बहुत बड़ी बात है। सदिश कहते किसे है? सदिश के लिए एक तो याद रखना है साथियों, मान की आवश्यकता होती है, मान के साथ साथ साथियों दिशा की भी आवश्यकता होती है। जिस राशि की मान और दिशा दोनों होती है वो राशि सदिश राशि होती है। साथियों सदिश राशियों के लिए मैं एक छोटा सा तरीका आपके सामने लिख रहा हूं और वो तरीका है अंश भवि वे बलत्व। अंश भवि वे बलत्व। ए यानी साथियों याद रखना है आवेग है, ए यानी आवेग है, स यानी संवेग है, स यानी संवेग है साथियों, वे यानी वेग है, ब यानी साथियों भार है, वी यानी साथियों विस्थापन है, साथियों विस्थापन है, और बल यानी साथियों बल है, और त्व यानी त्वरण है। ये साथियों याद रखना है, सदिश राशियां हैं। यहां पर बल हमें मिल गया, सदिश राशि होगी। तरीका आपके सामने है, तरीका है अंश भवि वे बलत्व, अंश भवि वे बलत्व। ए यानी आवेग, स यानी संवेग, ब यानी भार, वी यानी विस्थापन, वे यानी वेग, बल यानी बल और त्व यानी त्वरण। ठीक साथियों, इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा बल। अगला क्वेश्चन सुनना, बल का मात्रक है, बल का मात्रक क्या है? क्या kilogram metre dot second square है, किलोग्राम मीटर बटा सेकंड स्क्वायर है, किलोग्राम मीटर बटा सेकंड है, या किलोग्राम मीटर डॉट सेंटीमीटर है? देखो साथियों, आपको छांट करके बताना है, ऑप्शंस आपके सामने है, अच्छे से आपको चूज करना है तरीके के अनुसार, क्योंकि बल एफ बराबर एम डॉट ए है, एम डॉट ए है। एम क्या है साथियों? एम यहां पर द्रव्यमान है, ए क्या है साथियों? ए यहां पर त्वरण है। द्रव्यमान का मात्रक मेरे विद्वान साथियों याद रखना है किलोग्राम है, त्वरण का मात्रक साथियों याद रखना है मीटर बटा सेकंड स्क्वायर है, ये मीटर बटा सेकंड स्क्वायर है। आपको मैं ओब्लिक करके यह भी कह सकता हूं कि बल का मात्रक न्यूटन होता है, सीजीएस पद्धति में साथियों डाइन होता है, सीजीएस पद्धति में डाइन होता है, एसआई पद्धति में न्यूटन होता है। एक न्यूटन बराबर डाइन भी आपको बताना है साथियों, एक न्यूटन बराबर डाइन भी आपको बताना है, 10 की पावर 5 डाइन होता है। साथियों इस क्वेश्चन का राइट जवाब आपके सामने आपकी स्क्रीन पर न्यूटन बटा मीटर स्क्वायर है, किलोग्राम डॉट न्यूटन बटा मीटर स्क्वायर बी ऑप्शन है, बल का मात्रक है, बल का मात्रक है साथियों। हाँ, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन है।
वैश्विक उष्मीकरण के लिए उत्तरदायी यौगिक कौन सा है? वैश्विक उष्मीकरण के लिए, वैश्विक उष्मीकरण के लिए कौन सा, कौन सा यौगिक उत्तरदायी है? वैश्विक उष्मीकरण का मतलब है साथियों ग्लोबल वार्मिंग है, यहां पर ग्लोबल वार्मिंग है। ग्लोबल वार्मिंग का मतलब है साथियों, ग्लोबल वार्मिंग का मतलब है कि पृथ्वी के ताप में वृद्धि हो रही है, पृथ्वी के टेम्परेचर में वृद्धि हो रही है। तो पृथ्वी के टेम्परेचर में वृद्धि ग्लोबल वार्मिंग या हरित ग्रह प्रभाव के लिए, हरित ग्रह प्रभाव के लिए, हरित ग्रह प्रभाव के लिए कौन जिम्मेदार है? तो साथियों याद रखना है, हरित गृह प्रभाव के लिए यहां कार्बन डाइऑक्साइड गैस की बड़ी भूमिका है, CO2 गैस की अच्छी भूमिका है। CO2 गैस की वजह से याद रखना है साथियों, CO2 गैस के कारण यहां पर वैश्विक तापन होता है। अगला क्वेश्चन सुनना साथियों, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक शुद्ध पदार्थ जो दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु या तत्वों से बना हुआ है। पदार्थ शुद्ध होना चाहिए भाई, शुद्ध पदार्थ होना चाहिए और दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु से मिलकर के बना हुआ होना चाहिए, तत्वों का हो सकता है। क्या ऐसा मिश्रण है, यौगिक है, तत्व है या ये सभी है? दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु और तत्वों से बना हुआ शुद्ध पदार्थ कौन सा है? आप लोगों को साथियों याद रखना है, एक शुद्ध पदार्थ यौगिक हो सकता है, ऐसा यौगिक हो सकता है जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड है, NaOH है, जैसे CaCO3 है, कैल्शियम कार्बोनेट है, दो या दो से अधिक परमाणु है इनमें, दो या दो से अधिक तत्व है, लेकिन याद रखना है इनका अनुपात निश्चित है और निश्चित अनुपात में जुड़ा हुआ यौगिक हमेशा निश्चित अनुपात में यदि जुड़ जाता है तो एक यौगिक बनता है, यौगिक शुद्ध पदार्थ होता है। यौगिक शुद्ध पदार्थ है लेकिन मिश्रण कभी भी शुद्ध नहीं हो सकता है, अशुद्ध भी हो सकता है, समांगी विषमांगी। समझ रहे हो मेरी बात को? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक तो है H2O, एक तो है साथियों H2O और एक है FeS फेरस सल्फाइड, किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? क्या ये दोनों यौगिक का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, मिश्रण का या तत्व का? आसान सवाल है, बिल्कुल इजी सवाल, सबका सही होना चाहिए। दीजिए देखे जल्दी से आंसर। आप मुझे बताइए H2O और FeS किसका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं यहां पर? क्या ये यौगिक का कर रहे हैं, मिश्रण का, तत्व का, या इनमें से किसी का भी प्रतिनिधित्व नहीं कर रहे हैं? जल्दी से मुझे जवाब दीजिए साथियों, जल्दी से जवाब दीजिए। देखिए।
साथियों ये दोनों यौगिक का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, दोनों साथियों यौगिक का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, यहां पर दोनों यौगिक का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, यौगिक है दोनों। अगला क्वेश्चन, सुमेलित कीजिए सही उत्तर चुनिए, सुमेलित कीजिए सही उत्तर चुनिए। नंबर एक ऑप्शन दे रखा है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा दे रखा है कैल्शियम कार्बोनेट, तीसरा दे रखा है कार्बोनिक एसिड और चौथा दे रखा है सोडियम बाइकार्बोनेट। इस तरफ क्या क्या दे रखा है? बेकिंग सोडा, शुष्क बर्फ, संगमरमर, सोडा वाटर। सूची एक और सूची टू से सुमेलित करना है। यहां पर ठोस कार्बन डाइऑक्साइड यानी क्या होगा? शुष्क बर्फ होगा। कैल्शियम कार्बोनेट यानी मार्बल संगमरमर C A C O three से बना हुआ है, C A C O three से बना हुआ है। शुष्क बर्फ में सी ओ टू है लेकिन ठोस सी ओ टू है साथियों। और सोडियम बाइकार्बोनेट यहां बेकिंग सोडे का सूत्र है और कार्बोनिक एसिड सोडा वाटर में पाई जाती है। ए एक का कनेक्शन दो से है, एक में भी है, दो में भी है, तीन में भी है। तो देखो तीनों हो सकते हैं, देखिए कौन सा होगा। एक का कनेक्शन एक नंबर ऑप्शन में भी है, दो में भी है, हाँ। बी का कनेक्शन, बी का कनेक्शन तीन नंबर से है भाई, बी का कनेक्शन तीन नंबर से है, तो ये तीन नंबर में है। सी का कनेक्शन, सी का कनेक्शन चार नंबर में है भाई, ये बात है। और डी का कनेक्शन एक नंबर से, का राइट आंसर ए होगा साथियों। अब आप कर लेना अपने हिसाब से, मैंने सूची ए को सूची टू से शामिल कर दिया है। आप अपने राइट आंसर का आकलन कीजिए, गलत हुआ तो क्यों हुआ उसके बारे में आप खुद अपना आकलन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सुनिए साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सुनिए। निम्नलिखित में से एक तत्व, निम्नलिखित में से किस तत्व की परमाण्विकता एक ही होती है, यानी एकल परमाण्वीय कौन है? एकल परमाण्वीय कौन है? एकल परमाण्वीय रूप में यहां पर कौन है साथियों, जल्दी से मुझे जवाब दीजिए। एकल परमाण्वीय क्या गंधक सल्फर है? तो भाई साथियों बताना है, गंधक सल्फर बहुपरमाण्वीय है, बहुपरमाण्वीय है। क्या क्लोरीन है? तो क्लोरीन Cl2 यानी द्विपरमाण्वीय है साथियों, द्विपरमाण्वीय है क्लोरीन। साथियों आर्गन क्या है? आर्गन बिल्कुल एकल परमाण्वीय है, ऑक्सीजन O2 द्विपरमाण्वीय है, क्योंकि हम जानते हैं जितनी भी अक्रिय गैसें हैं, अक्रिय गैसें साथियों एकल परमाण्वीय होती है, एकल परमाण्वीय होती है। अगला क्वेश्चन सुनना साथियों, फिनोप्थेलिन क्षारीय माध्यम को कर देता है। फिनोप्थेलिन क्षारीय माध्यम को किस प्रकार का कर देता है? क्या गुलाबी करेगा, नीला करेगा, लाल करे, सॉरी पीला करेगा, लाल करेगा या भूरा करेगा? और है क्या क्षारीय माध्यम? और हमारे पास सूचक कौन सा है? सूचक याद रखना है, सूचक तो है तो संश्लेषित ही, कृत्रिम है, संश्लेषित है, कृत्रिम है, कृत्रिम रूप से बनाया गया है, फिनोप्थेलिन है, फिनोप्थेलिन याद रखना है। क्षारीय माध्यम में किस कलर का हो जाएगा? क्षारीय माध्यम में साथियों याद रखना है गुलाबी कलर का हो जाएगा। लेकिन याद रखना है क्षारीय जो पदार्थ होते हैं, क्षार जो है वो लिटमस को, लिटमस को याद रखना है लाल को कर देते हैं नीला, लाल को नीला कर देते हैं, क्षार लाल लिटमस को नीला कर देते हैं तथा फिनोप्थेलिन का कलर कर देते हैं, हमेशा याद रखना है गुलाबी। मेथिल ऑरेंज, मेथिल ऑरेंज का कलर आपको मैं एच डब्ल्यू में दे रहा हूं साथियों, आप मुझे बताना है कमेंट बॉक्स में कि क्षारीय पदार्थ मेथिल ऑरेंज का कलर किस प्रकार कर देते हैं। ये एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं कि क्षारीय पदार्थ मेथिल ऑरेंज का कलर किस प्रकार से बदलते हैं। मेरे विद्वान साथियों आपको बताना है। अम्ल धातुओं से अभिक्रिया करके सामान्यतः कौन सी गैस मुक्त करती है? जैसे साथियों याद रखना है हमारे यहां पर S two S O four acid है, धातु है हमारे पास जिंक है, जिंक धातु से S two S O four क्रिया करके क्या बनाएगा? साथियों आपको पता है यहां पर Z N S O four विस्थापन अभिक्रिया होगी, साथ में हाइड्रोजन गैस निकलेगी। इस क्वेश्चन का सही जवाब सबके होना चाहिए, हाइड्रोजन गैस बनाती है अम्ल धातुओं से क्रिया करके। अम्ल धातुओं से क्रिया करके कौन सी गैस उत्पन्न करती है साथियों? आप लोगों को बताना है, अम्ल धातुओं से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। हाँ, अम्ल क्षार की क्रिया से लवण और पानी बनता है, इस अभिक्रिया को कहा जाता है। साथियों एक बार हम अभिक्रिया करवा के देखते हैं। जैसे हमारे पास है एच सी एल अम्ल है और एन ए ओ एच क्षार है, ये क्षार है और ये है अम्ल। अम्ल और क्षार आपस में क्रिया करके देखो क्या बना रहे हैं। अम्ल क्षार आपस में क्रिया करके बनाएंगे एन ए सी एल, यानी ये लवण है साथियों, ये लवण है, प्लस बनेगा एच टू ओ यानी जल, एच टू ओ यानी जल बनेगा। अब इस अभिक्रिया को क्या कहेंगे? तो इस अभिक्रिया को साथियों उदासीनीकरण कहेंगे, क्योंकि अम्ल क्षार खुद तो हो रहे नष्ट, बन रहा है लवण जल, और इस अभिक्रिया को साथियों बोलेंगे उदासीनीकरण अभिक्रिया। उदासीनीकरण अभिक्रिया के नाम से साथियों इसको जाना जाता है, उदासीनीकरण रिएक्शन इसको कहा जाएगा। अगला पॉइंट सुनना साथियों, मोती मुख्य रूप से बना हुआ रहता है। क्या मोती कैल्शियम ऑक्सीलेट से बनता है, कैल्शियम सल्फेट से बनता है, कैल्शियम कार्बोनेट से बनता है या कैल्शियम ऑक्साइड से बनता है? साथियों इस क्वेश्चन का सही जवाब दीजिए। कैल्शियम ऑक्सीलेट क्या है? साथियों ये फतरी है, ये फतरी है, कैल्शियम ऑक्सीलेट फतरी है। Calcium sulphate C S O four dot two H two O, ये कैल्शियम सल्फेट, ये साथियों जिप्सम है। ये क्या है? तो ये साथियों जिप्सम है। हाँ साथियों एक चीज याद रखना है, कैल्शियम कार्बोनेट ये मोती, ये मोती है, ये साथियों मोती है कैल्शियम कार्बोनेट, ये सी ओ थ्री, ये सी ओ थ्री, जबकि कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ ये बिना बुझा हुआ चूना है, बिना बुझा हुआ चूना है। अगला क्वेश्चन सुनना, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बड़ा लाजवाब क्वेश्चन है। चौबीस सॉरी अठारह कैरेट सोना है, अठारह कैरेट सोने में कितना सोना है और कितना अशुद्धि है? अठारह कैरेट दिया हुआ है, क्या पचास परसेंट है, अठारह परसेंट है, साठ परसेंट है, पिचहत्तर परसेंट है? कैरेट चेंज कर देगा आपको, प्रतिशत चेंज कर देगा, क्वेश्चन देता रहेगा ऐसा, बार बार एग्जाम में पूछते रहेंगे इस प्रकार के क्वेश्चन। आप इसका जवाब ढूंढो, देखिए क्या जवाब। साथियों आपको बताना है कि अट्ठारह देर का है, गुणा आपको करना है साथियों, अट्ठारह कैरेट दे रखा है, अट्ठारह कैरेट को गुणा करना है सौ से, बट्टा देना है, भाग देना है, भाग देना है साथियों चौबीस का, चौबीस का भाग दोगे आप और किसमें दोगे तो अट्ठारह इंटू सौ गुणा चौबीस। जैसे मान लीजिए आप जैसे इसमें भाग दोगे आपको परसेंट मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं आपको थोड़ा सा और सिखा देता हूं साथियों, ये तरीका है, ये तरीका है याद रखने का, ये फॉर्मूला है, ये सूत्र है सोने में जो कैरेट दिया हुआ है उस कैरेट से प्रतिशत निकालने का कि कितना परसेंट उसमें सोना है। जैसे मान लीजिए आपके पास चौबीस परसेंट सोना है, चौबीस परसेंट सोना कितना परसेंट है, तो भाग दे देंगे चौबीस गुणा सौ बट्टा चौबीस, चौबीस को चौबीस से चौबीस सौ आ गया, चौबीस सौ में भाग दे दिया साथियों चौबीस का, तो चौबीस का भाग दिया कितनी बार गया आपको पता है, चौबीस का भाग इसमें चला गया सौ बार, सौ परसेंट सोना हो गया। ठीक, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा साथियों पिचहत्तर परसेंट, पिचहत्तर प्रतिशत होगा साथियों। हम्म हाँ साथियों ये पिचहत्तर परसेंट होगा इसको।
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सुनना। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्साइट अयस्क होता है। बॉक्साइट किसका अयस्क है? क्या साथियों लोहे का है, जिंक का है, यूरेनियम का है, एल्यूमिनियम का है? किसका है बॉक्साइट, किसका अयस्क है? साथियों जल्दी जवाब देना है। बॉक्साइट याद रखना है साथियों। देखो लोहे के अयस्क दो है, हेमेटाइट भी है और मैग्नेटाइट भी है। हेमेटाइट भी है और मैग्नेटाइट भी है साथियों। हेमेटाइट मैग्नेटाइट लोहे के अयस्क है। जिंक का है केलामीन, जिंक का केलामीन है। फॉर्मूला क्या है? Z N C O three है साथियों। और यूरेनियम का पिच ब्लेड है साथियों, यूरेनियम का पिच ब्लेड है। बचा कौन? एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम एल का अयस्क नाम क्या है? तो बॉक्साइड है साथियों। इस एल्यूमिनियम का शुद्धिकरण किस विधि से करते हैं? आपको बताना है साथियों, बोयल प्रक्रम से करते हैं। बोयल प्रक्रम के द्वारा याद रखना है साथियों एल्यूमिनियम का शुद्धिकरण किया जाता है। सर्वाधिक तन्य धातु कौन सी है? निम्नलिखित में से सर्वाधिक तन्य धातु कौन सी है? क्या सिल्वर चांदी है साथियों, क्या गोल्ड एजी है, एयू है, सॉरी गोल्ड एयू है, या प्लेटिनम पीटी है, या जिंक जेडन है? सबसे ज्यादा तन्यता वाली धातु कौन सी है? सबसे ज्यादा तन्य धातु इनमें से कौन सी है? जल्दी से साथियों जवाब दीजिए। सबसे ज्यादा तन्यता युक्त धातु कौन सी है? सबसे ज्यादा तन्य धातु साथियों गोल्ड है, एयू है, गोल्ड एयू सबसे ज्यादा तन्य धातु है। हाँ, अगला क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है साथियों? हाँ, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उपकरण में पारे का प्रयोग नहीं किया जाता है? पारा, एचजी, मरकरी का प्रयोग निम्नलिखित में से कौन सी जगह नहीं करते हैं साथियों? क्या बैरोमीटर, स्पिग्नोमेनोमीटर, सोनोग्राफी या थर्मामीटर? आपको पता है सोनोग्राफी यानी अल्ट्रासाउंड मशीन, यहां अल्ट्रावायलेट किरणें काम में लेते हैं, अल्ट्रावायलेट किरणें काम में लेते हैं साथियों। Ultrasound machine, sorry ultrasound machine, ultrasound machine इसमें याद रखना है साथियों, सोनोग्राफी में काम में ली जाती है पराश्रव्य ध्वनि तरंगे, पराश्रव्य ध्वनि तरंगे, पराश्रव्य ध्वनि तरंगे। साथियों एक बार मेरी बात को समझने की कोशिश करना, गलती से मैंने आपको अल्ट्रावायलेट पैराबैंगनी किरणें बता दिया था, हालांकि पैराबैंगनी किरणें काम में नहीं आती है। जल्दबाजी में काफी देर हो गया तो थोड़ी सी थकान भी महसूस हो रही है, इस वजह से मैंने आपको बता दिया। पराश्रव्य ध्वनि तरंगे काम में आती है सोनोग्राफी मशीन में। बाकी इन सब में बैरोमीटर का यूज वायु दाब मापने में करते हैं साथियों, वायु दाब मापने में करते हैं। स्पिग्नोमेनोमीटर का यूज करते हैं साथियों बीपी मापने में, बीपी मापने में, और थर्मामीटर का यूज साथियों करते हैं ताप मापने में, ताप मापने में। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है साथियों, ध्यान से सुनना, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में ध्यानपूर्वक सुनना साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरा की चमक का कारण क्या है? हीरा क्यों चमकता है साथियों? हीरे की चमक के पीछे कारण क्या है? क्या प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन है, प्रकाश का व्यतिकरण है, प्रकाश का ध्रुवण है, या प्रकाश का अपवर्तन है? जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब देखिए, ढूंढिए और बताइए क्या कारण है हीरा चमकीला होता है। तो साथियों हीरे की चमक का प्रमुख कारण है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन हीरे की चमक का मूल कारण है। हीरे में पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना की वजह से हीरा चमकीला दिखाई देता है। साथियों याद रखना है, हीरे का क्रांतिक कोण कितना है? हीरे का क्रांतिक कोण साथियों सबसे कम है, और हीरे का क्रांतिक कोण मेरे विद्वान साथियों आपको बताना है, हीरे का क्रांतिक कोण 24 डिग्री है। हीरे का अपवर्तनांक कितना है? हीरे का अपवर्तनांक 2.4 है, 2.4 है। क्रांतिक कोण साथियों याद रखना है सबसे कम होता है और अपवर्तनांक सर्वाधिक होता है साथियों। तो देखो साथियों, आज की क्लास में हम इतने ही क्वेश्चनों के बारे में बातचीत करेंगे। बड़े विस्तार से मैंने आपको अच्छे से क्वेश्चनों के बारे में समझाया है और मुझे उम्मीद है कि आपको ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, आपने बड़े अच्छे तरीके से इस सेशन को लिया होगा, प्रत्येक ऑप्शन प्रत्येक पॉइंट पर आपकी पैनी नजर गई होगी। तो मुझे बताइए साथियों, आपको ये सेशन कैसा लगा, किस प्रकार का आपको अनुभव हुआ, और सेशन में आप लगातार जुड़े रहने के लिए आप सभी युवा साथियों का, सभी देश के भावी फौजियों का धन्यवाद। सभी को दिल की गहराइयों से आभार। आप मुझे अब बताइए आपको ये सेशन किस प्रकार का लगा। पिछले कुछ समय से, लंबे समय से डीएस सर इस सेशन को ले रहे थे, फिर मैं पिछले तीन घंटे से इस सेशन को कंटिन्यू हाँ ले रहा हूं। आपको कैसा लगा ये सेशन? शायद उम्मीद करता हूं बढ़िया लगा होगा। और आप यदि सवाल के जवाब देने में मान लीजिए थोड़ा बहुत गड़बड़ कर रहे हो, क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहा हो, तो अभी आप तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। टाइम थोड़ा सा ज़्यादा दीजिए, आप पढ़ने में टाइम ज़्यादा दीजिए, फालतू की बातों को छोड़िए। तो साथियों इसी के साथ आज की इस क्लास को यही एंड करते हैं। सभी साथियों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।